Good morning student, myself Rinkesh Kumar Gupta. तो आज अपन डिस्कस करते हैं Math-Chem for JEE 2022 का पेपर नंबर टू। जिस पेपर में टोटल थर्टी क्वेश्चंस है, उनमें से फर्स्ट 25 क्वेश्चन सिंगल चॉइस और remaining five question is integer based, और उसमें कंप्लीट क्वेश्चन है अपने टॉपिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन के। तो चलो अपन स्टार्ट करते हैं सेक्शन ए का question number first. First question बोला गया है कि the number of positive integral solutions of the equation this part is. The number of positive integral solutions of the equation this part is. This equation के टोटल पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन कितने होंगे? ऑप्शंस गिवन है जीरो, टू, फोर एंड इनफाइनाइट। तो देखो उस क्वेश्चन को करने की थीम क्या, थोड़ा समझने की ट्राई करें। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना आपको, इस x की पावर फोर माइनस y की पावर फोर के करोगे आप फैक्टर, तो क्या होंगे इसके फैक्टर? एक फैक्टर तो होगा x square plus y square and remaining factor is x square minus y square. और x square minus y square को बेटा अपन लिख सकते हैं x minus y into x plus y equal to three seven eight nine one zero जो भी है। अब देखो उसमें जो ऑलरेडी मेंशन किया गया कि पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन, तो एक बात को सोचो, ये जो x और y की वैल्यू है ये फोर टाइप्स हो सकती है। X and y both are even number, both are odd number, one even is one odd. तो एक काम करते हैं, फर्स्ट केस देखते हैं पहले। If x and y both are even integer, x और y अगर दोनों आपके इवन इंटीजर है तो होगा क्या, लेट करके x को तो लेट करो आप टू एन प्लस वन और बेटा y को लेट करो टू एम प्लस वन। तो थोड़ा केयरफुली सुने, जब आप x y की वैल्यू को इन तीनों टर्म्स में पुट करोगे, इन तीनों में क्या करोगे, पुट करोगे, तो देखो क्या होगा। फर्स्ट में पुट करने पे क्या आएगा, two n plus one, sorry both are odd मान लेते पहले, चलो कोई नहीं। तो इन दोनों को जब पुट करोगे आप तो ये भी ऑड नंबर ये भी ऑड, तो ऑड का स्क्वायर is odd और ऑड का स्क्वायर is odd, तो ऑड प्लस ऑड को जब ऐड करोगे तो उसका समेशन क्या होगा, इवन नंबर हंड्रेड परसेंट। ये जब नंबर आपका इवन है तो एक टू कॉमन तो इसमें से आने वाला है। जब ये दोनों नंबर ऑड है तो ऑड माइनस ऑड का डिफरेंस is again even, तो एक टू कॉमन इधर से होगा और odd plus odd is again even, तो एक टू आपका ये होगा। मतलब लेफ्ट पार्ट में हंड्रेड परसेंट ये जो लेफ्ट पार्ट है, जब एक्स और वाई की वैल्यू बोथ are आप क्या पुट करोगे, ऑड नंबर, तो ये eight times of integer part होगा। क्या होगा, eight times of integer part. और ध्यान से देखें ये जो राइट पार्ट है ये this is not divisible by eight. कोई भी नंबर एट से डिविजिबल का होगा जो last three digit are divisible by eight, तो लास्ट की थ्री डिजिट एट से डिविजिबल नहीं है, वन जीरो एट, तो then इसके अकॉर्डिंग इसका नो सोल्यूशन आएगा। सिमिलरली जब आप दोनों को इवन लोगे तो देखो दोनों को इवन लेने पे क्या करना समझे एक बार आगे।
जब आप दोनों को इवन नंबर लोगे तो एस वही same procedure, x square plus y square, x minus y into x plus y. तो देखो क्या होगा, इवन का स्क्वायर इवन, इवन का स्क्वायर इवन, तो ये भी इवन नंबर, डिफरेंस भी इवन और समेशन भी इवन, तो सबसे अगेन टू टू कॉमन होगा मिनिमम, तो ये क्या होगा अगेन एट का मल्टीपल, तो एट अगेन डिविजिबल नहीं होगा। और अगर एक को इवन लेते और एक को ऑड लोगे तो देखो क्या होगा, इवन और ऑड, इवन का स्क्वायर इवन, ऑड का स्क्वायर ऑड, तो odd plus even is odd number. ये क्या होगा बोलो, एक ऑड नंबर होगा। क्या होगा बोलो, ऑड नंबर। जैसे लेट कर लेते हैं अपन कि लेट आपने x तो लेट किया टू एम प्लस वन और y late किया अपन ने टू एन। तो जब आप इन वैल्यूज को पुट करोगे तो सिंपल सा फंडा, अगर ये इवन ये ऑड है तो इनका इवन का स्क्वायर इवन और ऑड का square odd, odd plus even is odd number होगा। फर्स्ट तो नंबर होगा ऑड, उसके बाद ये ऑड है ये इवन है, तो even plus odd is again odd, और बेटा odd minus even is again odd. तीन ऑड का मल्टीप्लाई कैसा नंबर होगा, एक ऑड नंबर होगा। तीन नंबर अगर ऑड हैं तो उनका मल्टीप्लाई क्या होगा, एक ऑड नंबर। तो अगेन ये कैसा नंबर है, इवन नंबर। तो इसका आंसर फिल करना है जीरो, नो सॉल्यूशन आंसर आएगा इसका, ठीक है। चले उसके बाद देखो second question is if zero less than a less than b less than c and the roots alpha and beta of the equation this part are non real complex. ये जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है आपको a x square plus b x plus c, इसके रूट आपके अल्फा और बीटा है और अल्फा दोनों क्या है, नॉन रियल कॉम्प्लेक्स नंबर, मतलब इमेजिनरी रूट्स गिवन है आपको। Then which of the following option is correct, mod alpha equal to mod beta, not equal to, मतलब आपको मॉड अल्फा मॉड बीटा का रिलेशन चेक करना है। तो देखो कैसे करना है। जब ऑलरेडी मेंशन है कि एबीसी आपके पॉजिटिव भी है, ए से ग्रेटर बी और बी से ग्रेटर सी, इसका मतलब ये नंबर आपके रियल नंबर है। तो अपन को पता होना चाहिए कि किसी भी क्वाड्रेटिक के कोएफिशिएंट अगर रियल नंबर है, if coefficient of the quadratic equation is real number then imaginary roots are in always conjugate form. तो इसकी जो इमेजिनरी रूट्स है अल्फा बीटा दोनों इमेजिनरी रूट्स हैं, तो both roots are in conjugate form. तो लेट अल्फा को आपने लेट किया बेटा एक्स प्लस आयोटा वाई, तो बेटा सेकेंड रूट बीटा क्या होगा इसका hundred percent x minus iota y. तो ये दोनों नंबर अगर कॉन्जुगेट हैं तो बेटा मॉड अल्फा इक्वल टू क्या जाएगा मॉड बीटा, क्योंकि मॉड अल्फा का meaning root of x square plus y square और मॉड बीटा का मीनिंग भी क्या होगा root x square plus y square. Mod alpha equal to mod beta है, तो फर्स्ट ऑप्शन तो वैसे ही रॉन्ग होगा। अब आपको मॉड अल्फा मॉड बीटा की वैल्यू चेक करनी है कि which is greater than less than, one से ग्रेटर वन से लेस होगी। तो देखो क्या करना है इसमें, इसमें लिखो प्रोडक्ट ऑफ रूट, अल्फा प्लस बीटा का मल्टीप्लाई क्या होगा, सी अपॉन ए। और ध्यान से देखो ए और सी में सी अगर ए से ग्रेटर है तो इसका रेशियो क्या होगा, वन से ग्रेटर। तो मैं लिख सकता हूं दोनों तरफ मोड ले लो, तो mod alpha mod beta greater than one, दोनों इक्वल हैं तो क्या आ गया, mod alpha square greater than one. इसका मीनिंग मोड अल्फा की वैल्यू क्या होगी, वन से ग्रेटर, मोड अल्फा वन से ग्रेटर, तो ये ऑप्शन करेक्ट होगा। मॉड अल्फा मॉड बीटा दोनों सेम है तो मॉड बीटा भी वन से ग्रेटर होगा, तो ये ऑप्शन भी रॉन्ग हो गया, मॉड बीटा लेस देन वन बोला गया है। और दोनों का समेशन क्या होगा, टू से ग्रेटर, ये टू से लेस बोला गया है, तो इसका सेकंड ऑप्शन अपन को टिक करना, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है। उसके बाद question number third is, if one root of the equation this part is even prime number, ये जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है इसका एक रूट बोला गया बेटा prime, while the equation of this part has equal roots, और सेकंड क्वाड्रेटिक के रूट्स क्या बोले गए, इक्वल। इसके रूट्स अगर इक्वल है तो मैं लिख सकता हूं डी जीरो, डी का meaning b square is lambda square equal to four mu, then the value of mu. तो आपको म्यू की वैल्यू को क्या करना है, कैलकुलेट। तो एक बात सुनो, इसका one root is even prime number, तो इवन प्राइम नंबर ओनली एक ही होगा, एक्स इक्वल टू टू। जितने भी प्राइम नंबर है उनमें से इवन प्राइम नंबर कौन होगा, एक्स इक्वल टू टू। इसका मीनिंग एक्स इक्वल टू टू इसका रूट है, तो उसको सेटिस्फाई करा दो। तो टू का square four minus two lambda plus twelve equal to zero, तो then two lambda equal to क्या आ गया, सिक्सटीन, तो then lambda equal to eight आ गया। और लैम्डा को एट पुट करोगे तो एट का square sixty four equal to four mu, इसको डिवाइड कर दो तो then we will get mu equal to sixteen, one six इसका आंसर होगा। तो then इसका थर्ड ऑप्शन आपको फिल करना है। उसके बाद देखो fourth question is, if P and Q satisfied the relation this and this, आपको टू रिलेशन गिवन है, पी दिस रिलेशन को सेटिस्फाई करता है और क्यू दिस रिलेशन को, then P Q is equal to, तो आपको पी क्यू के मल्टीप्लाई की वैल्यू फाइंड करनी है। तो थोड़ा समझने वाला पार्ट ये है इसमें, अगर आप ये ट्राई करते हो, करने का एक ऑप्शन है, आप इसको एक तरफ ले आओ, P square minus five P minus two zero, तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से पी की वैल्यू फाइंड कर सकते हो और इसमें भी क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से क्यू की वैल्यू को फाइंड कर सकते हो और बाद में दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। और सेकंड ऑप्शन क्या है, इन दोनों रिलेशन को केयरफुली आप जब देखोगे तो उससे पता चलेगा बेटा इसमें कोएफिशिएंट सब में सेम है, ओनली डिफरेंस किसका है, पी और क्यू का। ये बहुत relations are similar but difference of P and Q, एक में पी वेरिएबल एक में क्यू वेरिएबल। तो एक काम करते हैं, आप पी और क्यू वेरिएबल को लेट एक्स कंसीडर कर दो, तो अपन इसमें पी और क्यू को अगर एक्स लेट किया तो अपन लिख सकते हैं Three x square minus five x minus two zero. तो अब आप ये बोल सकते हो ना कि these relations are equivalent to the this quadratic equation, these relations are equivalent to the this quadratic equation whose roots are alpha and beta. ये बहुत रिलेशंस आपके इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के इक्विवेलेंट है जिसके रूट कौन है, पी एंड क्यू। क्यों? क्योंकि जब आप पी को पुट करोगे तो फर्स्ट रिलेशन फाइंड आउट कर पाओगे और क्यू पुट करोगे तो सेकंड रिलेशन। तो इस क्वाड्रेटिक के रूट पी एंड क्यू है, तो अगेन मैं लिख सकता हूं product of root is c upon a, तो क्या जाएगा माइनस टू बाई थ्री। तो देन इसका सेकंड ऑप्शन आपको फिल करना है। Question number fifty, if a x square plus b x plus c zero and b x square plus c x plus a equal to zero have a common root. ये बहुत क्वाड्रेटिक इक्वेशन का वन रूट आपका कॉमन बोला गया है, हैव ए कॉमन रूट, एक रूट कॉमन है इसका। हैव ए कॉमन रूट का मतलब है एक रूट तो कॉमन होगा ही होगा मिनिमम, या एटलीस्ट वन कॉमन रूट भी लिख सकता है। तो this part equal to where ABC non zero, ABC को जीरो नहीं मानना है। तो देखो कैसे करना क्वेश्चन को, थोड़ा इन इक्वेशन को अगर आप केयरफुली देखोगे बेटा तो then we will visualize that ax square plus bx plus c zero और second is vx square plus cx plus, इन दोनों इक्वेशन को जब आप केयरफुली रीड करते हो तो देखो एक चीज दिखती है, इन बोथ इक्वेशंस को बेटा x इक्वल टू वन क्या करता है, सेटिस्फाई। x को वन लेने पे a plus b plus zero और इससे भी a plus b plus zero आ रहा है। इसका meaning x equal to one is the common root of both equation. x equal to one इन दोनों इक्वेशन का कॉमन रूट है। तो अगर कोई क्वेश्चन ये पूछे कि बताओ इन दोनों इक्वेशनों का वन रूट कॉमन क्या हो सकता है, तो इसका एक आंसर मैं फिल कर सकता हूं x equal to one. x equal to one इनका कॉमन रूट है, तो अब x इक्वल टू वन इसका कॉमन रूट है तो x इक्वल टू वन को इसमें पुट कर सकते हो। तो देन वी विल गेट, दोनों में सेम रिलेशन होगा a plus b plus c zero. और अपन जानते हैं कि अगर a plus b plus c का सम जीरो हो बेटा तो then we will write now a cube plus b cube plus c cube को क्या लिख सकते हैं, थ्री ए बी सी। और इस ए बी सी को डिवाइड में लेके आओगे तो इसकी वैल्यू क्या होगी, थ्री आंसर फिल करना। तो एक अच्छी अप्रोच है। और सेकंड ऑप्शन क्या है, इस क्वेश्चन को प्रॉपर ऐसे लिख सकते हैं, have a at least one common root, ये have a common root, have a common root लिखा हुआ है, इसका मीनिंग ये मत मानना कि वन रूट कॉमन है, बहुत रूट्स भी कॉमन हो सकते हैं। तो इसमें दोनों केसेस से काम करोगे। जब आप वन रूट कॉमन की कंडीशन अप्लाई करोगे तो भी सेम रिलेशन आता है इसमें a plus b plus c zero, और जब टू रूट कॉमन की कंडीशन लगाओगे तो भी सेम रिलेशन आता है a plus b plus c zero, तो उससे लेंथी हो सकता है। बट अगर आप डायरेक्ट अप्रोच अप्लाई करोगे कि x इक्वल टू वन इन दोनों का कॉमन रूट है, तो then a plus b plus c को अपन डायरेक्ट क्या यूज कर सकते हैं, c use कर सकते हैं। चलो सिक्स क्वेश्चन देखो, if both roots of the equation x square minus m minus three into x plus m equal to zero, m belongs to R, R positive, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के both roots are positive, then m belongs to. तो देखो क्या थीम है इसको करने की, बहुत सिंपल सा ऑप्शन ये है, इसके बोथ रूट ऐड करो अल्फा एंड बीटा, तो दोनों रूट अगर पॉजिटिव हैं तो सम ऑफ रूट भी कैसा होगा, पॉजिटिव, तो alpha plus beta positive, alpha and beta का प्रोडक्ट भी क्या होगा, पॉजिटिव। तो दो कंडीशन तो लगा देते हैं, alpha plus beta is minus b upon a, तो कितना आ गया बोलो, m minus three greater than zero, तो इससे तो आ गया बेटा m greater than three. आप इसको विदाउट लोकेशन ऑफ रूट से भी कर सकते हो, वही थीम है इसमें। और product of root is c upon a, तो this is m greater than zero. ये दोनों कंडीशन लगाने से these conditions are not sufficient, both roots इसके पॉजिटिव हैं, इसका मीनिंग रूट्स कैसे होनी चाहिए, रियल। इसका मीनिंग ऐसे है, एक्स का कोएफिशिएंट पॉजिटिव है तो इसका डायग्राम क्या होगा, upward parabola, both roots are greater than three, तो दोनों रूट तीन से बड़े तो इक्वल भी हो सकते हैं ना, तो एक कंडीशन और अप्लाई करोगे आप d greater than equal to zero, तो जैसे ही आप d greater than zero करोगे बेटा तो it is become quadratic in m, तो इसको लिख सकते हैं m माइनस थ्री का whole square minus four m is greater than equal to zero, तो आ जाएगा एम स्क्वायर सिक्स और four ten m plus nine greater than zero, तो इसके फैक्टर क्या होंगे, m minus one into m minus two greater than, sorry m minus greater than, तो एक तो क्या होगा m less than one union m greater than nine. तो जब आप इन वन टू थ्री का इंटरसेक्शन लोगे, m की वैल्यू जीरो से ग्रेटर थ्री से ग्रेटर, तो क्या जाएगा आंसर नाइन से ग्रेटर, तो इसका थर्ड ऑप्शन आपको फिल करना है। सेवेंथ क्वेश्चन क्या है, if x is real, x एक रियल नंबर है, then the maximum and minimum value of expression this part will be, this expression की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू क्या होगी। तो देखो क्या करना है इसमें, जब भी अपन को क्वाड्रेटिक अपन क्वाड्रेटिक, ध्यान रखें सभी, एक एक्सप्रेशन गिवन है आपको, ये कौन सी फॉर्मेट है, क्वाड्रेटिक अपन क्वाड्रेटिक हो या क्वाड्रेटिक अपॉन लीनियर हो या लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक हो, और आपको उसकी क्या करनी है, रेंज कैलकुलेट। तो उसका बहुत सिंपल सा ऑप्शन है, इसको वायलेट करें, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद सबको लेफ्ट में करो ट्रांसफर, तो then we will get quadratic in x. आप क्या अचीव करोगे एक्स में क्वाड्रेटिक, और उसके बहुत रूट्स रियल वाली कंडीशन लगा दो, d greater than equal to zero. अब बच्चे बोलते हैं ऐसा क्यों, क्योंकि जब एक्स रियल है इसका मतलब इनपुट रियल है, एक्स रियल है तो करस्पॉन्डिंग वाई भी रियल होगा। तो एक्स रियल का मीनिंग क्या है कि जो आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है एक्स में, उसमें एक्स रियल है तो मैं लिख सकता हूं d greater than equal to zero. अब एक्स रियल है तो एक्स रियल का मीनिंग वो दोनों वैल्यू इक्वल भी हो सकती है, अनइक्वल भी हो सकती है, ठीक है। बस कंडीशन ये थी कि इस क्वाड्रेटिक में एक्स रियल है तो then d greater than equal to zero करना है। तो क्या करेंगे, इसको पहले y assume करो और क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या जाएगा y x square plus two x y plus three y, और न्यूमीटर को लेफ्ट में कर दो transfer, x square minus fourteen x minus nine equal to zero. तो इन दोनों में कॉमन आ गया एक्स स्क्वायर, तो then we will get y minus one into x square. Second और फोर्थ में कॉमन लोगे टू एक्स, तो टू भी कॉमन ले लो और साथ के साथ आप एक्स भी कॉमन ले लो, तो y minus seven into x, ठीक है। और last remaining part is three y minus nine equal to zero. और इसमें थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि जब आप इसकी रेंज को क्वाड्रेटिक की फॉर्मेट से सॉल्व करोगे तो ये लिखना चाहिए कि coefficient of x square not equal to zero. तो लिखते हैं कि if y not equal to one, y अगर नॉट इक्वल टू वन है तो it is quadratic in x और x रियल है तो आप लिख सकते हो then d greater than equal to zero. D greater than zero करने पे क्या होगा, बी स्क्वायर मतलब y माइनस सेवन का all square into four minus four a is y minus one और b is three y minus nine is greater than equal to zero. तो देखो फोर से फोर कैंसिल आउट, तो क्या आ गया y square plus forty nine minus के फोर्टीन वाई, ठीक है। और ये कितना आएगा देखो minus y three y minus three y square minus nine y minus three y minus twelve, तो प्लस ट्वेल्व आ गया, प्लस के ट्वेल्व वाई और remaining is minus plus nine, तो माइनस के nine greater than equal to zero. तो अल्टीमेटली क्या गया देखो माइनस के थ्री वाई स्क्वायर प्लस के वाई स्क्वायर, तो आप लिख सकते हो माइनस के two y square minus fourteen y plus twelve y, तो माइनस के टू वाई प्लस के फोर्टी ग्रेटर देन जीरो, माइनस टू से डिवाइड करोगे तो साइन को चेंज करना है, तो y square plus y minus twenty less than equal to zero. तो बेटा इसके फैक्टर क्या होंगे, इसके फैक्टर होंगे बेटा y plus five into y minus four is less than equal to zero. तो इसकी रेंज क्या होगी, माइनस फाइव से फोर, क्या होगी माइनस फाइव से फोर। बट आप y को वन रिमूव करोगे, हटा सकते हो एक बार। आफ्टर दैट क्या करना है, if y equal to one, तो एक बात खुद सोचो, अगर आप इसमें y को वन लेट करोगे तो इसमें x की वैल्यू अच्छी होती है माइनस के हाफ। इसका मीनिंग क्या हुआ, जब x को आप माइनस हाफ पुट करते हो तो y one आ रहा है, इसका मीनिंग x को माइनस हाफ अपन डोमेन में ले सकते हैं, तो इसका मीनिंग है y इक्वल टू वन को भी आंसर में अपन को लेट करना है, क्योंकि x की वैल्यू माइनस हाफ पुट करने पे y one आ गया, इसका मीनिंग है कि y इक्वल टू वन भी इसकी रेंज में इंक्लूड होगा। तो अल्टीमेटली आंसर माइनस फाइव से फोर होगा। तो इसकी मिनिमम वैल्यू तो होगी माइनस फाइव और मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी फोर। तो पहले मैक्सिमम वैल्यू को टिक करना है और बाद में मिनिमम को, तो मैक्सिमम वैल्यू इज फोर और मिनिमम इज माइनस फाइव, तो देन इसका फर्स्ट ऑप्शन आपको फिल करना है। Next question is if both roots of the equation this part are less than three, इस क्वार्टिक के बोथ रूट्स अगर थ्री से लेस है तो देन ए बिलोंग्स टू, तो वही सिंपल प्रोसीजर आ गया। एक क्वार्टिक के रूट अगर तीन से लेस है तो क्या कर सकते हैं, इधर थ्री लेट कर दो नंबर लाइन पे, डायग्राम अपवर्ड पैराबोला है तो ये डायग्राम पॉसिबल होगा। तो वही सेम प्रोसीजर, एक तो क्या कर सकते हैं आप रूट लेट करके भी कर सकते हो कि alpha less than three comma beta less than three, दोनों थ्री से लेस है, और डी कैसा होगा इसका ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, बस कर दो अप्लाई। तो अल्फा बीटा दोनों थ्री से लेस हैं तो सम ऑफ रूट क्या होगा लेस देन सिक्स, तो सम ऑफ रूट का फॉर्मूला माइनस बी अपॉन ए, तो क्या आ गया टू ए लेस देन सिक्स, तो ये आ गया a less than three, equation number one. Again product of root क्या होगा थ्री से लेस, ये भी थ्री से लेस, तो प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या होगा सिक्स से लेस, तो अल्फा बीटा की वैल्यू क्या है a square plus a minus three less than six, तो ये आ गया a square plus a minus three less than nine, ठीक है, ऐसे कर सकते हो। और उसके बाद इससे भी बेटर ऑप्शन क्या देखो, उससे मेरे अकॉर्डिंग जल्दी आंसर जाएगा आपका। सीधा डायग्राम बनाओ आप, इसको लेट करो आप एफ एक्स, इसको क्या लेट करो बोलो एफ एक्स, तो एक कंडीशन तो क्या है, ये डायग्राम अपवर्ड है तो एफ ऑफ थ्री की वैल्यू पॉजिटिव कर सकते हैं, तो एक्स को थ्री पुट करने पे क्या गया नाइन माइनस सिक्स से plus a square plus a minus three is greater than zero, तो कितना आ गया अल्टीमेटली ये a square minus five a plus six greater than zero, तो उसके फैक्टर क्या होंगे a minus two a minus three, तो एक तो आ जाएगा ए लेस देन टू और एक होगा ए ग्रेटर देन थ्री। और जब आप नेक्स्ट करोगे इसके वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा थ्री से लेस, माइनस के b by two a less than three, तो वही सेम प्रोसीजर, तो क्या जाएगा ए लेस देन थ्री, ए थ्री से लेस है और इससे लेस है, तो इन दोनों का कॉमन क्या गया ए लेस देन टू, तो बात इससे बन जाएगी आपकी, ठीक है। और डी ग्रेटर देन जीरो तो करना ही करना अपन को, तो जब इन तीनों का जब कॉमन लोगे तो आंसर ए लेस देन टू ही आता है आपका, तो आपको इसका फर्स्ट ऑप्शन फिल करना है।
क्योंकि इसमें डी चेक करने की जरूरत है नहीं आपको। अपन को पता है कि इन दोनों का कॉमन जब टू से लेस आ गया तो टू से ग्रेटर तो आंसर आ ही नहीं सकता ना, बाकी के तीन ऑप्शन टू से ग्रेटर है, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन चेक करना है, फर्स्ट ऑप्शन टिक करना है, डी की जरूरत नहीं है इसमें सॉल्व करने की। बाकी सब्जेक्टिव क्वेश्चन हो तो आपको डी भी चेक करना पड़ेगा। नाइन्थ क्वेश्चन क्या देखो, if roots of the equation this part are in HP then which of the following option is correct. इस क्वार्ट सॉरी इस क्यूबिक के रूट एचपी में है तो बताओ पी क्यू आर में रिलेशन क्या होगा। तो बहुत सिंपल सी थी, मैं ध्यान रखें, इस क्यूबिक के रूट आपके किसमें बोले गए हैं बोलो, एचपी में। अपन ने एक बात पढ़ी हुई है, किसी भी इक्वेशन में अगर आप x को वन अपॉन एक्स से रिप्लेस कर देते हो तो न्यू इक्वेशन के रूट्स ओरिजिनल इक्वेशन के रूट्स के क्या होंगे, reciprocal. X is replace by one upon x then new equation has the roots reciprocal to original equation. तो उसमें यही थीम अप्लाई करनी है, क्योंकि ऐसा क्यों किया गया है, क्योंकि जनरली अपन एपी में तो टर्म्स लेट कर सकते हैं a minus d, a and a plus d. अगर आपको एपी की थ्री टर्म्स क्या करनी पड़े लेट, तो क्या लेट करते हैं a minus d, a and a plus d. But HP की थ्री टर्म्स अगर लेट करोगे तो वही सेम प्रोसीजर है, पहले एपी की टर्म लेट करके उनका करोगे रेसिप्रोकल, तो वो टफ बन जाता है। तो उसको सिंपल करने के लिए क्या करते हैं, किसी भी इक्वेशन में अगर x को वन अपॉन एक्स से रिप्लेस करोगे तो then new equation has roots reciprocal to original equation. तो क्या जाएगा बोलो, वन माइनस पी एक्स, सीधा सिंप्लीफाई कर दो, x square minus r x cube equal to zero. तो हाईएस्ट पावर को पॉजिटिव लाने के लिए माइनस से मल्टीप्लाई करो तो क्या गए आर एक्स क्यूब, ये प्लस है तो माइनस क्यू एक्स स्क्वायर, ये plus p x minus one equal to, ये क्यूबिक है, एक्स को वन अपॉन एक्स से रिप्लेस किया तो इसके रूट अगर एचपी में है तो बेटा इसके रूट किसमें होंगे, एपी में। अब इसके all three roots are in AP, तो आप एपी के थ्री नंबर लेट कर सकते हो क्या, a minus d comma a comma a plus d. तो इससे क्या जाएगा, sum of root three of a equal to क्या आ गया बोलो, plus minus q upon r. तो इससे ए की वैल्यू अच्छी हुई आपकी कितनी, three q upon sorry q upon three r. देखो ए इस क्यूबिक इक्वेशन का रूट है, तो ए की वैल्यू कितनी है, क्यू अपॉन थ्री आर, तो a equal to q upon three r को क्या करेगा सेटिस्फाई, मतलब x को q upon three are क्या करेगा सेटिस्फाई। तो then we will put x equal to q upon three r, तो पी क्यू आर में रिलेशन आ जाएगा आपका। तो चलो पुट कर देते हैं, तो पुट करो उसमें, तो क्या आ गया आर डॉट क्यू का cube upon twenty seven r cube minus q square करने पे q square upon nine r square plus P से मल्टीप्लाई करो सीधा, तो P Q upon three R minus one equal to zero. अब सिंपल एक फंडा है, इसको डायरेक्ट आप क्या करो ट्वेंटी सेवन आर क्यूब से मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या गए आर क्यूब का क्यूब माइनस ट्वेंटी सेवन तो थ्री आर क्यूब है तो एक आर बच गया, तो क्या रह गया क्यू का क्यूब इंटू are, उसमें थ्री है तो नाइन आ जाएगा, P Q into R square minus के twenty seven R cube equal to zero. इन सब में देखो आर कॉमन आके जीरो में चला गया, तो आर को जब आप कैंसिल आउट करोगे तो क्या जाएगा क्यू, आर को क्या करोगे इसमें बोलो कैंसिल आउट, तो ये आ गया, तो आर को देखो कैंसिल आउट कर देते हैं, इसको हटा देते हैं इधर से, तो क्या आ गया देखो आर को कैंसिल आउट करने पे रह गया ये सीधा क्यू का क्यूब माइनस थ्री क्यू का cube plus nine P Q R minus twenty seven R square equal to zero. हाँ, अब इसमें एक काम कर सकते हैं, ये दोनों सेम है तो क्या आ जाएगा माइनस के टू का cube plus nine P Q R, minus से मल्टीप्लाई करो तो then to का cube minus nine P Q R plus twenty seven R square equal to zero. तो then इसका फर्स्ट ऑप्शन आपको फिल करना है। उसके बाद टेंथ क्वेश्चन देखो, the total number of real solution of the equation this part is, this equation के टोटल रियल सॉल्यूशन कितने होंगे। तो देखो क्या करना है इसमें, समझो रूट है तो एक ऑप्शन तो क्या है कि दोनों तरफ रूट है तो आप स्क्वायरिंग कर सकते हो, इसकी दो बार स्क्वायरिंग करने से बात बन सकती है, बट थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होगा, तो उससे बचने के लिए क्या किया देखो इसको केयरफुली, इसके फैक्टर क्या होंगे, root of x minus one into x minus three. Similarly x square minus nine square को मैं लिख सकता हूं x minus three into x plus three और इक्वल टू ये क्या होगा, इसके फैक्टर होंगे शायद, करके देख लेते हैं, फोर एक्स स्क्वायर चौबीस है ना, ट्वेल्व एक्स और टू एक्स कर सकते हो, तो इसमें से कॉमन आ गया two x, sorry four x common लोगे तो क्या आ गया एक्स माइनस थ्री, और इसमें से टू कॉमन लोगे तो अगेन एक्स माइनस थ्री, तो फैक्टर होंगे इसके x minus three into four x minus के टू। तो एक तो देखो x minus three direct common आ गया, तो x माइनस थ्री कॉमन लेके तो जीरो हो गया, तो एक आंसर तो सीधा आ गया एक्स इक्वल टू थ्री, और रिमेनिंग पार्ट क्या होगा x minus one plus root of x plus three equal to root of four x minus two. अब देखो स्टूडेंट्स में गलती क्या करते थे, अब आगे करने का एक ही ऑप्शन है, इसकी बोथ साइड स्क्वायरिंग कर दो आप। जैसे ही आप इसकी बोथ साइड टू टाइम्स स्क्वायरिंग करोगे तो x की वैल्यू अचीव होगी सेवन बाई सिक्स। ठीक है, तो इसमें ध्यान रखने वाली बात ये, ओरिजिनल क्वेश्चन आपका ये है, तो जब डोमेन की कंडीशन लगाओगे आप तो डोमेन का मतलब this part is greater than zero. जैसे ही आप इसको ग्रेटर देन जीरो करोगे तो जीरो करने पे क्या होगा, वन पे जीरो थ्री पे, तो x की वैल्यू वन से लेस और थ्री से क्या होगी, ग्रेटर देन। तो अगेन जो सेकंड आंसर है सेवन बाई सिक्स उसको इंक्लूड नहीं करना है, क्योंकि सेवन बाई सिक्स को जब आप इसमें पुट करोगे तो ये वैल्यू नेगेटिव बन जाएगी आपकी, तो रूट के अंदर कभी नेगेटिव हो नहीं सकता। तो उसका एक ही सॉल्यूशन एक्स इक्वल टू इसने पूछा टोटल नंबर ऑफ सॉल्यूशन, तो इसका आपको वन आंसर फिल करना है, तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है, the total number of quadratic equation which are unchanged by squaring their roots. Ultimately इस क्वेश्चन का मीनिंग क्या है कि कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है उसके रूट है लेट अल्फा एंड बीटा, तो क्वेश्चन में बोला गया कि उसके रूट्स की जब आप स्क्वायरिंग करोगे तो जो न्यू क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगी वो सेम होगी आपकी। तो उसको ऐसे करते हैं क्वेश्चन को, स्टार्टिंग में मैंने लेट किया कि ये क्वाड्रेटिक रूट है अल्फा एंड बीटा, तो quadratic equation can be written as x square minus sum of root into x plus product of root equal to zero. उसके रूट अगर अल्फा बीटा लेट किए, अब आगे क्या बोला गया है कि squaring their roots then quadratic equation is unchanged. मतलब अगर आप न्यू क्वाड्रेटिक रूट क्या लेट कर सकते हो, सॉरी इस रूट्स की आपने क्या कर दी स्क्वायरिंग की, तो then we will again write now new quadratic equation is x square minus alpha square plus beta square into x plus alpha square beta square equal to zero. तो क्वेश्चन ने क्या बोला गया है कि quadratic equation which are unchanged squaring their roots, इसका मीनिंग होगा कि बहुत क्वाड्रेटिक इक्वेशन आइडेंटिकल, तो बहुत क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपकी क्या हो आइडेंटिकल। तो क्या लिख सकते हैं a one upon a two equal to b one upon b two equal to c one upon c two. तो ये आ गया one upon one equal to this upon this, तो माइनस तो कैंसिल आउट, तो क्या आ गया alpha plus beta upon alpha square plus beta square equal to constant term is alpha beta upon alpha square beta square. तो देखो क्या करना है इसमें अल्टीमेटली, एक बार आप इन दोनों को कंसीडर करो तो we will get alpha square plus beta square equal to alpha plus beta. इसको लेट कर लेते हैं क्वेश्चन फर्स्ट, और एक बार इन दोनों को पकड़ो तो क्या जाएगा Alpha square beta square equal to alpha beta, एक तरफ ले आओ। ध्यान रखें अल्फा बीटा से अल्फा बीटा कैंसिल नहीं करना है, क्योंकि अल्फा बीटा जीरो हो सकते हैं। ये तो कंडीशन लगाई है, आपको लग रहा होगा सर अल्फा बीटा को जीरो कैसे ले सकते हो, नो ले सकते हैं, वो देखना भी। तो एक पेयर अल्फा बीटा कॉमन लो, तो then remaining part is alpha beta minus one equal to zero. तो उससे दो रिलेशन मिले आपको, एक तो आगे अल्फा बीटा का प्रोडक्ट जीरो हो सकता है, और, और का मतलब दोनों सेपरेट केस अपन अराइज करते हैं। अब अल्फा बीटा के पेयर्स आप करोगे फाइंड आउट, उन पेयरों के आने के बाद उन पेयर्स की वैल्यू पुट कर दो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में, तो अपन देख सकते हैं कि कितनी क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको फॉर्म होंगी। तो देखो अब इसको हटा देते, इसकी जरूरत नहीं कुछ। फर्स्ट केस आपने लेट किया alpha beta zero, alpha beta zero होने का मीनिंग क्या होगा, अल्फा इक्वल टू जीरो और बीटा इक्वल जीरो, और आ गया, दोनों जीरो भी हो सकते हैं एक साथ और एक सिंगल जीरो हो सकता है। तो इसमें तीन केस मानो ना, एक बार तो आपने अल्फा को जीरो माना तो बीटा को नॉन जीरो मानो। सेकेंड केस, अब आप किसी को जीरो मानो किसी को नॉन जीरो, केस तो एक ही माना जाएगा क्योंकि अल्फा बीटा की वैल्यू पुट करनी है आपसे, अल्फा बीटा के पेयर थोड़ी ना पूछे, आपको तो पूछे नंबर ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो आप अल्फा को जीरो पुट करो, बीटा को नॉन जीरो पुट करो, इक्वेशन तो सेम ही बनेगी। और अगला केस होगा बोथ are zero. तो फर्स्ट केस, अब इससे जो भी आंसर है वो इस कंडीशन को भी क्या करनी चाहिए, सेटिस्फाई। तो देखो अल्फा बीटा दोनों को जीरो लोगे तो क्या करना है, सेटिस्फाई। तो एक आंसर तो आ गया एक्स स्क्वायर इक्वल जीरो, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होगी, एक्स स्क्वायर जीरो। तो देखो ना x square equal to zero के रूट क्या होंगे, जीरो जीरो, तो जीरो जीरो की स्क्वायरिंग करने के बाद भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होगी, डज not change. Similarly अगर आप अल्फा को जीरो पुट करते हो इक्वेशन फर्स्ट में तो क्या जाएगा, beta square minus beta equal to zero, तो एक तो बीटा जीरो होगा, जीरो लेना नहीं है तो बीटा इक्वल टू बना गया। तो अल्फा को जीरो बीटा को वन लोगे तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होगी, x square minus x equal to zero, तो इसके रूट कौन होंगे, वन एंड जीरो। तो यार वन और जीरो को स्क्वायरिंग करोगे तो क्या आएगा, वन जीरो दोबारा, तो अगेन क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होगी, डज not change होगी। तो एक ये आंसर आ गया, तो दो आंसर तो इससे अचीव हो चुके हैं आपके। फिर सेकंड केस में क्या करते हैं, अल्फा बीटा का प्रोडक्ट वन होगा तो कितने आंसर हो सकते हैं, टू आंसर आ चुके हैं अभी तक। If alpha beta one, तो उसको लेते हैं इक्वेशन फर्स्ट को। इक्वेशन फर्स्ट को आप लिख सकते हो बेटा अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta minus two alpha beta, और इसको भी लेफ्ट में ले आओ, इसको थोड़ा सोल्व करेंगे अपन।
लेट कौन लिखेगा बार बार, मैंने अल्फा प्लस बीटा को कंसिडर कर दिया बेटा टी, तो अल्फा प्लस बीटा को टी लोगे तो इक्वेशन क्या होगी, टी स्क्वायर। आपको अल्टीमेटली अल्फा बीटा की वैल्यू चाहिए, टी स्क्वायर माइनस के टी, और अल्फा बीटा वन लेना है तो माइनस टू इक्वल जीरो आ गया। तो उसको सोल्व करने पे क्या होगा, इसके फैक्टर क्या होंगे, t minus two t plus one, तो एक तो आ जाएगा टी इक्वल टू टू और एक अचीव होगा t equal to minus के one. T equal to two आने का meaning alpha plus beta two आ गया। अब देखो एक ऑप्शन तो प्रॉपर यही है कि बीटा को वन अपॉन अल्फा पुट कर दो तो ये बनेगी अल्फा माइनस वन का होल स्क्वायर। तो सीधे दिख रहा है अल्फा बीटा का प्रोडक्ट वन है, इनका समेशन टू है, तो इसका एक ऑप्शन आने वाला alpha beta equal to one. Alpha beta equal to one आने का मीनिंग क्या होगा, x square minus two x plus one equal to zero. तो हाँ ठीक है, इस क्वाड्रेटिक के दोनों कौन है वन वन, तो वन वन की स्क्वायरिंग करने पे क्या आएगा वन वन, तो इसके बाद भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होगी, डज not change. और लास्ट केस क्या होगा, जब टी को माइनस वन लोगे तो ये आ गया alpha plus beta equal to minus one. इसमें क्या करना है, जब आप बीटा को वन अपॉन अल्फा लोगे तो ये आ जाएगा alpha square plus alpha plus one equal to zero. तो देखो इसको देखने में लग रहा है कि इसके रूट तो री इमेजिनरी, तो होने दो इमेजिनरी से क्या फर्क पड़ता है, रूट्स तो है ना इसके। तो एक रूट इसका ओमेगा होगा, एक रूट क्या होगा ओमेगा स्क्वायर। तो इसकी स्क्वायरिंग करने के बाद भी क्या होगा, डज नॉट चेंज। तो टोटल क्वाड्रेटिक इक्वेशन अचीव होंगी आपके पास फोर। तो इसका थर्ड ऑप्शन अपन को फिल करना है। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या करना है, it's a good question. Let ABC belongs to R and A not equal to zero. If alpha is a root of the equation this part and beta is a root of the equation this part. Alpha तो this equation का रूट है और बीटा this equation का रूट गिवन है, zero less than alpha b, alpha से greater beta, both are positive. Then the equation this part, ये जो थर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है इसका एक रूट बोला गया गामा, that satisfy always. तो गामा किस ऑप्शंस को ऑलवेज क्या करता है, सेटिस्फाई। तो ऑप्शंस गिवन है alpha equal to gamma, alpha equal to beta, sorry gamma equal to alpha, gamma equal to beta, gamma equal to alpha plus beta by two और gamma is lies belongs to alpha से बीटा। तो देखो इस क्वेश्चन को करने की थीम क्या है, थोड़ा समझे आप। इधर देखो जिस इक्वेशन की रूट की क्या देनी है इंफॉर्मेशन, इस थर्ड इक्वेशन को मैंने लेट किया है लेट एफ एक्स। इसको डायग्राम की हेल्प से करना बहुत सिंपल होगा। ये इक्वेशन कौन है, a square sorry a square x square plus two b x plus two c. फिर क्या करो, इसमें एक बार मैंने एक नंबर पुट किया x equal to alpha, alpha इसका रूट है, उसको यूज बाद में करते हैं। इसमें वैसे पुट कर दिया अल्फा। अपन ये चेक करेंगे, देखो इस क्वाड्रेटिक में ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कैसा आ रहा पॉजिटिव, तो इसका डायग्राम क्या होगा, बर्ड पैराबोला।
इसका डायग्राम अपवर्ड पैराबोला है, तो क्वेश्चन में बोला गया कि इसका एक रूट गामा 100% एग्जिस्ट करता है, तो लेट ये इसका गामा रूट है, इसका रूट कौन है, लेट गामा, सेकंड कुछ भी हो। अब आप ये चेक करके देखो कि alpha beta which portion, alpha beta इस लाइन के किस पोर्शन में होंगे, उस पोर्शन में अगर पता चल गया तो अपन इजीली चेक कर सकते हैं कि गामा लाइज विच इंटरवल। तो क्या किया मैंने उसके लिए, एफ ऑफ अल्फा की वैल्यू क्या होगी, A square alpha square plus two B alpha plus two C. उसके बाद देखो क्या करना है, अल्फा अगर इसका रूट है तो अल्फा इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई, तो अल्फा इसमें पुट कर देते हैं। अल्फा इस क्वाड्रेटिक का रूट है तो अल्फा इसको क्या करेगा बोलो, सेटिस्फाई। तो अल्फा पुट करने पे this part आ जाएगा आपका कितना, A square alpha square plus B alpha plus C equal to zero. तो थोड़ा केयरफुली देखो, A square alpha square plus B alpha plus C zero आ गया। तो एक काम करो ना, इन दोनों में आप टू कॉमन ले सकते हो, तो टू कॉमन लोगे इधर से टू हट गया। तो मैं बी अल्फा प्लस सी की वैल्यू क्या पुट कर सकता हूं, आप बी अल्फा प्लस सी को पुट कर सकते हो minus A square alpha square. तो ये आ गया A square alpha square minus आ गया जाएगा A square alpha square minus two A square alpha square, तो अल्टीमेटली आ गया माइनस के A square alpha square. This part आने के बाद अगेन क्या करना है, एक बार पुट करते हैं एक्स को बीटा, तो एफ ऑफ बीटा क्या होगा, A square beta square plus two B beta plus two C. तो वही सेम प्रोसीजर है, सी इसमें से टू कॉमन ले लेते हैं। सेम थीम इसमें क्या यूज करना है, देखो बीटा this quadratic का रूट है तो बी स्क्वायर इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई, तो इसमें अगेन बीटा पुट कर देते हैं। तो जैसे ही आप बीटा पुट करोगे तो आ गया A square beta square minus के B beta minus C equal to zero. तो बी बीटा प्लस सी की वैल्यू क्या होगी, A square beta square plus में, तो A square beta square put करो तो क्या आ गया, A square beta square plus two A square beta square, this is three A square beta square. तो आप सिंपल ऐसे समझो, अल्फा के रेस्पेक्ट में ये वैल्यू ऑलवेज नेगेटिव है और ये वैल्यू ऑलवेज पॉजिटिव है। अल्फा के रेस्पेक्ट में ये गामा है तो अल्फा इधर होगा, क्योंकि अल्फा के रेस्पेक्ट में वैल्यू कैसी है, ये इधर मान सकते हैं। अल्फा के रेस्पेक्ट में नेगेटिव है, गामा के रेस्पेक्ट सॉरी बीटा के रेस्पेक्ट में पॉजिटिव है, तो गामा 100% अल्फा से बीटा के बिटवीन लाई करेगा आपका। तो आपको इस तरीके से ऑप्शंस को टिक करना, ठीक है। है जी रूट गामा, एक रूट गामा की बात की उसने, अगले रूट की बात की नहीं उसने, ठीक है। तो गामा अल्फा से बीटा के बीच में, तो उसका फोर्थ ऑप्शन आपको टिक करना, ठीक है।
उसके बाद थर्टीन क्वेश्चन देखो, the value of mod of a for which the equation x cube plus a x plus one zero and x की power four plus a x square plus one equal zero have a common root. In both equation का वन रूट कॉमन है, तो बताओ मॉड ए की वैल्यू क्या होगी। अब देखो ये क्यूबिक है, ये वाई क्वाड्रेटिक है, तो कैसे करें? तो देखो बेटर ऑप्शन ये है इस क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आप लेट करो कि लेट इनका एक कॉमन रूट मान लो x equal to alpha, have a common root बोला गया तो एक रूट तो हंड्रेड परसेंट इसका कॉमन होगा, तो x equal to alpha let किया, अल्फा इसमें पुट कर दो तो क्या आ गया, alpha cube plus a alpha plus one equal to zero, alpha four plus a alpha square plus one equal zero. अब इस क्वेश्चन में देखो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट ये थी, इन दोनों में केवल आप अल्फा कॉमन लो तो क्या जाएगा, ये एक ट्रिकी क्वेश्चन है। तो बेटा alpha cube plus a alpha की वैल्यू से पुट कर सकते हैं माइनस के वन, दिस पार्ट की वैल्यू क्या पुट कर सकते हैं माइनस वन, तो क्या आ गया minus alpha plus one equal to zero. तो अल्टीमेटली से क्या आ गया अल्फा इक्वल टू वन, मतलब इन दोनों इक्वेशन का एक रूट कॉमन पता चलेगा अल्फा इक्वल टू वन, तो अल्फा इक्वल टू वन इसको क्या करेगा सेटिस्फाई। आप इसमें पुट कर दो अल्फा को वन या सेकंड में, कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो अल्फा को वन लेने पे से ए की वैल्यू अचीव होती है माइनस के टू, तो उसने क्या पूछा मॉड ए, तो आपको उसका टू मतलब सेकंड ऑप्शन फिल करना है। फोर्टीन क्वेश्चन देखो, it's now again good question. If alpha comma beta comma gamma and delta are roots of the equation of this part, then the value of this part is. Alpha beta gamma delta इस वाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स हैं, तो आपको दिस एक्सप्रेशन की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो देखो इस क्वेश्चन को करने की थीम क्या है, उससे पहले एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझे आप। जैसे let a x square plus b x plus c equal to zero के रूट अगर अल्फा एंड बीटा है, तो अपन ने पढ़ा हुआ है कि then a x square plus b x plus c equal to can be written as x minus alpha and, इसको फैक्टर फॉर्मेट में लिख सकते हैं। दोबारा सुने, इस क्वाड्रेटिक रूट अल्फा बीटा है तो this quadratic equation can be written as x minus alpha into x minus beta, क्योंकि x इक्वल टू अल्फा इसका रूट है तो x माइनस अल्फा इसका फैक्टर होगा और x माइनस बीटा भी इसका क्या होगा फैक्टर। तो क्या आ गया this equal to this. But एक काम करें, इधर हाईएस्ट पावर का कोएफिशिएंट क्या है a, तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो इससे क्या आएगा ओनली एक्स स्क्वायर। तो ये लेफ्ट इक्वल टू राइट कब हो सकता है, जब एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट तो क्या होना चाहिए सेम होना चाहिए, तो इसको ए से मल्टीप्लाई और करना है, ये आपको थ्योरम पता होनी चाहिए। इसको दिस फॉर्मेट में लिख सकते हैं। तो क्वाड्रेटिक रूट अल्फा बीटा है तो then quadratic equation can be written as a x square plus b x plus c equal to a times of x minus alpha into x minus beta. इस थीम को इस क्वेश्चन में यूज करेंगे अपन। तो देखो इसके रूट मेंशन किए गए alpha beta gamma and delta. इस क्वाड्रेटिक के, सॉरी वाई क्वाड्रेटिक के चार root given alpha beta gamma delta. तो then this equation can be written as, तो x की power four plus four x cube minus के six x square plus seven x minus nine equal to क्या लिखोगे बोलो, x minus alpha x minus beta x minus gamma into x minus delta. ये लिखना है सबसे पहले। इसमें हाईएस्ट पावर का कोएफिशिएंट कितना वन, तो इधर बना गया। अब थोड़ा समझो कि एक तो लाना है वन प्लस अल्फा स्क्वायर, तो इसमें थीम क्या थी क्वेश्चन को करने की, इसमें एक बार तो आपको पुट करना, अभी समझ जाओगे लिखने के बाद, एक बार तो x को पुट करना है आयोटा और एक बार पुट करना है x को माइनस के आयोटा। तो देखो मैं एक बार रफ कॉपी में दिखाता हूं आपको, जब x को आयोटा इसमें पुट करोगे तो क्या आएगा, आयोटा माइनस अल्फा, और अगेन जब पुट करोगे माइनस आयोटा तो क्या आएगा, माइनस आयोटा माइनस अल्फा। तो बेटा क्या करना है क्या इसमें, देखो माइनस आयोटा माइनस अल्फा इसमें होगा, अगले में माइनस आयोटा माइनस बीटा, तो चार बार माइनस कॉमन लोगे तो वो प्लस हो जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा आयोटा प्लस अल्फा। तो iota minus alpha iota plus alpha, a plus b minus a minus b को मैं क्या लिख सकता हूं, या एक काम करो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो माइनस कॉमन आ गया, तो क्या जाएगा आयोटा स्क्वायर माइनस के अल्फा स्क्वायर, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, तो माइनस कॉमन लेने पे क्या आ गया one plus alpha square. Similarly जब आयोटा और माइनस आयोटा को इसमें पुट करोगे और इनको करस्पॉन्डिंग मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा alpha one plus beta square. तो करना क्या आपको, सुनो, x को एक बार आयोटा पुट करो बोथ साइड, एक बार x को आयोटा पुट करना है इस पार्ट में, तो ये अचीव होगा आपके पास टू आयोटा माइनस थ्री, करके देखना आप, और इधर ये जाएंगे चारों bracket, one minus iota minus alpha, iota minus beta, iota minus gamma, iota minus delta, और एक बार पुट करोगे this part तो ये आने वाला है माइनस टू आयोटा माइनस के थ्री, ये पुट करना अपने अकॉर्डिंग। इतना आने के बाद क्या करना है, corresponding both side multiply, this part को करना जिससे मल्टीप्लाई, तो क्या बन गया a plus b into a minus b, तो ये a square plus b square, a square minus b square, तो ये वैल्यू हो जाएगी थर्टीन। और इधर क्या होगा, इन दोनों का multiply one plus alpha square, इन दोनों का one plus beta square, one plus gamma square, one plus delta square, तो this part की वैल्यू क्या होगी थर्टीन, आंसर आपको फिल करना, तो इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। तो एक अच्छा क्वेश्चन है। उसके बाद देखो फिफ्टीन क्वेश्चन क्या है, the equality of this part is satisfied for all x belongs to minus one से तीन। ये जो इक्वलिटी गिवन है ये x जब माइनस वन से थ्री है तो इसको ऑलवेज क्या करती है, satisfy. Then possible set of real values of a. तो देखो इस क्वेश्चन को करने की थीम क्या है, थोड़ा इसको केयरफुली देखो। ये लेट एक क्वार्टिक है, जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर माइनस समथिंग। ये एक्स में क्वार्टिक है और एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट कैसा है, इसमें पॉजिटिव है, तो इसका डायग्राम क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला होगा। क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला। डायग्राम से जल्दी समझ में आएगा आपका। ये अपवर्ड पैराबोला होगा और इसमें एक इसका फैक्टर होगा ए माइनस वन, रूट बोल सकते हो, और एक रूट होगा ए स्क्वायर प्लस टू। इस थीम से करना बहुत सिंपल है इस क्वेश्चन को। दोबारा सुने, इस इनइक्विटी को आपने ग्राफिकली ड्रॉ किया, ये ए माइनस वन पे जीरो है, ये ए स्क्वायर प्लस टू पे। ए माइनस वन को फर्स्ट लिखना है, इसको सेकंड, क्योंकि ये वैल्यू हमेशा से क्या होगी, ग्रेटर होगी। इतना लिखने के बाद डायग्राम क्या होगा, पैराबोला। अब क्या बोला गया है कि this part is negative, ये वाला पोर्शन नेगेटिव है आपका। कब, जब x minus one से थ्री है। इसका मीनिंग क्या है, x की वैल्यू को जब माइनस वन से थ्री आप लेट करोगे तो इस इनइक्विटी की वैल्यू हमेशा कैसी होनी चाहिए, नेगेटिव होनी चाहिए। इसका मीनिंग माइनस वन और थ्री आपके इसके अंदर बिटवीन होंगे। तो इसका मीनिंग ये तो हुआ ना, माइनस वन से थ्री में this part की वैल्यू ऑलवेज कैसी है, नेगेटिव है। माइनस वन से थ्री में नेगेटिव होना मस्ट है, और माइनस वन और थ्री पे वैल्यू जीरो हो सकती है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका मीनिंग क्या होगा, जब माइनस वन इधर होगा और थ्री उधर होगा, तो मैं लिख सकता हूं कि a minus one की वैल्यू ऑलवेज क्या होगी, माइनस वन से लेस और इक्वल। माइनस वन को इधर ले सकते हैं, क्योंकि माइनस वन को इधर लोगे तो माइनस वन पे इसकी वैल्यू जीरो आती है, हो सकती है ना, क्योंकि इधर ओपन ब्रैकेट है। इधर अगर क्लोज ब्रैकेट होता तो फिर इस पे ओपन नहीं लगाना, क्योंकि फिर माइनस वन पे भी नेगेटिव लाना है। समझे मेरी बात? तो इससे तो आ गया a less than equal to zero and three इधर है, तो इसका मीनिंग क्या लिखोगे, a square plus two greater than equal to three, तो this is a square greater than equal to one. तो स्क्वायर रूट लेने पे क्या आ गया, mod a greater than one. और अपन को पता है mod a greater than one का मीनिंग शॉर्टकट से a less than minus one union a greater than equal to one. तो जब आप सेकेंड इक्वेशन और फर्स्ट का जब कॉमन अचीव करोगे तो जीरो से लेस, तो क्या आंसर आएगा, a less than equal to minus one. तो then इसका आपको थर्ड ऑप्शन फिल करना है। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर 16 में क्या करना है अपन को, the value of b for which the equation this part has coincide roots then b is. तो देखो क्या थीम है, पहले इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। तो देखो वन अपॉन बेस सेम लेके अपन पहले लॉग को हटाने की ट्राई करते हैं, तो उसको लिख सकते हैं वन अपॉन फाइव का स्क्वायर, तो टू से टू कैंसिल, तो वन अपॉन फाइव का मीनिंग है फाइव की पावर माइनस वन, तो माइनस को अपन मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो क्या आ गया, माइनस के log this part equal to minus के लॉग, इसका बेस ही फाइव है, this part, minus से माइनस कैंसिल, लॉग से लॉग कैंसिल, तो क्या आ गया this part, मतलब b x plus Twenty eight equal to twelve minus four x minus, सबको लेफ्ट में ट्रांसफर करो तो ये आ गया x square plus b plus four into x plus sixteen equal to zero. अब देखो ये x में क्वाड्रेटिक है, क्वेश्चन में बोला गया कि this equation has coincide roots, तो सिंपल सा फंडा है, x में क्वाड्रेटिक है तो उसके दो रूट डिफरेंट हो सकते हैं और इक्वल। जब ऑलरेडी बोल दिया कि कोइंसाइड का मतलब सेम होंगे रूट्स, तो आपको इसका डी जीरो करना है। जैसे ही आप इसका डी जीरो करोगे तो आ जाएगा b equal to four and minus twelve. Option में दोनों गिवन है, ओनली फोर भी गिवन है, ओनली माइनस ट्वेल्व भी गिवन है और बहुत गिवन है। तो इसमें मेन पार्ट एक और क्या है, देखो ये लॉग के अंदर वाला पार्ट कभी नेगेटिव हो सकता है क्या? नो, क्योंकि आप ये इसको ऐसे समझ सकते हो, जब आप b को फोर पुट करोगे इस इक्वेशन में, if b equal to four, तो b को फोर लेने पे ये x में क्या बनेगी, क्वाड्रेटिक, और वो क्वाड्रेटिक बनेगी x square plus eight x plus sixteen equal to zero. तो सॉल्व करने पे x equal to क्या आ जाएगा, माइनस फोर, और x equal to minus four पे ये वैल्यू पॉजिटिव आती है, सीधी सीधी बात ये है इसको, ठीक है ना। तो ऐसे समझ सकते हैं इसको अपन कि twelve minus four x minus x square positive, तो इसको सोल्व करो इनइक्वलिटी को, तो ये आ गया x square plus four x minus twelve negative. तो उसको सोल्व करने पे x की वैल्यू अचीव होगी बेटा x belongs to minus six से टू, तो यस सर ये माइनस फोर इसके बिटवीन है, इसलिए b equal to four तो इसका करेक्ट ऑप्शन है। बट जब एक b को आप माइनस ट्वेल्व लोगे, क्या लोगे, b को माइनस ट्वेल्व, तो b को माइनस ट्वेल्व पुट करने पे x की जो वैल्यू अचीव होगी वो this interval में लाई नहीं करेगी, तो b को ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व नहीं लेना अपन को, तो इसका ओनली सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। देखो सेवेंटी टू क्या है, if a belongs to minus one seven, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये देख सकते हो a belongs to minus one seven यूं लिखा गया है क्योंकि रूट के अंदर वाला पार्ट क्या होना चाहिए, पॉजिटिव, बोल दिए क्वेश्चन है। Then roots of the quadratic equation this part are real, imaginary, both are equal, no, तीन ही ऑप्शन हो सकते हैं, चौथा ऑप्शन तो क्या लोगे जबरदस्ती, ठीक है। तो इसकी रूट्स का नेचर चेक करना है, तो आप फर्स्ट ऑफ ऑल लिखोगे इसका डी, डी का मीनिंग बी स्क्वायर, बी का meaning a square minus four a minus one root of one minus, अब देखो केयरफुली समझो, ए आपका माइनस वन सेवन है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखो एक काम करो, इसमें से माइनस कॉमन लो आप, तो क्या गए ए स्क्वायर प्लस फोर। आप ट्राई करो डी को या तो ऑलवेज पॉजिटिव लाने की ऑलवेज नेगेटिव, तो थोड़ा थीम देखना ढंग से, ए स्क्वायर ऑलवेज पॉजिटिव, जब ए की वैल्यू वन से लेस है तो वन माइनस वन से less, this is always positive और रूट is also positive, तो इसका डी ऑलवेज कैसा होगा, पॉजिटिव। अब माइंड में क्वेश्चन आता है कि सर इक्वल हो सकता है कि जीरो, देखो ये भी पॉजिटिव है और दिस पार्ट भी पॉजिटिव है, तो दो पॉजिटिव का सम जीरो कब आ सकता है, जब बोथ आर जीरो साइमल्टेनियसली। तो ये तो ए जीरो पे जीरो होगा और ये ए वन पे जीरो होगा। इसका मीनिंग एक ही कॉमन वैल्यू पे both terms are not zero simultaneously, तो ये ओनली क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो। तो देन इसके बोथ रूट्स आर रियल, तो इसके दोनों रूट क्या होंगे, रियल होंगे। तो आपको इसका फर्स्ट ऑप्शन टिक करना है। बोथ इक्वल नहीं, गलत, इमेजनरी ये भी रॉन्ग होगा, तो केवल रियल आंसर अपन को इसका टिक करना है। अब रियल बोला गया है तो इसमें ऑलरेडी मेंशन है कि रियल, रियल रूट्स हैं इसके, तो अनइक्वली होंगे, ठीक है, क्योंकि इक्वल वाला ऑप्शन तो ऑलरेडी मेंशन है ना, तो अपन को फर्स्ट ऑप्शन इसका फिल करना है। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर 18 में क्या करना है, the total number of integral values of n for which the equation n x square plus n plus 1 into x plus n plus 2 equal to 0 has all rational roots. First of all तो मेंशन है कि n आपका क्या है, इंटीजर है, और दिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन हैज या this equation has rational roots. तो देखो इसमें थोड़ा सा सोचने वाला पार्ट ये है, ये जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है इसको अगर आप जीरो लेट करते हो, क्योंकि क्वेश्चन में ऐसा कहीं मेंशन नहीं किया गया कि ये क्वाड्रेटिक होना मस्ट है, अगर n आपका जीरो होगा तो n को जीरो लेने पे क्या आ गया, zero, x plus two equal to zero, तो इसका सोल्यूशन आ गया x equal to minus two, तो this is also rational number. तो n को जीरो लेने पे it's become a linear equation और उसका जो सॉल्यूशन है वो कैसा है, रेशनल। तो अपन को n को जीरो भी आंसर में लेट करना, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ध्यान रखें, क्योंकि क्वेश्चन में मेंशन नहीं किया गया है कि this is a quadratic equation, ये एक इक्वेशन है तो उसको क्वाड्रेटिक में दिख रही है, बट आप n को जीरो ले सकते हो, ठीक है। आफ्टर that आप क्या करना है, अब n अगर जीरो नहीं है, मतलब सारी बात हो जाएंगी इसमें, तो किसी भी क्वाड्रेटिक के कोफिशिएंट अगर रेशनल नंबर है, क्योंकि n आपका इंटीजर है तो इसके कोफिशिएंट कैसे नंबर है, रेशनल, तो देन रेशनल रूट्स कब हो सकते हैं, when d is a perfect square, जब उसका d क्या होगा बोलो, परफेक्ट स्क्वायर। तो क्या करें, इसका d क्या होगा, b square minus four a c, तो इसको लिख सकते हैं n प्लस वन का whole square minus four n n plus two. इतना लिखने के बाद ये आ गया d equal to n square plus one plus two n minus four n square minus eight n. तो ultimately then we will get minus के थ्री एन स्क्वायर माइनस के सिक्स एन प्लस वन। अब देखो उसको बेटर ऑप्शन क्या करने का, this part is become a perfect square, this part is become a perfect square. इसको परफेक्ट स्क्वायर लेके आना तो आप एक काम कर सकते हो, पहले हाँ फर्स्ट ऑफ ऑल ध्यान रखें ये परफेक्ट स्क्वायर है बट इसके रूट रेशनल है तो डी का पॉजिटिव होना मस्ट है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल कंडीशन लगा दो d greater than equal to zero, तो d greater than zero करने पे क्या गए, माइनस से मल्टीप्लाई भी कर दो साथ के साथ, तो three n square plus six n minus one is less than equal to zero. इसको बनाओ परफेक्ट स्क्वायर क्योंकि इसके फैक्टर करने हैं अपन को, तो ये आ गया n square plus two n minus one by three less than equal to zero. तो इसको लिख सकते हैं अपन एन प्लस वन का whole square minus four by three, तो इधर चला के फोर बाई थ्री आ गया। तो इससे लिख सकते हैं एन प्लस वन का mod is less than equal to two by root three. तो जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो देन वी विल गेट, तो इसको सिंप्लीफाई करने पे आ गए, ये शॉर्टकट याद रखे कि mod x less than a तो x belongs to minus a से, तो then we will get n plus one is lies between minus two by root three से प्लस के टू बाई रूट थ्री। तो अल्टीमेटली इसे आ गया n lies between minus one plus two by root three से minus one minus two by root three. तो n की क्या चाहिए आपको इंटीजर वैल्यू, तो देखो उसको ऐसे करो टू अपॉन रूट थ्री की वैल्यू क्या होगी वन पॉइंट समथिंग, तो ये आ जाएगा माइनस के टू पॉइंट समथिंग समथिंग, और ये minus one plus one point something तो जीरो पॉइंट समथिंग समथिंग जो कुछ भी है। तो इसके बिटवीन इंटीजर कौन होंगे, एक माइनस टू होगा, एक माइनस वन और एक जीरो। तो इससे n की तीन वैल्यू अचीव होंगी, minus two minus one and zero. तो जब आप n को minus two minus one zero लोगे तो d आपका क्या होगा, पॉजिटिव होगा फर्स्ट ऑफ ऑल। और अब आप क्या करो, n को एक बार माइनस टू पुट करो, एक बार माइनस वन, जीरो ऑलरेडी अपन चेक कर चुके हैं। तो जब आप इस d में n को माइनस टू पुट करोगे तो देखो क्या आ गया, माइनस टू का स्क्वायर फोर माइनस ट्वेल्व, ये आ गया। n को जब आपने पुट किया बेटा माइनस के टू, तो माइनस टू का square four into minus three minus twelve plus twelve और प्लस वन, तो कट पिट के डी वन आ गया, इसका मतलब परफेक्ट स्क्वायर है। सिमिलरली जब n को माइनस वन लोगे बेटा तो माइनस वन पे क्या होगा, minus three plus six plus one, तो six one seven minus three again four. तो n की ये थ्री वैल्यू लेट करने पे इस क्वाड्रेटिक के रूट्स आपके रेशनल होंगे, तो अपन को इसका number of integral value ji three, तो उसका सेकंड ऑप्शन अपन को फिल करना है। ठीक है, चले।
उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर 90 क्या है, if alpha and beta are, if alpha and beta are roots of the quadratic equation ax square plus bx plus c0, alpha beta इस क्वाड्रेटिक के रूट बोले गए आपसे, then the equation this part has roots. तो देखो उसको कैसे करना है, क्वेश्चन को थोड़ा समझने की ट्राई करें, सिमेट्रिसिटी से करना है। अल्फा इसका रूट है तो अल्फा इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई, तो अपन लिख सकते हैं a alpha square plus b alpha plus c equal to zero, let equation first. उसके बाद देखो इसका रूट बताना है कि इसके रूट्स क्या होंगे in terms of alpha and beta, तो इसको अपन को सॉल्व करना है सिमेट्रिक रूट्स की हेल्प से। तो एक थोड़ा समझे, इसको मैंने क्या किया, फर्स्ट ऑफ ऑल इसको x माइनस वन के स्क्वायर से डिवाइड कर दो, तो ये आ जाएगा बेटा a x square upon one minus x plus, सीधा इसको वन माइनस एक्स लिख सकते हैं ताकि माइनस माइनस क्या बन जाएगा plus b x upon one minus x plus c equal to zero, ये होल स्क्वायर होगा। तो उसको केयरफुली देखो, इसको लिख सकते हैं a into x upon one minus x का whole square plus b into x upon one minus x plus c equal to zero. तो इसका मीनिंग ये तो हुआ, x की आपको अल्फा और बीटा की टर्म में ऐसी वैल्यू पुट करनी है कि then we will get this result, क्योंकि अपन को पता है कि अल्फा इसका रूट है तो अल्फा इसको सेटिस्फाई करेगा, तो ये रिलेशन अपन को गिवन है। तो इसका इनडायरेक्ट मीनिंग ऐसे समझो कि इसमें x की वैल्यू ऐसी पुट करो in terms of alpha, then we will get this expression. तो इसका मीनिंग वो इसका क्या होगा रूट। तो उसको ऐसे करते हैं कि फर्स्ट एंड सेकंड इक्वेशन को आप करो कंपेयर। कंपेयर करने का मीनिंग क्या है कि दिस पार्ट की वैल्यू को क्या लाना है अल्फा, तो उसको अल्फा लेट करो आप, तो x upon one minus x equal to alpha, cross multiply करो तो x इक्वल टू आ गया alpha minus alpha x, x common लोगे तो क्या आ गया one plus alpha equal to alpha, तो देन x की वैल्यू फाइंड आउट होगी alpha upon one plus alpha. Similarly जब आप x को बीटा लोगे तो उसी के according beta upon beta plus, तो देन इसका अपन को थर्ड ऑप्शन टिक करना है बेटा। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का है, for all real values of x for which this inequality then alpha lies in which interval. ये जो इनइक्विटी है ये x की ऑल वैल्यू को क्या करती है satisfy, then alpha lies in which interval, तो अल्फा किस इंटरवल में हो सकता है। तो देखो उसमें क्या करना है, alpha then alpha can lies, देखो कैसे करना है, दोबारा देखो, if for all real values of x for with this part then alpha lies in which interval. आप इसमें can word लगा दो ज्यादा बेटर है, alpha can lies in which interval. तो देखो कैसे करना है इस क्वेश्चन को, थोड़ा समझे इसको। ये x में इनइक्विटी है। फर्स्ट ऑफ ऑल देखो इसको, ये इसका डिनोमिनेटर है, ये x में क्वाड्रेटिक है। जब आप इस x में क्वाड्रेटिक का d चेक करोगे तो उसका d क्या होगा, b स्क्वायर, मतलब 32 का square into sine square alpha minus four, a is 64 and b is 30 29। तो देखो ये तो क्या है 32 इंटू 32, और ये क्या है, इसमें से 32 सेपरेट करो तो 32 8 29। तो बच्चों ये वैल्यू आपकी 32 इंटू 32 से ग्रेटर है। तो first of all sine square alpha की वैल्यू क्या होगी, 1 से लेस। तो this part minus this part, इसका d ऑलवेज कैसा होगा, नेगेटिव। और अगर इसका d नेगेटिव है, इसका meaning this quadratic expression is always positive. पहले इस इनइक्विटी को थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। दिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन अगर आपका ऑलवेज पॉजिटिव है तो आप इसको क्या कर सकते हो, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, तो उसका लॉजिक ये था कि this part is always positive. तो मल्टीप्लाई करने पे आ गए 128 x square plus 32 less than 64 x square minus के 32 x sine alpha plus 29। सबको लेफ्ट में ट्रांसफर करो तो 128 में 64 माइनस करने पे क्या होगा, 64 x square plus 32 sine alpha into x plus 3 greater than 0। अब देखो this inequity true for all x belongs to real number. तो थोड़ा समझें, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट पॉजिटिव है तो इसका डायग्राम क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला। तो अपन ऐसे समझ सकते हैं अपवर्ड पैराबोला की वैल्यू एक्स की ऑल वैल्यू के लिए पॉजिटिव है। इसका मीनिंग होगा कि this upward parabola is this condition, ये पैराबोला इस कंडीशन को क्या करना चाहिए, फॉलो। सॉरी जीरो नहीं, इक्वल टू नहीं मानना है, टच नहीं करेंगे तो ओनली ये दिस पार्ट अपवर्ड पैराबोला होगा बट ये अबव दी एक्स एक्सिस। तो इस क्वाड्रेटिक का डायग्राम क्या अबव दी एक्स एक्सिस, तो इसकी कंडीशन क्या होगी, डी लेस देन जीरो, तो उसका डी नेगेटिव कर देते हैं। डी का मीनिंग बी स्क्वायर, तो क्या होगा 32 का स्क्वायर मतलब 32 into 32 into Sine square alpha minus four a into c less than zero. तो देखो 32 से ये 2 टाइम्स कैंसिल, 2 और 4 8, 8 से ये 4 टाइम कैंसिल, तो अल्टीमेटली क्या आ गया 4 sine square alpha minus three less than zero. 3 को राइट में शिफ्ट करके 4 से डिवाइड करो तो then we will get sine square alpha less than three by four. तो स्क्वायर रूट लेने पे क्या जाएगा, साइन अल्फा का mod less than root three by two. अब अपन क्या करते हैं, साइन अल्फा के मोड का डायग्राम ड्रॉ करते हैं, साइन अल्फा का डायग्राम, नो प्रॉब्लम। सीधे साइन अल्फा का मोड, तो मोड साइन का डायग्राम ऐसे ड्रॉ करोगे आप रफली, क्योंकि जो ऑप्शंस गिवन है उसी इंटरवल की बात करो, सारे ऑप्शन 0 से पाई में है। तो देखो 0 पाई 2 पाई और 3 पाई। साइन अल्फा की वैल्यू 0 से ग्रेटर और रूट थ्री बाई टू से लेस, ये रूट थ्री बाई टू की लाइन है आपकी। तो then इसकी वैल्यू तो या तो ये आंसर होगा आपका, या फिर this case answer होगा, या फिर this case, या अप टू सो ऑन। तो देखो मैं लिख सकता हूं ये रूट थ्री बाई टू की लाइन है आपकी, तो साइन में value root three by two कब आती है, पाई बाई थ्री पे। तो या तो आंसर टिक करोगे 0 से पाई बाई थ्री, तो 0 से पाई बाई थ्री तो ऑप्शन है ही नहीं इसमें, अल्फा 0 से पाई बाई थ्री में हो सकता है, alpha lies can in interval, तो 0 से पाई बाई थ्री, तो ये गलत। अगला ऑप्शन ये वैल्यू क्या होगी, two pi by three, one twenty से pi plus pi by three four pi by three, तो एक आंसर हो सकता है टू पाई बाई थ्री से फोर पाई बाई थ्री, इसका सेकंड ऑप्शन मैच करेगा। नेक्स्ट ऑप्शन जो होगा वो क्या होगा, this part. अगला ऑप्शन इसने दे रखा है फोर पाई बाई थ्री से पाई बाई थ्री, तो फोर पाई बाई थ्री से पाई बाई थ्री, तो ये ऑप्शन है ये वाला जिसको लेट नहीं करना है, तो इसका ओनली आपको सेकंड ऑप्शन टिक करना है, ठीक है। चलो it's a good question. Let us suppose the equation this part has four real and distinct roots. इस मॉडुलस इक्वेशन के आपके टोटल 4 रूट्स हैं और कैसे हैं, डिस्टिंक्ट है, real distinct roots. Then number of possible integral values of a is 1, a belongs to 1 से 2, a belongs to 2 से 3 और फोर्थ ऑप्शन। तो देखते हैं कैसे करना है। A की वैल्यू चाहिए, तो देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन समझे, ये गिवन है आपको x minus four का mod minus a, this part equal to a square minus two. तो देखो फर्स्ट ऑफ ऑल तो क्या करना है, मोड की वैल्यू ऑलवेज कैसी होनी चाहिए, पॉजिटिव। तो मोड की वैल्यू पॉजिटिव होने का मीनिंग क्या होगा, इसका राइट पार्ट भी कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो लिखोगे आप a square minus two a is greater than zero, तो क्या होगा, a common a minus two greater than equal to zero, तो आ गया ये जीरो पे जीरो होगा, ये टू पे प्लस माइनस प्लस, तो या तो ए की वैल्यू जीरो जीरो से लेस या टू और टू से ग्रेटर, ये कंडीशन याद रखें। अब आगे क्या करना है, इसको थोड़ा सोल्व करते हैं। जब आपने मेंशन कर दिया कि this part is always positive, तो अपन को पता है कि mod x equal to a, तो x equal to plus minus a, तो इस बड़े वाले मोड को हटाओगे तो क्या आ गया, x माइनस फोर का mod minus a equal to plus minus a square minus two a. एक बार बात करते हैं अपन टेकिंग प्लस की। जब आप टेकिंग प्लस लोगे तो क्या अचीव करोगे, x माइनस फोर का mod equal to taking plus पे ए स्क्वायर माइनस ए आ गया, और जब टेकिंग माइनस लोगे तो then we will get taking minus पे क्या होगा, x माइनस फोर का mod equal to three a, क्योंकि ये two a minus a square और एक इधर आ गया तो ये आ गया थ्री ए स्क्वायर माइनस। अब देखो इसमें कंडीशंस क्या लगाएंगे, this mod equal to this part, तो अपन को पता है कि mod x equal to something given है, तो x equal to plus minus two answer achieve होते हैं। तो आपको टोटल क्या चाहिए, फोर डिस्टिंक्ट सॉल्यूशन। तो इसका मीनिंग this mod के टू सॉल्यूशन एग्जिस्ट करने चाहिए और this mod के भी टू सॉल्यूशन। तो क्या लिखोगे आप, इस मोड के दो सॉल्यूशन। तो एक बात को समझो कि कहीं लिखा हो कि मॉड x इक्वल टू फोर, तो x इक्वल टू क्या आंसर आएगा, प्लस माइनस फोर। बट अगर ये जीरो मानोगे तो mod x equal to zero, तो x equal to single answer. और तो क्या लिखना है, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मोड की वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए, तो लिखोगे आप ए स्क्वायर माइनस ए आपका पॉजिटिव होगा, और जीरो भी नहीं लेना है क्योंकि जीरो लेने का मतलब सिंगल सॉल्यूशन होगा। तो x माइनस फोर के मोड के दो सॉल्यूशन हो सकते हैं मैक्सिमम, तो वो कब हो सकते हैं, जब राइट पार्ट की वैल्यू क्या होगी, जीरो से ग्रेटर, not zero. तो a square minus a greater than zero, तो इससे कंडीशन क्या होगी, a common a minus one greater than zero. तो दो केस होंगे, माइनस इन्फिनिटी से जीरो यूनियन वन से इन्फिनिटी, इसका सॉल्यूशन तो है, सबका कॉमन लेना अपन को। और इसके लिए भी सिमिलरली लिखोगे three a minus a square is greater than zero, तो ये आ गया a common a minus three less than zero, तो इससे अचीव करोगे ए बिलोंग्स टू जीरो से थ्री। तो जब आप इक्वेशन फर्स्ट, थर्ड और सेकंड का जब क्या लोगे इंटरसेक्शन, तो देखो ए की वैल्यू जीरो से थ्री, तो ये केस तो वैसे ही हट गया, जीरो से थ्री लेना है तो वन से थ्री आ गया, और वन से थ्री के बाद टू से ग्रेटर, तो इसके अकॉर्डिंग तो बच्चे टिक करते हैं इसका आंसर ए बिलोंग्स टू टू से थ्री और टू पे लगाते हैं क्लोज ब्रैकेट। तो फटाफट से बच्चे टिक कर देते हैं इसका first option, number of possible integral values of a is one, क्योंकि फर्स्ट ऑप्शन सेकंड ऑप्शन गलत है, ए टू से थ्री में बिलोंग करता है तो ये भी गलत कर देंगे क्योंकि ए आपका कितना है क्लोज ब्रैकेट टू से थ्री, फोर्थ ऑप्शन तो वैसे ही गलत है। बट एक बात और भी ध्यान रखें, जब आपने ये तो मेंशन कर दिया कि this part is positive, this part is positive, तो इसके भी टू सॉल्यूशन होंगे, इसके भी क्या होंगे टू सॉल्यूशन। बट अगर बाई चांस ये वैल्यू अगर इसकी क्या बन जाती है इक्विवेलेंट, तो दोनों के सॉल्यूशन क्या हो जाएंगे सेम। हमको क्या चाहिए चार डिस्टिंक्ट सॉल्यूशन, तो ये लिखोगे कि a square minus a is not equal to three a minus a square, तो एक ए स्क्वायर तो कैंसिल आउट हो गया, सॉरी इधर ले आओ सॉरी, तो आ गया two a square minus four a equal to zero, तो इससे अचीव करोगे ए जीरो और ए इक्वल टू टू, तो ए को टू भी आंसर में इंक्लूड नहीं करना है, तो उस पर लगाओगे ओपन ब्रैकेट, तो फिर इसका करेक्ट ऑप्शन टिक करोगे टू से थ्री, तो उसका थर्ड ऑप्शन अपन को टिक करना है। ठीक है, तो एक अच्छा क्वेश्चन है। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या है, if alpha and beta are roots of the this equation, alpha beta इस क्वाड्रेटिक के रूट है and alpha square plus beta square and alpha beta upon two are roots of the this equation. Two quadratic equation given है, फर्स्ट क्वाड्रेटिक के रूट मेंशन है आपको और सेकंड क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट मेंशन है। तो देखो कैसे करना है क्वेश्चन को। इसके रूट अगर अल्फा बीटा है तो अपन लिख सकते हैं sum of root is five and product root is sixteen. बहुत सिंपल क्वेश्चन है। और सेकंड क्वाड्रेटिक रूट है this and this, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो एक काम करो ना, इसको तो लेट कर दो a equal to alpha square beta square, तो अल्फा स्क्वायर बाई बीटा स्क्वायर को अपन क्या ले सकते हैं, सीधी वैल्यू फाइंड कर दो, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta, तो ए कितना आ गया, alpha plus beta five twenty five minus के बत्तीस, तो ए आ जाएगा माइनस के सेवन। ठीक है, similarly alpha beta by two, इसको बी लेट करो तो बी कितना आ गया, alpha beta six by two is eight. तो इसका मीनिंग ये हुआ कि इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट क्या है एट और माइनस सेवन, तो सम ऑफ रूट तो क्या आ गया a plus b equal to minus b तो minus p equal to one, तो then p equal to तो क्या आ गया माइनस के one. Similarly product of root क्या लिखोगे, ए बी का मल्टीप्लाई is Q, A B का मल्टीप्लाई क्या होगा माइनस के फिफ्टी सिक्स, आठ इंटू सात, तो क्यू आ जाएगा माइनस के फिफ्टी सिक्स। तो then इसका आपको अगेन थर्ड ऑप्शन फिल करना है, ठीक है। चले उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर 23 में क्या करना अपन को। If a root of equation this part lies in 0 से pi by two, if a root of इस इक्वेशन का रूट 0 से पाई बाई टू में लाई करता है, ए रूट बोला गया मतलब एक रूट होना तो मस्ट है। Then minimum positive integral value of n is, तो बताओ एन की मिनिमम पॉजिटिव वैल्यू क्या हो सकती है। तो देखो कैसे करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैंने एक काम किया इसमें, आप साइन एक्स को लेट करो टी, तो जब साइन एक्स को टी लेट करोगे तो ये आ गया, इसको एक फंक्शन लेट कर लेते हैं साथ के साथ, तो देन वी विल गेट, ये फंक्शन बन गया एफ ऑफ टी। तो f of t equal to n square t square minus के two of t minus के two of n plus one. तो ये एफ ऑफ टी अपन ने लेट किया। अब देखो this part has at least one solution, इसको क्वेश्चन ये भी दे सकता है कि this equation has at least one solution in 0 से पाई बाई टू। तो देखो कैसे करना चाहिए, इसमें टी स्क्वायर का कोएफिशिएंट आपका पॉजिटिव है, तो इस क्वाड्रेटिक का डायग्राम क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला। और इसमें मेन पार्ट यह है, क्या है, इसमें जो टी को जीरो लोगे तो एफ ऑफ जीरो की वैल्यू क्या होगी, zero zero minus of two n plus one. जब क्वेश्चन में ऑलरेडी मेंशन है कि एन इज पॉजिटिव तो एफ ऑफ जीरो की वैल्यू नेगेटिव है, तो ये तो समझ में आता है कि इस क्वाड्रेटिक का डायग्राम क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला, बट इसको पास कैसे कराएं, तो जीरो पे वैल्यू नेगेटिव है तो इसका मीनिंग डायग्राम हंड्रेड परसेंट इस टाइप से पास होगा। इसका डायग्राम हंड्रेड परसेंट क्या होगा, अपवर्ड भी होगा और वो एक्स एक्सिस को क्या करेगा, इंटरसेक्ट। तो इसका डी हंड्रेड परसेंट कैसा होगा, पॉजिटिव। तो आपको उसके डी को पॉजिटिव चेक करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ध्यान रखें। अब उसके बाद देखो ये समझ में आ गया। अब इसका मीनिंग क्या है, ये टी की टी के लिए डायग्राम है। जब क्वेश्चन में मेंशन है कि x अगर जीरो से पाई बाई टू है तो sin x की वैल्यू जीरो से पाई बाई टू में क्या होगी, जीरो से वन, क्योंकि जीरो और वन पे क्लोज ब्रैकेट, तो t क्या होगा, जीरो से वन। मतलब दिस क्वाड्रेटिक, ये जो t में क्वाड्रेटिक है इसका at least one root lies in zero से वन, t की एक वैल्यू जीरो से वन के बिटवीन आना मस्ट है। तो क्या करोगे, जीरो पे तो ऑलवेज नेगेटिव है तो जीरो तो टी हो नहीं सकता जीरो, तो क्या हो सकता है, या तो टी इधर होगा, टी को वन इधर लोगे तो एक रूट क्या होगा जीरो से वन, सेकंड रूट इधर उससे कोई इफेक्ट नहीं होगा अपने, और या फिर सेकंड रूट आपका, ये रूट आपका जीरो भी हो सकता है, सॉरी वन भी हो सकता है। दोबारा सुनो, ये जो टी में क्वाड्रेटिक है इसके टू रूट हो सकते हैं, और 100% है कि इसका d positive है तो बहुत रूट्स आर एग्जिस्ट, इसके दोनों रूट एग्जिस्ट करेंगे जिसमें एक रूट पॉजिटिव होगा और सेकंड रूट इसका क्या होगा, नेगेटिव। बट अपन को कंडीशन है कि one root is lies between 0 to 1 always. तो क्या करोगे, मतलब इसका जो डायग्राम ड्रॉ करोगे उसको 0 से 1 के बिटवीन पास कराना मस्ट है। तो क्या लिख सकते हैं, इस एफ ऑफ टी में x को 1 लेने पे जो एफ ऑफ 1 की वैल्यू है वो क्या होगी, पॉजिटिव होना मस्ट है। क्या होगी, पॉजिटिव। और साथ ही साथ वो रूट आपका 1 भी हो सकता है क्योंकि पाई बाई टू को इंक्लूड किया गया है तो टी की वैल्यू 1 भी हो सकती है। तो फिर डायग्राम आपका ऐसे भी ड्रॉ हो सकता है। तो एफ ऑफ 1 की वैल्यू 0 भी हो सकती है और एफ ऑफ 1 की वैल्यू पॉजिटिव भी हो सकती है। तो f of 1 greater than equal to 0 करना है। तो चलो इसमें 1 पुट कर देते हैं। तो then this is n square minus two minus two n minus one is greater than equal to 0। तो then we will get n square minus two n minus three greater than equal to 0। तो इसके फैक्टर क्या होंगे, n minus three into n plus one greater than equal to 0। तो देखो n square plus n minus three, yes sir, n plus one तो कैसा होगा, ऑलवेज पॉजिटिव, क्योंकि एन आपका पॉजिटिव है, तो ये तो जीरो में चला गया। तो अल्टीमेटली क्या आंसर आ गया, n greater than equal to 3। तो एन की वैल्यू क्या होगी, 3 और 3 से ग्रेटर। तो आपसे पूछा क्या है, minimum positive integral value of n, तो आपको 3 आंसर टिक करना है। अगर आपने इस पे इक्वल टू नहीं लगाया तो स्टूडेंट इसका फोर्थ ऑप्शन फिल कर देते, ठीक है ना। चलो उसके बाद देखो question number 24, if fx and gx are two polynomials such that fx और gx आपके पास टू पॉलिनोमियल है और कंडीशन मेंशन की गई है आपको px equal to f of x cube plus x gx cube is divisible by this part, then p of 1 is। तो थोड़ा समझे, ये जो px आपका पॉलिनोमियल है इसमें थोड़ा अपन को रिमाइंडर थ्योरम को यूज करना है। ये जो px आपका पॉलिनोमियल है, पहली बात तो एक बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट इसको याद रखें कि any polynomial px is divided by any expression x minus a। किसी भी पॉलिनोमियल को अगर आप किसी एक्सप्रेशन से क्या करते हो डिवाइड, तो then उस केस में रिमाइंडर की वैल्यू क्या होगी, तो सिंपलेस्ट क्या करना है, जिससे आपने डिवाइड किया गया उसको जीरो करो, तो then we will get value of x, और x को डायरेक्ट इसमें पुट कर दो तो क्या आ गया p of a। तो p of a ही इसका क्या होगा, ऑलवेज रिमाइंडर। ये रिमाइंडर थ्योरम आप याद रखें। अब देखो अपने क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि आप px को को डिवाइड करते हो किससे, x square plus x plus one से। तो ऑलरेडी मेंशन कर दिया है कि this part is divisible by this part. तो ये भी एक थ्योरम है, फैक्टर थ्योरम, कि किसी भी पॉलिनोमियल को आपने x minus ए से डिवाइड किया और उसका रिमाइंडर अगर जीरो आता है तो हंड्रेड परसेंट x minus ए इसका क्या होगा, फैक्टर होगा। तो p of a अगर रिमाइंडर की वैल्यू जीरो आती है तो ये इसका क्या होगा, फैक्टर होगा। तो क्वेश्चन ने क्या मेंशन किया गया है कि this part px is divisible by this part, तो px अगर इससे डिविजिबल है तो इसके जो रिमाइंडर होंगे उनको जीरो करना आपको। तो देखो पहले तो रिमाइंडर लाने के लिए क्या करोगे, इसको जीरो करोगे, जिससे डिवाइड किया गया इसको क्या करना है, जीरो। तो अब ये थोड़ा दिखना चाहिए इसके रूट क्या होंगे, इमेजिनरी, और वो रूट क्या होते हैं इसके, ओमेगा एंड ओमेगा स्क्वायर। इसका मीनिंग जब x को ओमेगा पुट करोगे तो p of omega भी जीरो होगा क्योंकि ये इससे डिविजिबल है, और बेटा p of omega square भी क्या होगा बोलो, जीरो। अब अपन क्वेश्चन को करते हैं। तो जो अपना px polynomial है इसमें एक बार x को ओमेगा पुट करेंगे, एक बार ओमेगा स्क्वायर, तो क्या जाएगा, लेफ्ट साइड में जब x को ओमेगा लोगे तो p of omega zero equal to omega cube की वैल्यू क्या होती है वन, तो ये आ गया f of one plus omega g of one equal to zero. जब ओमेगा स्क्वायर लोगे तो p of omega square again zero, और ओमेगा क्यूब, ओमेगा स्क्वायर का क्यूब ओमेगा सिक्स, और ओमेगा सिक्स की वैल्यू क्या होती है वन, तो ये भी क्या आ गया again f of one plus omega square g of one, ठीक है, जीरो तो ऑलरेडी लगा दिया आपने। अब एक काम करो ना, फर्स्ट में से सेकंड को माइनस कर दो तो एफ ऑफ वन कैंसिल, जब आप माइनस करोगे तो क्या आ गया जी वन कॉमन, और ये आ गया omega minus omega square equal to zero. तो उसके दो बात हो सकती है, या तो जी ऑफ वन जीरो होगा और ओमेगा इक्वल टू, तो बेटा omega equal to omega square ये तो गलत है क्योंकि इसके दोनों रूट आपके डिस्टिंक्ट होंगे, ओमेगा की वैल्यू डिफरेंट लेते हैं, ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू डिफरेंट लेते हैं। तो क्या आ गया जी ऑफ वन जीरो, और जब इसमें किसी एक में जी ऑफ वन को जीरो पुट करोगे तो एफ ऑफ वन भी क्या आ गया zero, f of one zero g of one zero. तो अब देखो क्या करना है, आपको बताना है पी ऑफ वन, तो एक्स को वन पुट करने पे क्या आएगा f of one plus g of one, और दोनों की वैल्यू जीरो है तो पी ऑफ वन की वैल्यू भी क्या होगी बोलो जीरो। तो then इसका आपको फर्स्ट ऑप्शन फिल करना है, ठीक है, ठीक ठाक सा क्वेश्चन था। उसके बाद सेक्शन ए का लास्ट क्वेश्चन देखो twenty fifth is the number of imaginary roots of the equation this part is. ये जो आपको y quadratic equation given है, ये देखो x linear है, इसको चार टाइम मल्टीप्लाई किया गया फोर टाइम, तो ये क्या है y quadratic. इसके कितने रूट्स क्या होंगे इमेजिनरी। तो देखो क्या थीम है इसको करने की, थोड़ा सा ढंग से देखें। इसमें जो मेन पार्ट है वो ये है, जब आप इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे और इसको इससे क्या करोगे मल्टीप्लाई, तो इनमें जो वेरिएबल वाला पार्ट है एक्स का वो दोनों में कॉमन होगा, तो उसको अपन टी लेट करके सिंप्लीफाई कर सकते हैं। ध्यान रखिए जब भी वाई क्वाड्रेटिक गिवन हो और फैक्टराइजेशन में गिवन हो तो आप टू टू के पेयर में ट्राई करो कि किन दो में जो वेरिएबल पार्ट है उसको सेम ला सकते हैं। तो जब आपने फर्स्ट को थर्ड से मल्टीप्लाई किया तो क्या होगा, देखो x of three x is three x square minus minus two x और minus three x is minus five x और माइनस माइनस प्लस तो प्लस के टू एक्स इंटू सेकेंड को करो फोर से तो three x into x is three x square, x को किया इससे तो प्लस एक्स और माइनस सिक्स एक्स, तो अगेन क्या आ गया माइनस के फाइव एक्स और minus two equal to thirty two. अब क्या करते हैं, देखो दोनों में कॉमन है, इसको अपन लेट कर लेते हैं टी, तो क्वेश्चन क्या रह गया t plus two into t minus two equal to thirty two और t plus two into t minus two को लिख सकते हैं टी स्क्वायर माइनस फोर, तो ये आ गया बेटा t square minus four equal to thirty two, तो t square equal to thirty six, तो टी आ गया plus minus six, t equal to आ गया प्लस माइनस सिक्स। तो जब आप टी को प्लस सिक्स लोगे तो क्या होगी quadratic, x square minus plus six लिया तो माइनस सिक्स आ गया, तो इसका तो डी पॉजिटिव होगा क्योंकि माइनस आ रहा है इधर, तो इसके रूट्स तो रियल होंगे, लेकिन जब इसको माइनस लोगे तो ये बन जाएगा three x square minus five x plus six equal to zero. तो इसको केयरफुली देखो, इसका डी नेगेटिव आने वाला है क्योंकि ट्वेंटी फाइव माइनस बारह इंटू छह बहत्तर, इसका डी नेगेटिव आ गया, इसका मतलब इस क्वाड्रेटिक के तो रूट्स क्या होंगे इमेजिनरी और इसके रूट क्या होंगे रियल, तो टू रूट्स तो इसके रियल हैं, टू रूट्स कैसे बोलो इमेजिनरी। तो इसने ये पूछा गया है कि number of imaginary roots of this equation is, तो इसका सेकंड ऑप्शन अपन को फिल करना है। उसके बाद देखो सेक्शन डी का, इसमें टोटल ओनली फाइव क्वेश्चन है। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, it is a good question और सिंपल भी है, ये एक नॉर्मल वेराइटी क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, root of seven plus root of seven minus root of seven plus root of seven minus dot dot dot. मतलब देखो ये जो पैटर्न है आपका this part, ये इनफाइनाइट टाइम्स आपका रिपीट होगा। तो जब भी कोई भी सीरीज आपकी इनफिनिट टाइम रिपीट हो तो क्या करते हैं कि आप लेट करो कि लेट इसकी वैल्यू x है, इसको आपने कंसिडर किया कि let x equal to this part, और अपन क्या करते हैं कि रिपीटेशन जहां से स्टार्ट है उसको अगेन x late करो। क्यों? क्योंकि एक बात थोड़ा समझने की ट्राई करो, आपने अगर इस पोर्शन को थोड़ा सेपरेट कर दिया रिपीटेशन के बाद वाले को, तो ऐसे नहीं लग रहा कि क्वेश्चन आपका एज it is यहीं से स्टार्ट है, तो उसको अपन दोबारा क्या लेट कर सकते हैं, एक्स कंसिडर कर सकते हैं। तो ये इसकी थीम है। तो seven plus root seven minus x, ये अपन इसको ऐसे लिखेंगे। तो अब देखो क्या करना है, इसमें टू कंडीशन तो फर्स्ट ऑफ ऑल लगाओ, रूट पॉजिटिव है तो एक्स आपका पॉजिटिव होगा, जीरो नहीं सकता, और ये रूट आ गया, इसका मीनिंग x आपका क्या होना सेवन से लेस, तो आंसर जीरो से तो ग्रेटर होगा और सेवन से लेस होगा। इसकी एक बार स्क्वायरिंग करो तो क्या आ गया, x square equal to seven plus root, तो सेवन को उधर ले आओ तो क्या आ गया minus seven equal to root of seven minus x. अब देखो थोड़ा और सुनो, अगेन इसकी स्क्वायरिंग करनी है तो अगेन देखो एक्स स्क्वायर माइनस सेवन भी क्या आना चाहिए पॉजिटिव, तो एक कंडीशन और अप्लाई करो, इससे क्या क्वेश्चन बहुत सिंपल लगेगा बाद में। तो ये आ गया x square greater than seven, तो then mod x greater than seven root seven, और x positive है तो ये आ गया x greater than root seven, मतलब x की वैल्यू रूट सेवन का मीनिंग है टू पॉइंट समथिंग से ग्रेटर होगी और सेवन से लेस होगी, तो ओनली इसी के बिटवीन अपन इंटरवल की बात करेंगे। अगेन इसकी स्क्वायरिंग कर देते हैं तो क्या आ गया x की power four plus forty nine minus fourteen x square equal to seven minus x, सबको लेफ्ट में कन्वर्ट करो तो then we will get x की पावर फोर माइनस के fourteen x square plus x plus forty two equal to zero. अब देखो इसमें सीधी थ्योरम क्या है, ये देख रही है आपको x की पावर फोर में y quadratic है तो उसमें x की फोर वैल्यू हो सकती है, तो क्या करें इसमें अपन अप्लाई करेंगे हिट एंड ट्रायल। जब आपको पता है कि x की वैल्यू रूट टू से समथिंग है, रूट टू से ग्रेटर है, सॉरी टू पॉइंट टू से समथिंग है, तो मैंने एक काम किया, फर्स्ट ऑफ ऑल x को थ्री पुट किया। जब आप इसमें x को थ्री पुट करोगे तो थ्री पुट करने पे क्या आ गया, टू का सॉरी थ्री का, थ्री की power four is eighty one minus three का square nine, fourteen into nine is minus के one twenty six plus four plus forty, तो देखो कितना आ रहा है, सॉरी x को थ्री लेने पे थ्री लिखना है, तो फोर्टी टू और थ्री फोर्टी फाइव, तो आ गया सिक्स वन ट्वेंटी सिक्स। इसका मतलब इसको क्या करेगा सेटिस्फाई, तो x इक्वल टू थ्री इसको क्या करता है सेटिस्फाई, तो इसका आंसर आ गया x इक्वल टू थ्री। अब स्टूडेंट को लग रहा होगा सर रिमेनिंग थ्री सोल्यूशन भी तो आंसर में हो सकते हैं, तो इसमें बेसिकली ये होगा, जब आपको पता है कि आंसर इसका रूट सेवन से ग्रेटर है और सेवन से लेस है, इसमें के बिटवीन कोई भी वैल्यू इसको सेटिस्फाई नहीं करेगी। प्रॉपरली अगर आपको देखना है तो इसका वेट ऑप्शन ये कि इसको आप एफ एक्स फंक्शन लेट करोगे तो जब आप इसका डायग्राम बनाओगे, क्या बनाओगे इसका डायग्राम, तो इसके डायग्राम में क्या होगा जीरो, ये रूट सेवन और ये सेवन, इसके बिटवीन डायग्राम केवल एक ही बार इसको क्या करेगा इंटरसेक्ट, बाकी इसके रूट होंगे x and minus two minus three भी साइड सेटिस्फाई करते हैं ऐसी कुछ कंडीशंस इसमें, ठीक है। तो जीरो से सॉरी रूट सेवन से सेवन के between only x equal to three इसको क्या करता है सेटिस्फाई। तो यही बोला गया है कि then value of this part is, तो इसका थ्री आंसर आपको फिल करना है, ठीक है। चलो उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड, हाँ, इट्स गुड क्वेश्चन, ये भी एक ठीक क्वेश्चन है, इसको थोड़ा समझे पहले। देखो इसकी थीम क्या है, पहले पढ़ो। The product of real roots of the equation this part is lambda. ये एक इक्वेशन है, इसके रियल रूट्स का जो प्रोडक्ट है वो अल्फा हो गया। तो एक काम करते हैं, अब इसके रूट्स कितने होंगे ये तो थोड़ा देखना पड़ेगा first of all. And minimum value of sum of roots of this equation is mu, और इस इक्वेशन के जो रूट्स हैं उनका सम म्यू है, और म्यू कैसी वैल्यू है, मिनिमम, मतलब इसके रूट्स के समेशन की मिनी वैल्यू आपको म्यू लेट करनी है। तो बताओ स्टेप म्यू की वैल्यू क्या होगी। तो थोड़ा ये जो गिवन इक्वेशन को थोड़ा सॉल्व करते हैं अपन, सिंप्लीफाई करते हैं। तो देखो इसमें ट्विस्टिंग पार्ट क्या है, ये जो x square minus a x plus thirty है, इसमें भी क्या है, x square minus a x plus forty five, मैं फोर्टी फाइव को लिख सकता हूँ थर्टी प्लस फिफ्टीन। तो क्या करो, इसमें आप लेट करो बेटा x square minus a x plus thirty को आप लेट कर दो टी, तो क्या बन जाएगा t equal to two root t plus fifteen. ये आ गया सिंपल सा। इसकी बहुत साइड स्क्वायरिंग कर दो। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ध्यान रखो टी की वैल्यू कैसी होगी, पॉजिटिव, क्योंकि रूट आ रहा होता, तो स्क्वायरिंग करने पे आ गए टी स्क्वायर फोर्टी, तो minus forty minus sixty equal to zero. जब आप इसके फैक्टर करोगे तो एक तो टी की वैल्यू टेन अचीव होगी और एक टी माइनस सिक्स, तो टी क्या होगा, केवल पॉजिटिव, तो टी आ गया टेन। टी को टेन पुट करोगे इस इक्वेशन में तो अल्टीमेटली इसका मीनिंग क्या है कि जो गिवन इक्वेशन है क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपने कन्वर्ट कर दी। X square minus a x plus ten कम किया तो ट्वेंटी जीरो। अब अगर ये क्वाड्रेटिक है तो इसके रूट्स क्या होंगे, टू रूट्स होंगे। इसके रूट कितने होंगे बोलो, टू रूट्स होंगे। तो लिख सकते हैं अपन सम ऑफ रूट तो लेट कर दो alpha plus beta is a और product of root alpha plus beta equal to alpha beta का ट्वेंटी है। अब इसमें देखो मुद्दे की बात यह है, अल्फा और बीटा का मल्टीप्लाई जो ट्वेंटी है तो alpha and beta both are positive both are negative, और आफ्टर that जब ये ऑलरेडी मेंशन है कि ए आपका पॉजिटिव है, जब ए पॉजिटिव है तो अल्फा प्लस बीटा पॉजिटिव, तो अल्फा बीटा दोनों नेगेटिव हो नहीं सकते, तो एक ही ऑप्शन बचा कि alpha and beta both are positive, मतलब इस क्वाड्रेटिक के बोथ रूट्स आर पॉजिटिव, ध्यान रखें। तो अब करना क्या है, आपको म्यू की चाहिए मिनिमम वैल्यू, तो उसको तो लिखना बाद में, अल्फा और बीटा दोनों पॉजिटिव है तो इसको मैं अप्लाई करो आप A M greater than G M, तो मैं लिख सकता हूं alpha plus beta by two is greater than equal to root alpha beta, क्या लिख सकते हैं, रूट अल्फा बीटा। तो ये आ गया अल्फा प्लस बीटा क्या है, A by two, alpha plus beta क्या बोलो, ए बाई टू। तो जब आप ये लिखोगे तो इसमें ऑलरेडी मेंशन कर दिया आपसे कि जो Product of real roots of this part is lambda. Product का मतलब अल्फा बीटा के मल्टीप्लाई को तो क्या लेट करना है बोलो लैम्डा, और minimum value of sum of roots equation is mu, और अल्फा प्लस बीटा को क्या लेट करना म्यू। मेरी बात को सुनो, आप तो चलो ऐसे रखो अल्फा बीटा इसके रूट है तो क्या आ गया a y two is greater than equal to lambda. तो लैम्डा का मीनिंग क्या ट्वेंटी हुआ ना, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्वेश्चन है, बस माहौल बनाया गया क्वेश्चन में। Product of real roots is lambda, तो लैम्डा की वैल्यू क्या ट्वेंटी है, तो क्या आ गया रूट ट्वेंटी, तो आ गया a greater than equal to two root twenty, तो क्या आ जाएगा a greater than equal to four root five. A आपका फोर रूट फाइव आ गया, और ए का मीनिंग क्या है, minimum value of sum of roots, minimum value sum of root, तो सम ऑफ रूट को उसने म्यू बोला है, मतलब एक ही जगह आपको म्यू लेना है, तो ये आ गया mu greater than equal to four root five. क्या आ गया, तो म्यू की वैल्यू क्या होगी four into root five, eight point something, तो एट पॉइंट समथिंग, तो इसका स्टेप क्या होगा एट हो जाएगा आंसर, ठीक है, क्योंकि मिनी वैल्यू क्या लोगे फोर रूट फाइव, और फोर रूट फाइव की वैल्यू क्या होगी एट पॉइंट समथिंग, तो then इसका स्टेप क्या होगा एट, तो एट आंसर इसको आपको फिल करना है, ठीक है। उसके बाद देखो थर्ड क्वेश्चन क्या है, if the expression two x square plus m x y plus three y square minus five y minus two can be resolve into two rational factor then value of mod m is. मतलब इस टू वेरिएबल की क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन के आप टू फैक्टर कर सकते हो रेशनल फैक्टर। तो ये कंडीशन याद रखें, आप इसको ये बोल सकते हो कि टू वेरिएबल की क्वाड्रेटिक है, या बोल सकते हो सेकंड डिग्री की जनरल इक्वेशन है। तो अपन ने इसको बेसिकली पीएसएल में पढ़ते हैं और ये पार्ट आपका क्वाड्रेटिक में भी मेंशन है। किसी भी सेकंड डिग्री की इक्वेशन के अगर आप टू क्या कर सकते हो रेशनल फैक्टर, तो उसका डेल्टा जीरो होना चाहिए। अब डेल्टा का मीनिंग क्या है, या तो डिटरमिनेंट में याद करो ABC H G F H G F zero, और या फिर इसको एक्सपेंड करोगे तो डेल्टा की जो वैल्यू है वो क्या होती है एबीसी, ये ज्यादा बेटर है, plus two H G F minus A F square minus B G square minus C H square का वैल्यू क्या होगी जीरो होगी। ये कंडीशन है। को किसी भी सेकंड डिग्री की जनरल इक्वेशन के दो आप क्या कर सकते हो लीनियर फैक्टर या रेशनल फैक्टर। लीनियर फैक्टर बोलो या रेशनल फैक्टर बोलो, उसका मीनिंग क्या है, लीनियर फैक्टर का मीनिंग हो गया कि आप उसको दो लाइन में कन्वर्ट कर सकते हो। और अपन पीएसएल में पढ़ते हैं पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में कि किसी भी सेकंड डिग्री की general equation is represent the two pair of straight line, तो उसका डेल्टा जीरो होगा और डेल्टा का फॉर्मूला this part. तो दो आप लाइन बोलो या फिर टू रेशनल फैक्टर बोलो, दोनों का सेम ही मीनिंग है। तो क्या करना है डेल्टा जीरो, आप इसमें एबीसी एचजीएफ की वैल्यू पुट करो। ए का meaning coefficient of x square, तो ए तो क्या आ गया टू, उसके बाद b का meaning coefficient of y square, तो ये कितना हो जाएगा थ्री, और c का meaning constant term is minus के टू, ये तो this part आ गया। प्लस इसमें g का मीनिंग क्या है, अपन क्या लिखते हैं a x square plus two h x y plus b y square plus two g x. G का मीनिंग है कोएफिशिएंट ऑफ एक्स, तो एक्स का कोएफिशिएंट तो है नहीं ना इसमें, ओनली एक्स का, तो ये तो क्या बन जाएगा जीरो, और g x two g x plus two f, तो ये भी क्या बन जाएगा जीरो, तो ये दोनों टर्म तो आपकी जीरो बन जाएंगी। तो क्या लिखना, माइनस ए का मीनिंग टू, एफ का मीनिंग वाई के कोएफिशिएंट का हाफ, तो वाई का कोएफिशिएंट कितना माइनस फाइव, तो माइनस फाइव का हाफ हो जाएगा माइनस के five by two, minus c का मीनिंग अगेन माइनस टू, और एच का मीनिंग एक्स वाई के कोएफिशिएंट का हाफ, तो एक्स वाई का कोएफिशिएंट कितना है एम बाई टू का स्क्वायर आ जाएगा। इसको क्या करना अपन को जीरो तो कर देते हैं, तो देखो ये कितना आ गया सुनो, सिक्स माइनस के ट्वेल्व प्लस के फाइव, और ये आ गया minus minus plus m square by four by two is two equal to zero. तो अल्टीमेटली क्या आ गया, इसको मल्टीप्लाई करने पे जाएगा माइनस के, एक मिनट अगेन देखो, three into six minus two minus twelve और this is plus five. देखो हाँ इसमें ये सॉरी इसको लगाना था अपन को, तो इसको लोगे तो क्या जाएगा ये माइनस के फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो हो गया twenty five by two, sorry क्या हो जाएगा, एक सेकेंड इसको लिख देते हैं, ये माइनस के ट्वेल्व और ये आ गया माइनस के ट्वेंटी फाइव बाई फोर, तो this is twenty five by two, ठीक है। चलो प्लस माइनस माइनस प्लस और ये m square by four, two cancel होके क्या आ गया m square by two equal zero, two से मल्टीप्लाई करो तो कितना आ गया माइनस के ट्वेंटी फोर माइनस के पच्चीस प्लस एम स्क्वायर जीरो, तो then we will get m square equal to forty nine, तो मोड एम आ जाएगा सेवन। तो आपको मोड एम ही पूछा है तो आपको इसका सेवन आंसर फिल करना है, ठीक। चलो हाँ उसके बाद देखो फोर्थ क्वेश्चन क्या है, if alpha beta gamma are roots of the equation x cube minus x square minus one equal to zero, then the value of this part is. तो बस थोड़ा समझने की ट्राई करो, ये जो जिसकी वैल्यू पूछी गई है, this part, this part and this part are symmetric expression, ये तीनों क्या सिमेट्रिक एक्सप्रेशन है। तो इसको क्या करें, इसको आप टी वन लेट करो, इसको टी टू लेट करो और इसको टी लेट करो। तो अल्टीमेटली इसमें क्या करना है आपको, T one plus T two plus T three के मोड की वैल्यू को करना फाइंड आउट। तो क्या किया इस क्वेश्चन में, अब T one T two T three ये तीनों क्या है, one plus alpha upon one minus alpha, अगले में अल्फा की जगह बीटा, बीटा की जगह अल्फा। तो आप क्या करो, ये जो इक्वेशन गिवन है इसमें लेट करो, आप ये लेट करो कि one plus alpha upon one minus alpha को मैंने टी मान लिया। अगर आप इसको अल्फा लोगे तो टी वन की तरह काम करेगा, अल्फा की जगह बीटा लोगे तो टी टू की तरह बिहेव करेगा, और अल्फा की जगह गामा लोगे तो टी थ्री की तरह बिहेव करेगा। क्वेश्चन में बोला गया कि अल्फा इसका रूट है तो अल्फा इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई। तो ये आ गया alpha cube minus alpha square minus one equal to zero. तो अल्टीमेटली इसमें करना क्या है, इससे अल्फा की वैल्यू पुट करो इन टर्म्स ऑफ टी, तो ये टी में बनेगी क्यूबिक, तो उसके रूट क्या बन जाएंगे T one T two T three. तो आपको उन तीनों के समेशन का मोड बताना है। तो इसको करने की एक सिंपल थीम है। अदरवाइज अगर आप इसी का एलसीएम लोगे तो उसको मैं alpha plus beta plus gamma, alpha beta, beta gamma और गामा अल्फा और तीनों के मल्टीप्लाई में कन्वर्ट तो कर सकते हैं, बट ये बहुत कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन बन जाएगा। तो उसको अपन को सिमेट्रिक रूट्स की हेल्प से सॉल्व करना है। तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते तो क्या आ गया, one plus alpha equal to T minus T alpha. इन दोनों में जब अल्फा कॉमन लोगे तो आ गया one plus T equal to T minus one, तो अल्फा की वैल्यू अचीव होगी T minus one upon T plus one. इस अल्फा की वैल्यू को इसमें पुट करते हैं तो देखो क्या बनेगा, तो ये आ गया टी माइनस वन का cube upon T plus one का cube minus T minus one का square upon T plus one का square minus one equal to zero. अब एक काम करो, इसको टी प्लस वन के क्यूब से क्या कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो ये आ गया टी माइनस वन का cube minus T minus one, इसको दोबारा लिख दो टी माइनस वन, अभी समझ में जाएगा इसका यूज क्या है, टी प्लस वन और माइनस टी प्लस वन का क्यूब इक्वल टू जीरो। इसका देखो बेनिफिट क्या है, दो बार लिखने से क्या होगा, फॉर्मूला बन गया T plus one T minus one, T square minus one. और एक काम करो, फर्स्ट और लास्ट में अप्लाई कर दो A cube minus B cube का फॉर्मूला। तो ए क्यूब, या फिर एक काम करो सीधा ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होगा, A square sorry A cube minus B cube minus three A square B plus three A B square minus T minus one, और ये आ गया टी स्क्वायर माइनस वन। और अगेन इसको ए प्लस बी का cube, A cube plus B cube, इसमें सब कुछ प्लस लगाना है, three T square plus three T equal to zero. ठीक, इतना आने के बाद अब देखो क्या करेंगे इसमें, तो थोड़ा केयरफुली सुने, ये तो दिख रहा है इसमें ये प्लस का टी क्यूब है और ये माइनस का टी क्यूब है, कैंसिल आउट, और कुछ बेनिफिट, ये प्लस थ्री टी है और ये माइनस की थ्री टी है, तो प्लस थ्री टी से माइनस का थ्री, ये पार्ट तो कैंसिल, तो रिमेनिंग पार्ट क्या बचा देखो, माइनस वन और माइनस वन माइनस के two, minus three T square और माइनस थ्री टी स्क्वायर, तो माइनस के सिक्स ऑफ टी स्क्वायर आ गया। और इस ब्रैकेट को इससे मल्टीप्लाई करने पे क्या आएगा देखो, माइनस आराम से टी को मल्टीप्लाई करो दोनों टर्म से, तो टी क्यूब माइनस के टी, और माइनस वन से करोगे तो minus T square minus minus plus equal to zero. तो फाइनली आ गया माइनस के टू माइनस के six T square minus के टी क्यूब प्लस के टी प्लस के T square minus one equal to zero. तो क्या रह गया देखो, minus T cube minus six T square plus T square is minus के five of T square, yes sir, और प्लस के टी और constant term is minus three equal to zero. Minus से मल्टीप्लाई कर दो अगेन, तो then we will get T cube plus five T square minus T plus three equal to zero. तो ये टी में आपकी क्यूबिक अचीव हुई, इसके रूट्स क्या होंगे, T one T two T three. तो अपन को क्या बताना है, सम ऑफ रूट। तो सम ऑफ रूट का मतलब दिस अपॉन दिस, तो क्या आ जाएगा T one plus T two plus T T क्या होगा, माइनस फाइव, तो मोड है तो इसका आंसर फिल करना आपको फाइव, ठीक है, तो इसका फाइव आंसर आप फिल करोगे। उसके बाद देखो इसका लास्ट क्वेश्चन क्या है, if P comma Q belongs to one से फोर, P और Q को आपको लेना only one two three four, then the total number of quadratic equations of the form of px square plus qx plus one having real roots. इस क्वाड्रेटिक के रूट्स रियल हैं तो बताओ टोटल क्वाड्रेटिक इक्वेशन कितनी हो सकती है। तो कुछ नहीं करना, इसके रूट्स रियल है तो आप करोगे d greater than equal to zero, d का मीनिंग b स्क्वायर, तो ये आ गया q square minus four p greater than equal to zero, तो then we will get q square greater than equal to four. अब क्या करना है आपको, पी क्यू की वैल्यू इस वन टू थ्री फोर से लेनी है, तो एक काम करो इसमें लेट करो कि इफ अगर आपने पी को वन अचीव किया तो क्या आ गया q square greater than equal to four, तो this is mod q greater than equal to two, तो मोड क्यू टू से ग्रेटर देन टू, क्यू की वैल्यू क्या हो सकती है टू थ्री फोर। तो पी को वन लोगे तो क्यू आ गया टू थ्री फोर, तो तीन क्वाड्रेटिक तो इससे फॉर्म होगी। देखो जैसे पी को वन पुट करो इसको टू, तो क्या आ गया x square plus two x plus one up to so on, तो एक तो ये बात बनेगी। उसके बाद if then we will consider p equal to two, अगर आप p को टू लोगे तो then we will get q square greater than equal to eight, तो इसका स्क्वायर रूट लोगे तो क्या आ गया mod q greater than root eight, root eight की वैल्यू क्या होगी टू पॉइंट समथिंग, तो फिर q की वैल्यू क्या ले सकते हैं ओनली थ्री एंड फोर। सिमिलरली जब आप p को बेटा थ्री अरेंज करोगे तो p को थ्री लेने पे क्या आ गया q square greater than equal to twelve, twelve का रूट रूट ट्वेल्व, तो ये आ गया mod q greater than equal to root twelve, root twelve का मीनिंग है थ्री पॉइंट समथिंग, तो इससे केवल q क्या अचीव होगा फोर, तो एक आ गया फोर। और लास्ट थिंग is if अगर आप p को फोर लेते हो तो क्या आ गया q square greater than equal to sixteen, तो mod q greater than equal to four, तो q की वैल्यू ओनली क्या ले सकते हैं फोर। तो देखो p को फोर लोगो, लोगे तो q को भी फोर ले सकते हैं, तो एक इक्वेशन तो इसके अकॉर्डिंग अचीव होगी। उसके बाद p का वन लोगे और इसको वन लोगे तो इसके अकॉर्डिंग तीन होंगी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, थ्री इससे वन उससे और टू क्वाड्रेटिक इससे अचीव होंगी और वन क्वाड्रेटिक आपकी इस फॉर्मेट से अचीव होंगी। तो टोटल क्वाड्रेटिक होंगी थ्री टू वन एंड वन, तो फाइव सिक्स और वन सेवन, तो टोटल क्या होंगी सेवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन। और थोड़ा देखना आप ढंग से केयरफुली, पी वन है तो क्यू की वैल्यू डिफरेंट है, तो इससे सारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन डिफरेंट होंगी, कोई भी पी क्यू की वैल्यू पुट करने पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन सेम नहीं होंगी, ठीक है ना। तो टोटल क्या होंगी सेवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो आपको इसका सेवन आंसर फिल करना है, ठीक है। तो चलो इसके बाद ये पेपर आपका फिनिश होता है, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं बेटा, thank you.
Hello दोस्तों नमस्कार, myself Ramneet Jakhar, team chemistry CLC Sikar. अपन बेटा सी पेपर सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं, CLC की नई टेस्ट सीरीज जिसका नाम है Math-Chem for JEE 2022, जिसमें टेस्ट अपना है सेकंड टेस्ट जो आज अपने टेस्ट हुआ है 11 मार्च को, ठीक है। और पेपर नंबर अपना सेकंड है और टॉपिक का नाम है दोस्तों क्या है, general organic chemistry. General organic chemistry organic का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसे क्या कहते हैं दोस्तों, GOC heart of organic chemistry है, यानी कि बिना जीओसी के कुछ नहीं है दोस्तों, यानी कि जैसे बिना दिल के कुछ नहीं है वैसे ही बिना जीओसी के ऑर्गेनिक नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो इसी कड़ी में अपन शुरुआत करते हैं। सवाल first, which of the following carboxylate ion is the most stable, यानी कि सबसे ज्यादा कार्बोक्सिलेट आयन कौन सा स्टेबल है, सबसे ज्यादा की बात हो रही है दोस्तों। तो देख सकते हैं आप कार्बोक्सिलेट में जैसे कि अपने को पता है इसमें क्या है भला, रेजोनेंस है। क्या है, रेजोनेंस है। और जिसमें कॉन्जुगेशन होगा उसका स्टेबिलिटी क्या होती है दोस्तों, ज्यादा होती है। तो आप देख सकते हैं हर में कॉन्जुगेशन है। अब अपने को पता है कि नेगेटिव चार्ज किसी के ऊपर भी आ जाए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप के और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप के। कहने का मतलब है दोस्तों माइनस वाले कार्ब एनायन यानी कि कार्बोक्सिलेट आयन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करेंगे, प्लस वाले डिक्रीज करेंगे। तो माइनस वाले देख लो दोस्तों, इसके ऊपर दो माइनस वाले हैं, इसके ऊपर तीन माइनस वाले हैं, इसके ऊपर एक माइनस वाला है और इसके ऊपर सी एच थ्री दे रखा है, इसका मतलब प्लस आई वाला है। इसके ऊपर माइनस आई सर्वाधिक है, इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉनों को ज्यादा खींचेगा, ज्यादा खींचेगा तो नेगेटिव चार्ज कम होगा, कम होगा तो उसकी स्टेबिलिटी क्या होगी दोस्तों, बढ़ेगी। तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, सेकंड आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसी कड़ी में नेक्स्ट अपन सवाल की बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है दोस्तों, नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर सेकंड नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है कि hyper conjugation involving delocalisation of. Statement पूरा पढ़ना पड़ेगा दोस्तों आपको, क्यों? क्योंकि यहीं से कहानी स्टार्ट हो गई। Between the pi electron of carbon carbon atom. अब आपको पता है कि हाइपर कॉन्जुगेशन किसको बोलते हैं। हाइपर कॉन्जुगेशन दोस्तों, कॉन्जुगेशन, हाइपर कॉन्जुगेशन। कॉन्जुगेशन किसको बोलते हैं? पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में पाई बॉन्ड हो, पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में positive charge, negative charge, unpaired electron, lone pair of electron, ऐसी कहानी रची जाती है तो उसको अपन रेजोनेंस बोलते हैं। बट यहाँ पे क्या है, हाइपर कॉन्जुगेशन। और हाइपर कॉन्जुगेशन किसके कारण होता है दोस्तों? सी एच बॉन्ड के, सिग्मा बॉन्ड के डीलोकलाइजेशन के कारण होता है। और वो किसमें हो सकता है दोस्तों? एल्कीन में हो सकता है, कार्बोकेटाइन में हो सकता है और फ्री रेडिकल में होता है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर अपन बात करें, एग्जांपल की बात करें तो एल्कीन कोई भी एग्जांपल ले लो जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, यानी कि डबल बॉन्ड सी एच टू, तो सिग्मा बॉन्ड पार्टिसिपेट करता है, यानी कि सिग्मा बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या होना चाहिए, पाई बॉन्ड होना चाहिए। सिग्मा बॉन्ड के अल्टरनेट में पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए। पॉजिटिव चार्ज की अगर अपन बात करें तो आपको कार्बोकेटाइन का कोई एग्जांपल दे दिया जिसमें क्या दे रखा है दोस्तों, ये इथाइल कार्बोकेटाइन दे रखा है, यानी कि इसके पास क्या हो रहा है, पॉजिटिव चार्ज आ गया तो एम्प्टी पी ऑर्बिटल हो गया, पॉजिटिव चार्ज। ये सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन इसके साथ कॉन्जुगेशन कर लेंगे, no bond resonance. Hyper conjugation को नो बॉन्ड रेजोनेंस बोलते हैं, यानी कि कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड नहीं होता। इसको क्या बोला जाता है, बेकर नाथन इफेक्ट भी बोलते हैं और सिग्मा पी कॉन्जुगेशन भी बोला जाता है, यानी कि सिग्मा बॉन्ड के वेकेंट पी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं, इसको अपन क्या बोलते हैं, सिग्मा पी कॉन्जुगेशन भी बोलते हैं। तो पाई इलेक्ट्रॉनों के कारण carbon carbon bond between pi electron participate नहीं करते दोस्तों। कौन सा बॉन्ड पार्टिसिपेट करता है, सी एच बॉन्ड पार्टिसिपेट करता है पाई इलेक्ट्रॉन के साथ। ये बॉन्ड यहाँ पे और ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे, ठीक है। दूसरी की अगर अपन बात करें तो क्या कह रहा है, lone pair of electron participate करता है। क्या लोन पेयर लोन पेयर के मध्य हो सकता है? नहीं दोस्तों, ऐसी कोई कहानी नहीं है। इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन्स ऑफ, यानी कि ये पूरी लाइन पढ़नी पड़ेगी, यानी कि hyper conjugation involving delocalization of electron of carbon hydrogen sigma bond of alkyl group directly attached to positively charge carbon atom, यानी कि कार्बन एटम के पॉजिटिव चार्ज से जुड़ा हुआ, पॉजिटिव चार्ज से जुड़ा हुआ कार्बन सीएच बॉन्ड पार्टिसिपेट करता है, जिसके कारण क्या होता है दोस्तों, हाइपर कॉन्जुगेशन होता है। तो ये सही बात है। Displacement of sigma bond electron किसके कारण होता है दोस्तों, वो तो इंडक्टिव इफेक्ट में पढ़ते हैं अपन, ठीक है। तो एल्काइल समूह के कार्बन हाइड्रोजन सिग्मा बंध के इलेक्ट्रॉन धनावेशित कार्बन परमाणु से जुड़ा होता है, तब क्या होता है दोस्तों, अति संयुग्मन होता है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर। इसी कड़ी में नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, थर्ड सवाल क्या कहता है दोस्तों, थर्ड सवाल बहुत ही प्यारा सा सवाल है दोस्तों, कॉलम मैचिंग का सवाल है। फर्स्ट को आप मिला दीजिए किसके साथ, सेकंड के साथ। न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल किसको बोलते हैं दोस्तों, जो lone pair of electron donate करने की कैपेसिटी रखता है, लोन पेयर जो देने की कैपेसिटी रखता है उसको अपन क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोफाइल बोलते हैं। इलेक्ट्रोफाइल किसको बोलते हैं दोस्तों, जो इलेक्ट्रॉन यानी कि लोन पेयर को एक्सेप्टर होता है, लोन पेयर को ले सकता है, वैकेंट ऑर्बिटल रखता है, ऑक्टेट जिसका बंदे का कंप्लीट नहीं है उसे अपन क्या बोलेंगे दोस्तों, वैकेंट डी ऑर्बिटल है, वैकेंट पी ऑर्बिटल है, यानी कि वैकेंट ऑर्बिटल जिसके पास है उसे अपन क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोफाइल। और हाइपर कॉन्जुगेशन आपको पता ही है दोस्तों, सी एच बॉन्ड के कारण होता है, यानी कि सिग्मा बॉन्ड इन्वॉल्विंग पार्टिसिपेट करता है तब। तो न्यूक्लियोफाइल किसके साथ मिलाओगे दोस्तों, यानी कि नाभिक स्नेही को किसके साथ मिलाओगे दोस्तों, ऐसी इलेक्ट्रॉन स्पीसीज जो एक इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करती है वो तो क्या होती है दोस्तों, इलेक्ट्रॉन स्नेही होती है, यानी कि इलेक्ट्रोफाइल होता है वो तो। न्यूक्लियोफाइल जो लोन पेयर सप्लाई करती है दोस्तों, यानी कि डोनेट करती है, वो किसके साथ है, बी के साथ। हाइपर कॉन्जुगेशन आपको पता ही है, पिछले सवाल में अपने बात की थी, पी ऑर्बिटल प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, फर्स्ट के साथ आपने किसको मिलाया है, फर्स्ट के साथ आपने मिलाया है बी को, ठीक है, और हाइपर कॉन्जुगेशन के साथ सी को, और इलेक्ट्रॉन स्नेही के साथ में आपने किसको मिलाया है दोस्तों, ए को। तो बी सी ए आंसर देख लो दोस्तों, बी सी ए ए, ठीक है। तो कौन सा आंसर मिल गया, फर्स्ट आंसर की ओर इशारा हो रहा है दोस्तों। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो सवाल नंबर फोर देखिएगा दोस्तों, कहानी क्या बयां करती है फोर सवाल। सवाल नंबर फोर क्या कर रहा है, the temporary effect. Temporary effect नाम आते ही दोस्तों आपको पता है इफेक्ट, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट अपन पढ़ते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट में, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट में अपन क्या पढ़ते हैं दोस्तों, चार टाइप पढ़ते हैं। कौन कौन सा भला, एक तो इंडक्टिव इफेक्ट, इंडक्टिव इफेक्ट कैसा होता है, स्टेबल इफेक्ट होता है। दूसरे की अगर अपन बात करें तो हाइपर कॉन्जुगेशन, ये भी स्टेबल इफेक्ट होता है। और थर्ड की बात करें तो दोस्तों कौन सा होता है, रेजोनेंस, ये भी स्टेबल इफेक्ट है। और लास्ट वाला कौन सा है, फोर्थ वाला टेम्परेरी इफेक्ट जिसको बोलते हैं, वो है electromeric effect. Only on reaction के टाइम ही होता है। एल्कीन के साथ इलेक्ट्रोफिलिक का एडिशन करवाएंगे तो वो लोन पे यानी कि pi electron density H positive के ऊपर यानी कि इलेक्ट्रोफाइल के ऊपर अटैक करेगी तो वो न्यूक्लियोफाइल का काम कर रही है। तो इसे अपन क्या बोलेंगे दोस्तों, ओनली रिएक्शन के टाइम है, उसलिए उसको क्या बोलेंगे, टेम्पररी इफेक्ट बोला जाता है। ठीक है, तो देखो temporary effect in which there is complete transfer of sharing electron of pi electron to one of the atom joined by a multiple bond on a damage demand of an attacking reagent is called. क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट कहा जाता है, यानी कि अस्थायी प्रभाव जिसमें एक आक्रमणकारी अभिकर्मक द्वारा एक बहुबंध से जुड़े परमाणु में से एक में पाई इलेक्ट्रॉनों का पूर्ण रूप से स्थानांतरण हो जाता है। एग्जाम्पल की अगर अपन बात करें तो दोस्तों एल्कीन का एक एग्जाम्पल दिया, बेहद ही खूबसूरत सा, ये इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट है, पॉजिटिव वाला है, ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसके ऊपर अटैक करेगी, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा आपको यहाँ इलेक्ट्रोफाइल और इसके ऊपर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। ठीक है दोस्तों, तो इस इफेक्ट को अपन क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट बोलते हैं। और ये तीनों जो है वो क्या है, स्टेबल इफेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल अपने को दे रखा है दोस्तों, फाइव नंबर सवाल। फाइव नंबर सवाल क्या कहता है दोस्तों, which of the following carbocation will be more stable, यानी कि सबसे अधिक स्थायी कार्बधनायन कौन सा होगा दोस्तों। तो देख लो, जिसमें कॉन्जुगेशन जितना ज्यादा होगा उसकी स्टेबिलिटी उतनी क्या मिलती है दोस्तों, ज्यादा मिलती है। यहाँ पे कौन सा दे रखा है, टू डिग्री कार्बोकेटायन दे रखा है। यहाँ पे एलाइलिक, इसमें रेजोनेंस है दोस्तों, इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन है, इसमें पीएच के साथ में क्या है दोस्तों, रेजोनेंस है, और इसमें एक नन्ही सी जान पर तीन तीन पीएच दे दी, यानी कि पीएच का मतलब क्या हो गया दोस्तों, बेंजीन के साथ। और ये तीन तीन बेंजीन के साथ में क्या कर रहा है दोस्तों, अनुनाद कर रहा है। इसका मतलब स्थायित्व इसका सबसे ज्यादा हो गया, जितना ज्यादा अनुनाद उस कार्बोकेटायन का स्थायित्व उतना ही क्या मिलेगा दोस्तों, ज्यादा। तो मजे हो गए इसके। तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी मिलेगी, फोर्थ की मिलेगी। ठीक है, उसके बाद में कौन आएगा, थर्ड, उसके बाद में सेकंड और उसके बाद में फर्स्ट मिलेगा अगर आपसे कोई ऑर्डर पूछता है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी मिली, फोर्थ की। इसी कड़ी में सवाल नंबर सिक्स आपको दे रखा है दोस्तों। सवाल नंबर सिक्स क्या कहता है, ये कह रहा है कि arrange the following carbocation in order of increasing stability, यानी कि कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी का बढ़ता हुआ क्रम बताना है, इंक्रीजिंग स्टेबिलिटी बताना है। ठीक है, तो हाइपर कॉन्जुगेशन, अब कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी अपन रेजोनेंस से देखते हैं, हाइपर कॉन्जुगेशन से देखते हैं। ठीक है, तो हाइपर कॉन्जुगेशन रेजोनेंस देख लो दोस्तों, ये कौन सा है, वन डिग्री कार्बोकेटायन, ये कैसा है, टू डिग्री कार्बोकेटायन, ये कैसा है, थ्री डिग्री कार्बोकेटायन, और ये कैसा है, टू डिग्री। बट टू डिग्री में क्या दे दिया दोस्तों, बेंजाइलिक दे दिया, इसका मतलब रेजोनेंस हो जाएगा, और रेजोनेंस जिसमें होगा उसकी स्टेबिलिटी अपने आप ही इंक्रीज हो जाएगी। इसका मतलब सबसे ज्यादा कौन सा मिला दोस्तों, फोर्थ। उसके बाद में ये थ्री डिग्री है, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, नाइन है, इसका मतलब इसकी नाइन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर मिलेगी ड्यू टू हाइपर कॉन्जुगेशन। इसकी सिक्स और इसकी क्या मिलेगी दोस्तों, टू ही मिलेगी, तो सबसे ज्यादा फोर थ्री टू वन, ये अपना आंसर आ जाएगा दोस्तों। तो देख लो फोर थ्री टू वन, यानी कि फर्स्ट आंसर आ गया यही। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया दोस्तों, नेक्स्ट सवाल नंबर सेवन सवाल अपने को, सेवन नंबर सवाल क्या कह रहा है, बेहद ही प्यारा सा सवाल दे रखा है, न्यूक्लियोफाइल की बात आ गई। देखो कह रहा है कि कौन कौन ऐसे हैं जो नाभिक स्नेही का काम करते हैं। न्यूक्लियोफाइल किसे बोलते हैं दोस्तों? अब एक तो न्यूक्लियोफाइल होता है और एक होती है basic strength. Nucleophile lone pair donate करता है, basic strength lone pair donate करती हैं, पर बेसिक स्ट्रेंथ बेस वही है जो लोन पेयर दे दे, न्यूक्लियोफाइल भी वही है जो लोन पेयर दे दे। इसका मतलब इन दोनों में फर्क कैसे डिफाइन करेंगे? फर्क ये है दोस्तों कि अगर lone pair of electron H positive ion को डोनेट करता है तो उसे अपन कहेंगे बेसिसिटी, यानी कि बेसिक स्ट्रेंथ। H positive की ओर आकर्षित हो रहा है, यानी कि लोन पेयर H positive पे लुटा रहा है, तो उसे अपन क्या बोलेंगे? बेसिक स्ट्रेंथ बोलेंगे। Lone pair partially positive charge carbon carbon को डोनेट कर रहा है, नेगेटिव चार्ज हो या लोन पेयर हो, partially positive charge carbon electron deficient carbon के ऊपर अटैक कर रहा है, तो उसे अपन क्या बोलेंगे? न्यूक्लियोफाइल बोलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देख लो जिसके पास लोन पेयर है, ऑक्टेट कंप्लीट है, वही तो क्या कर सकता है, इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, इलेक्ट्रॉन सप्लाई कर सकता है। तो ये देखो ये न्यूक्लियोफाइल है। OH नेगेटिव देख लो दोस्तों, ये भी न्यूक्लियोफाइल है। ईथर दे रखा है दोस्तों, ईथर के पास ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं, एक नहीं रे दो दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, तो इसका मतलब एक तो दे ही देगा, इसका मतलब ये भी न्यूक्लियोफाइल है। AlCl3 की बात करें तो दोस्तों इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, इसका मतलब AlCl3 कैसा है, इलेक्ट्रोफाइल है। तो न्यूक्लियोफाइल की बात हुई थी दोस्तों, कौन है? A B C, A B C, ये तीनों क्या है दोस्तों, नाभिक स्नेही है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। सवाल नंबर क्या दे रखा है दोस्तों, एट नंबर सवाल क्या कहता है, बेहतरीन सा सवाल, बिल्कुल एनसीईआरटी से उठाया हुआ सवाल। क्या कहता है दोस्तों, ये कह रहा है कि इलेक्ट्रोफाइल की बात हुई, पहले न्यूक्लियोफाइल की बात हुई, फिर इलेक्ट्रोफाइल की बात हुई। Which of the following are electrophile? Electrophile जो लोन पेयर एक्सेप्टर हो उसे क्या बोलेंगे दोस्तों, इलेक्ट्रॉन स्नेही, इलेक्ट्रॉनों को स्नेह करने वाला, इलेक्ट्रॉनों से प्यार करने वाला, इलेक्ट्रॉनों की ओर आकर्षित होने वाला। ठीक है, तो देख लो दोस्तों इसके ऊपर तो नेगेटिव आ गया, इसका मतलब ये तो क्या है, न्यूक्लियोफाइल है। BF3 कैसा है दोस्तों, इलेक्ट्रोफाइल है। क्यों? क्योंकि बेचारे का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। इसकी बात करें तो NO2 positive, NO2 positive क्या है दोस्तों, ये भी इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रोफाइल है, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है दोस्तों। ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड यानी कि एक तरफा मोहब्बत वाला बंध बना रखा है उसने। तो यहाँ पे बात करें तो कितने इलेक्ट्रॉन है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, सिक्स इलेक्ट्रॉन है, पाई नहीं है दोस्तों, सिक्स इलेक्ट्रॉन है, सिक्स इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, इसे क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोफाइल बोलेंगे। SO3 इसके पास भी वेकेंट डी ऑर्बिटल परसेंट है, इसका मतलब ये भी कैसा है दोस्तों, ये भी आपका क्या मिलेगा, इलेक्ट्रोफाइल मिलेगा। SO3 आपको पता है बेंजीन का सल्फोनेशन करवाते हैं तो SO3 electrophile का काम करता है, और बेंजीन का नाइट्रेशन करवाते हैं तो NO2 positive electrophile का काम करता है। ठीक है, ये आपने पढ़ा है। तो B C D क्या है आपके इलेक्ट्रोफाइल है, तो B C D देख लो दोस्तों कौन है, सेकंड आंसर की ओर इशारा हुआ। ठीक है, एक न्यूक्लियोफाइल था, बाकी तीनों के तीनों क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर नाइन, नाइन नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों? सवाल नाइन नंबर कह रहा है कि आपको जो एल्कीन दे रखी है उसके ऊपर विचार करिए, जो एल्कीन दे रखी है उस पर विचार कर लो, कर लिया। उसके बाद में पूछ रहा है correct decreasing order of stability, stability का घटता हुआ सही क्रम होगा दोस्तों कौन सा है? अब एल्कीन की स्टेबिलिटी आपको पता है कैसे देखते हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है नंबर ऑफ अल्फा एच के, जितने अल्फा एच दोस्तों ज्यादा होंगे इसका मतलब उस एल्कीन की स्टेबिलिटी उतनी क्या मिलेगी, ज्यादा। तो देख लो अल्फा हाइड्रोजन दोस्तों, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, दो हैं, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन की भरपार है, यानी कि इससे ज्यादा और क्या कहें। यहाँ पे सी एस थ्री दे रखा है, यहाँ C S, C S three, C S three, कितने अल्फा हाइड्रोजन है दोस्तों, तीन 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 तीन, यानी कि टोटल ट्वेल्व अल्फा हाइड्रोजन हो गए। इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा बनेगी। इसके पास अल्फा हाइड्रोजन की बात करें तो दोस्तों दो साइड में तो सी एस थ्री दे रखा है और एक साइड में सी एस थ्री अकेला दे रखा है। अल्फा हाइड्रोजन इसके पास कितने हो गए दोस्तों, नाइन हो गए। इसके पास अल्फा हाइड्रोजन नाइन है, इसके पास कितने हैं दोस्तों, ट्वेल्व है। तो जितने अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा होंगे उसकी स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा मिलेगी। तो सबसे ज्यादा किसकी है, सेकंड की, उसके बाद में थर्ड की। फोर्थ में देखें तो अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, सिक्स है और इसके पास दो ही हैं दोस्तों। तो कौन आ जाएगा, फोर्थ और उसके बाद में फर्स्ट। तो देख लो दोस्तों कौन सा ऑर्डर आ जाएगा अपने, सेकंड थर्ड फोर्थ वन, यानी कि अपना सेकंड आंसर करेक्ट माना जाएगा। ठीक है, यही देखेंगे एल्कीन की स्टेबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन से। ठीक है, अल्फा हाइड्रोजन जितने ज्यादा है उस एल्कीन का स्थायित्व उतना ही क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा। इसी से ही अपन बॉन्ड लेंथ देखते हैं, आपको पता है जिसकी बॉन्ड लेंथ जितनी ज्यादा होगी, यानी कि सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर जितने ज्यादा आएंगे वो अल्फा हाइड्रोजन से ही देखी जाती है। सवाल नंबर दस क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक स्थायी कार्बधनायन है, मोस्ट स्टेबल कार्बोकैटायन। कार्बोकैटायन की बात हो रही है दोस्तों, देखो माइनस वाले लगा रखे हैं, प्लस वाले कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करते हैं, माइनस वाले क्या करते हैं, डिक्रीज करते हैं। तो देख लो ये दो डिग्री कार्बोकैटायन है, ये कैसा है, मिथाइल कार्बोकैटायन है, और इसके ऊपर सी सी एल तीन आ गए दोस्तों, ये माइनस आई आ गया, सी एफ थ्री तीन आ गया दोस्तों, ये भी माइनस आई आ गया। तो इसका मतलब सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी मिलेगी, फर्स्ट की मिलेगी, जिसमें प्लस वाले लगे हुए हैं, प्लस वाले कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करेंगे, माइनस वाले डिक्रीज करेंगे। तो कौन सा आंसर मिला दोस्तों, फर्स्ट आंसर। ठीक है, इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है आपको, सवाल नंबर इलेवन क्या कहता है दोस्तों, ग्यारह नंबर सवाल। फोर स्ट्रक्चर आपको दे रखी है, four four structure are given in option one to four. ठीक है, इसको आपको ध्यान से देखना है। इसमें से ये पूछा गया है कि एरोमेटिक कंपाउंड कौन है, तो एरोमेटिक कौन है दोस्तों, इसको देखिए गौर से, ये कैसी है, एट पाई इलेक्ट्रॉन है इसके पास। एरोमेटिक के लिए आपको पता है क्या होना चाहिए दोस्तों, हकल रूल क्या कहता है, साइक्लिक होनी चाहिए, प्लेनर होनी चाहिए, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन होना चाहिए और four n plus two pi electron को फॉलो करना चाहिए। इसका मतलब वो क्या है, एरोमेटिक है।
एंटी एरोमेटिक के लिए साइक्लिक होना चाहिए, प्लेनर होना चाहिए, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन होना चाहिए, बट फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन को फॉलो करना चाहिए। वो कैसी है? एंटी एरोमेटिक है। और नॉन एरोमेटिक की अगर अपन बात करें तो क्या होना चाहिए? नॉन एलिसाइक्लिक होना चाहिए, नॉन प्लेनर होना चाहिए और अनकंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन होना चाहिए, ठीक है। और अगर अपन बात करें any number of pi electron, यानी कि पाई इलेक्ट्रॉन कितने भी हो दोस्तों, ये भेरू बाबा होता है, कुछ भी चढ़ा दो खा लेगा बेचारा, नाराज नहीं होगा। इसका मतलब देखो ये कैसा है, एट पाई इलेक्ट्रॉन है, एट पाई इलेक्ट्रॉन है, नॉन प्लेनर है, इसका मतलब ये कैसी हो गई? नॉन एरोमेटिक, यानी कि होनी ये कैसी चाहिए थी? एंटी एरोमेटिक, बट ये कैसी हो जाती है दोस्तों? रूम टेम्परेचर पे टफ फॉर्म में मिलती है, इसका मतलब ये नॉन प्लेनर है। इसकी अगर अपन बात करें तो यहाँ पे भी sp3 hybridization है, ये बिना sp3 है फिर भी लोन पे कैसे है? नॉन प्लेनर है। ये देखो sp3 hybridization आ गया, इसका मतलब कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, तो ये ना एरोमेटिक है ना एंटी एरोमेटिक है, ये कैसी है? Non aromatic. ये देखिए दोस्तों कितना है, टू पाई इलेक्ट्रॉन है, टू पाई इलेक्ट्रॉन यानी कि पाई बॉन्ड कितने हैं? वन है, तो इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? दो, तो दो पाई इलेक्ट्रॉन, टू पाई इलेक्ट्रॉन हो गए दोस्तों, इसका मतलब ये एरोमेटिक है आपकी। इसमें देखिएगा दोस्तों ये पाई यानी कि lone pair of electron conjugation में पार्टिसिपेट कर रहा है, इसका मतलब ये पाई बॉन्ड बनेगा, पाई बॉन्ड बनेगा, यानी कि जब आप इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाकर देखोगे तो यहां पाओगे यहां डबल बॉन्ड है और इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज, देखो ये नेगेटिव चार्ज पाई इलेक्ट्रॉन में कन्वर्ट हो गया, इसका मतलब इसके पास फोर पाई इलेक्ट्रॉन हो गए, किसकी ओर इशारा कर रही है? एंटी एरोमेटिक की ओर, ठीक है। तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी हो गई? एरोमेटिक की होगी। और एरोमेटिक को आपको आइडेंटिफाई करना था कौन एरोमेटिक है, कौन सी है, थर्ड है, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो सवाल नंबर अपने को दे रखा है दोस्तों बारह नंबर सवाल क्या कहता है? सवाल कहता है दोस्तों कि ये अपने से पूछा गया है कि कौन सा एक अम्लीय हाइड्रोकार्बन है, which is an acidic hydrocarbon. सबसे ज्यादा एसिडिक कौन है दोस्तों? एसिडिक की अगर अपन बात करें तो देखो terminal alkyne more N atom के साथ में जब भी हाइड्रोजन अटैच होता है तो इसका मतलब वो एसिडिक है। कैसा होता है? More acidic. यहां पे अगर अपन बात करें तो देखो ब्यूटेन दे रखा है, क्या दे रखा है? ब्यूटेन। ब्यूटेन दे रखा है तो आप देख सकते हैं sp3 hybridization, और यहां पे बात करें तो sp3 hybridization, और यहां देखिए दोस्तों कौन सा है sp, यानी कि मोर एन एटम से अगर हाइड्रोजन अटैच है तो उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि एसिडिक स्ट्रेंथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेटेड बेस के। कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी जितनी ज्यादा होगी इसका मतलब उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ दोस्तों उतनी ज्यादा मिलेगी। इसका मतलब sp से है, यानी कि इसकी EN ज्यादा है, EN जिसकी EN ज्यादा होगी उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज स्टेबल रहेगा। EN कितनी होती है दोस्तों? sp hybridization carbon की अगर अपन बात करें तो EN होती है सवा तीन, कितनी? 3.25। डबल बॉन्ड की जब भी बात आ जाती है तो दोस्तों इसकी EN कितनी होती है?
ईएन की अगर अपन बात करें तो पौने तीन होती है दोस्तों, यानी कि 2.75। और आपको पता है sp3 की अगर अपन बात करें तो ढाई यानी कि 2.5 होती है दोस्तों, ठीक है। तो सबसे ज्यादा एसिडिक हाइड्रोजन कौन रखेगा? थर्ड रखेगा। कौन सा भला? थर्ड रखेगा, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है? सवाल नंबर अपने पास है थर्टीन, वन थ्री नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों? पहली प्यारा सा सवाल देखो, पहले एरोमेटिक का पूछा गया, अब एंटी एरोमेटिक की बात हो रही है, ठीक है। बिल्कुल एनसीईआरटी बेस पे पेपर है दोस्तों, जो सवाल अपने JEE मेंस के लायक हैं वही सवाल है, बिल्कुल एनसीईआरटी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो which of the following will show anti aromatic compound. अब देखो ये कैसा है, नॉन एरोमेटिक है। ये कैसा है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, एरोमेटिक है। इसकी बात करें तो देखो कैसा है, फोर पाई इलेक्ट्रॉन है, बट यहाँ पे क्या है, sp3 hybridisation है दोस्तों, तो इसका मतलब ये कैसा हो गया, नॉन एरोमेटिक हो गया, ठीक है। ये देखो साइक्लिक है, प्लेनर है, four pi electron, four n pi electron rule को फॉलो कर रही है, इसका मतलब ये कैसी है, एंटी एरोमेटिक है। कैसी है, एंटी एरोमेटिक है दोस्तों। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, फोर्थ आंसर। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है अपने को, 14 नंबर सवाल। देखिएगा दोस्तों क्या कहा गया है, which of the following resonating structure of one methoxy one three butadiene दे रखी है, वन मेथोक्सी, ठीक है, एथोक्सी, सॉरी एथोक्सी दे रखा है अपने को, C H two double bond C H C H double bond C H और वन नंबर पे क्या लगा दो दोस्तों, एथोक्सी लगा दो। ये दे रखा है वन टू थ्री फोर। अब अपने पता है दोस्तों जब भी अपने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की स्टेबिलिटी देखी जाती है तो सबसे पहले क्या देखा जाता है, नॉन पोलर। नॉन पोलर यानी कि नॉन चार्जेबल स्ट्रक्चर, ऐसी स्ट्रक्चर जिसके ऊपर कोई चार्ज ना हो उसे अपन क्या बोलते हैं, नॉन पोलर, ठीक है, यानी कि non polar non chargeable structure. उसके बाद में अपन क्या देखते हैं दोस्तों, पोलर देखते हैं, पोलर जिसके ऊपर पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज डेवलप हो जाए। उसके बाद में अपन क्या देखते हैं, जिसका ऑक्टेट क्या हो दोस्तों, कंप्लीट हो। जिसका ऑक्टेट कंप्लीट होगा उसकी स्टेबिलिटी क्या होती है, ज्यादा होती है। एक क्या दे रखा है, ऑक्टेट अनकंप्लीट, ठीक है, ऑक्टेट क्या हो, अनकंप्लीट हो, तो उसकी स्टेबिलिटी क्या होती है दोस्तों, कम होती है। उसके बाद में ये देखते हैं कि negative charge more EN atom पे प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में देखते हैं कि negative charge less EN atom पर प्रेजेंट होना चाहिए। उसके बाद में ये देखा जाता है कि पॉजिटिव चार्ज कहाँ अच्छा लगता है दोस्तों, लेस ईएन एटम पर अच्छा लगता है। और पॉजिटिव चार्ज अगर कहाँ है दोस्तों, मोर ईएन एटम पर है और उसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, इसका मतलब बहुत जबरदस्त घाटा लगा है, अंबानी जी कंगाल हो गए।
स्वाभाविक सी बात है दोस्तों, बहुत जबरदस्त घाटा, यानी कि पॉजिटिव चार्ज किसके ऊपर आ गया, मोरियन एटम पे आ गया, लेकिन ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होना चाहिए तब है, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पे देखिए सबसे पहले नॉन पोलर है क्या कोई, उसी की स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होगी। इसके ऊपर देखो चार्जेबल स्ट्रक्चर है, ये भी चार्जेबल है। यहाँ देखिए दोस्तों ऐसी स्ट्रक्चर जिसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है उसकी स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होगी। उसके बाद में क्या देखते हैं, जिसका ऑक्टेट कंप्लीट है उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। देखो इसमें इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, इसके पास सिक्स इलेक्ट्रॉन है, इसके पास भी सिक्स इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब इन दोनों का नहीं है। इसके बाद में कौन आएगा, फर्स्ट आएगा, यानी कि थर्ड, थर्ड के बाद में कौन आएगा, फर्स्ट। सेकंड और फोर्थ में से कौन आएगा, फोर्थ, और उसके बाद में सेकंड सबसे लीस्ट स्टेबल है। सेम ईएन वाले एटम के ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव अगर पास पास आ जाते हैं तो उनमें रिपल्शन होता है और वो स्ट्रक्चर क्या मानी जाती है, लीस्ट स्टेबल मानी जाती है। तो ये दोनों ही लीस्ट स्टेबल हैं दोस्तों। लेकिन यहां देखिए नेगेटिव चार्ज एक तो लोन पेयर किसके पास आ गया दोस्तों, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, एक नहीं दोस्तों दो दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। तो ये ऑक्सीजन का लोन पेयर और नेगेटिव चार्ज पास पास आ गए, इनमें ज्यादा रिपल्शन होगा, इसलिए इसकी स्टेबिलिटी क्या हो गई, सबसे कम हो गई, ठीक है। तो अपने से मोस्ट स्टेबल पूछा गया था, कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर की ओर इशारा हुआ। यस नो, यस। देखिएगा दोस्तों नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो 15 नंबर सवाल अपने क्या कहता है, सवाल नंबर 15 देखिएगा क्या कहता है। कहता है दोस्तों कार्ब एनायन आ गया, पहले कार्ब कैटायन आया फिर कार्ब एनायन आया है। The decreasing order of stability किसकी भला, कार्ब एनायन की। तो कार्ब एनायन आपको पता है कॉन्जुगेशन जितना ज्यादा होगा यानी कि रेजोनेंस जितना ज्यादा होगा उसकी स्टेबिलिटी उतनी क्या मिलती है दोस्तों, ज्यादा मिलती है। यानी कि नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी कैसे देखते हैं, रेजोनेंस नेगेटिव चार्ज अगर एरोमेटिसिटी में पार्टिसिपेट कर रहा है, किसमें, एरोमेटिक में, यानी कि नेगेटिव चार्ज के पार्टिसिपेट करने से एरोमेटिक हो रहा है तो उसकी स्टेबिलिटी क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। उसके बाद में अगर अपन बात करें तो नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है तो उसकी स्टेबिलिटी एरोमेटिक वाले से क्या रहेगी, कम रहेगी। उसके बाद में किसके अकॉर्डिंग देखेंगे, ईएन के अकॉर्डिंग देखेंगे। उसके बाद में माइनस वाले इंक्रीज करेंगे और प्लस वाले क्या कर देंगे दोस्तों, डिक्रीज कर देंगे। ये किसका ऑर्डर है, स्टेबिलिटी ऑफ कार्ब एनायन का ऑर्डर है दोस्तों। अब देखिए इसमें क्या है, थ्री डिग्री कार्ब एनायन है, ये देखिए कैसा है, टू डिग्री, इसमें देखो रेजोनेंस है, और ये कैसा है दोस्तों, वन डिग्री है। कैसा है, वन डिग्री। प्लस वाले क्या करेंगे, कार्ब एनायन की स्टेबिलिटी को डिक्रीज करेंगे। अब रेजोनेंस किसमें है, अनुनाद किसमें है दोस्तों, थर्ड में है, तो थर्ड की स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा है। उसके बाद में वन डिग्री की, उसके बाद में टू डिग्री की और उसके बाद में थ्री डिग्री की। थ्री डिग्री लिस्टेबल है, ठीक है, कार्ब एनायन की बात हो रही है। तो three four two one three one आ गया, इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकंड आंसर की ओर इशारा हुआ। यस नो। चलो इसी कड़ी में नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, वन सिक्स नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों क्या कहता है, बेंजीन। अब ये देखो बहुत ही प्यारा सवाल है दोस्तों, एनसीईआरटी का सवाल है ये, एनसीईआरटी का बॉन्ड लेंथ आपको पता होनी चाहिए कितनी होती है साहब।
बेंजीन पता नहीं ये कौन सा नशा करती है जो सबसे ज्यादा स्टेबल है दोस्तों, इसको किसका नशा है? रेजोनेंस का नशा है, अनुनाद का नशा है, ठीक है। तो बेंजीन में कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ की बात करें दोस्तों तो केकुले नाम का एक बंदा था जिसने सबसे पहले रेजोनेंस देखा था, और वो किस में देखा था? बेंजीन में ही तो देखा था, ठीक है। तो बेंजीन की जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर अपने बनाते हैं वो क्या बनाते हैं भला, यहाँ पाई इलेक्ट्रॉन पलक झपकते ही अपने पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ आ जाती है। यहाँ देखिए one two three four five six, यहाँ देखिए one two three four five six, मैंने नंबरिंग एक ही साइड से की है, लेकिन यहाँ देखो वन और टू के बीच में डबल बॉन्ड है, यहाँ पे देखिए वन और टू के बीच में सिंगल बॉन्ड है। इसका मतलब carbon carbon single bond bond length कितनी होती है दोस्तों? वन पॉइंट फाइव फोर एंगस्ट्रॉन्ग होती है। और पीएम में लिखोगे दोस्तों तो एनसीईआरटी में पीएम में भी लिखा हुआ है, पिकोमीटर में लिख सकते हो आप, ठीक है। कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन की बात करें तो वन पॉइंट थ्री फोर एंगस्ट्रॉन्ग होती है, पिकोमीटर में भी लिख सकते हो, पॉइंट हटा दो। कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन की अगर अपन बात करें तो वन पॉइंट टू जीरो एंगस्ट्रॉन्ग होती है, यही होती है दोस्तों। तो अब यहाँ पे बेंजीन की बात हो रही है, तो बेंजीन में क्या है दोस्तों? रेजोनेंस है, यानी कि ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एक जगह पर लोकलाइज्ड नहीं है, क्या है भला? Delocalisation of pi electron, ये घूमती रहती है दोस्तों। तो सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर, डबल बॉन्ड में सिंगल बॉन्ड के करेक्टर, इसका मतलब जैसे ही अपने इसका रेजोनेटिंग हाइब्रिड बनाएंगे दोस्तों, क्या है कि पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी पूरी रिंग में रोटेट हुई, रोटेट हुई, इसका मतलब सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर, डबल बॉन्ड में सिंगल बॉन्ड के करेक्टर आए, तो क्या आया दोस्तों? ना वो सिंगल बॉन्ड वाली रही ना वो डबल बॉन्ड वाली रही, इसलिए ना तो वो सिंगल बॉन्ड वाली है ना वो डबल बॉन्ड वाली है, इसलिए बेंजीन में कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ कितनी मानी जाती है? वन पॉइंट थ्री नाइन एंगस्ट्रॉन्ग मानी जाती है दोस्तों, ठीक है। तो बहुत ही प्यारा सा सवाल था ये, वन पॉइंट थ्री नाइन एंगस्ट्रॉन्ग मानी जाती है, ठीक है। इसी कड़ी में आगे सवाल की बात करें तो अपने को सवाल नंबर दे रखा है दोस्तों सेवनटीन नंबर सवाल। देखिएगा दोस्तों क्या कहता है कि among the following which is least acidic, सबसे कम अम्लीय कौन है, ठीक है, सबसे कम अम्लीय, इसका मतलब देख लो, एक तो अपने को पैरानाइट्रोफिनोल दे रखा है दोस्तों, पैरानाइट्रोफिनोल, यहां पे OH दे रखा है और यहां पे पेरा पे NO2 लगा रखा है। यहां पे अगर अपन बात करें तो दोस्तों क्या दे दिया, पैराक्लोरोफिनोल, यानी कि OH दे दिया और पेरा पे Cl लगा दिया। एक क्या लगा दिया दोस्तों, ऑर्थो पे ऑर्थोनाइट्रोफिनोल, ठीक है। ये अपने को पता है कि ऑर्थोनाइट्रोफिनोल जो है वो पैरानाइट्रोफिनोल से क्या होता है दोस्तों, होना चाहिए था ज्यादा लेकिन होता है कम। कौन सा ज्यादा होता है, paranitrophenol is more acid than orthonitrophenol, क्योंकि ऑर्थोनाइट्रोफिनोल में हाइड्रोजन निकलने से पहले क्या हो जाती है दोस्तों, हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है, और हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ पेरा वाले से कम हो जाती है, ठीक है। तो ये जीओसी का सवाल है, एसिडिक स्ट्रेंथ।
और ये क्या दे रखा है, पेरा क्रिसोल, ऑर्थोक्रिसोल दे दिया। क्रिसोल का मतलब क्या होता है दोस्तों, OH और यहाँ पे CH3, phenol के साथ में ऑर्थो पे CH3 लगा दोगे तो उसे अपन क्या बोलेंगे, क्रिसोल नाम दिया गया है। यानी कि ऑर्थो मिथाइल फिनोल को क्या नाम है, क्रिसोल नाम होता है दोस्तों, ठीक है। तो ये प्लस वाला आ गया, और प्लस वाले क्या करते हैं, एसिडिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज करते हैं या डिक्रीज, डिक्रीज करते हैं, ठीक है। ये हाइपर कॉन्जुगेशन शो कर रहा है, इसलिए मैंने लिखा है प्लस एच, प्लस एच भी होता है इसका, और क्या होता है, प्लस आई। तो अपन बोलते हैं कि एसिडिक स्ट्रेंथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप के, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप के। माइनस वाले एसिडिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज करते हैं, प्लस वाले डिक्रीज करते हैं, तो सबसे लीस्ट एसिड कौन सा होगा, प्लस वाला, ठीक है। कौन सा हुआ, प्लस वाला। तो सबसे ज्यादा कौन मिलेगा, पैरानाइट्रोफिनोल, उसके बाद में ऑर्थोनाइट्रोफिनोल, फिर क्लोरोफिनोल, और सबसे कम कौन मिला दोस्तों, ऑर्थोक्रिसोल। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है दोस्तों, 18 नंबर सवाल देखिएगा। 18 नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो most basic among the following is, most basic कौन सा है, बेसिक स्ट्रेंथ की अगर अपन बात करें दोस्तों तो सबसे ज्यादा बेसिक कौन सा होता है, carbon double bond N H और एन एस टू। ग्वाइनिडीन बना सकते हो, इधर भी मैं एन एस टू लगा दूं तो ये क्या होता है, ग्वाइनिडीन होता है, ठीक है। सबसे ज्यादा बेसिक यही होता है, क्यों, क्योंकि ये प्लस वाले हैं, दोनों के दोनों किसका काम कर रहे हैं, प्लस वाले। इसका मतलब ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन सबसे जल्दी डोनेट करेगा, ठीक है, यही सबसे जल्दी डोनेट करेगा। उसके बाद में क्या आता है दोस्तों, उसके बाद में ये देखते हैं कि प्लस आई वाले क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे, माइनस आई वाले क्या कर देते हैं, डिक्रीज कर देते हैं। उसके बाद में ई एन देखी जाती है, ठीक है। ई एन जिसकी ज्यादा होगी, ई एन जिसकी ज्यादा होगी इसका मतलब उतना ही कंजूस होगा, लोन पेयर डोनेट करने में उतना ही हिचकिचाएगा, ठीक है, तो देने की प्रवृत्ति उतनी कम हो जाएगी। उसके बाद में ये देखते हैं कि लोन पेयर इन रेजोनेंस, अगर लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है तो उसकी बेसिक स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। उसके बाद में देखते हैं कि अगर lone pair in aromaticity, aromatic में पार्टिसिपेट कर रहा है तो उसकी बेसिक स्ट्रेंथ क्या होती है, सबसे कम होती है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो एनिलीन दे रखा है, एनिलीन में देख लो क्या है भला, रेजोनेंस है, देख सकते हैं आप एन एस टू, इसका लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है दोस्तों, कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट कर रहा है। पैरा मिथाइल एनिलीन दे दिया दोस्तों, इस पे फिर भी प्लस वाला आ गया एन एस टू, लेकिन कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट कर रहा है। यहाँ पे पेरा पे क्या लगा दोगे, सी एस थ्री, लेकिन इसकी ज्यादा है, क्यों, क्योंकि प्लस वाले इंक्रीज करेंगे, माइनस वाले डिक्रीज करेंगे। बेंजिल एमीन की सबसे ज्यादा हुई दोस्तों। बेंजिल एमीन किसको बोलते हैं, बेंजाइल। बेंजाइल यानी कि टोलुइन में से सिंगल हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दें, यानी कि वहां से हटा दें, उसका रेडिकल बना दे, तो उस ग्रुप को क्या बोला जाता है, बेंजाइल।
बेंजिल हिंदी में बात करें तो, ठीक है। और यहाँ पे आपने NH2 लगा दिया तो इसका नाम क्या हो गया, बेंजाइल एमीन। अब इसका लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन देखो कॉन्जुगेशन में जा रहा है क्या नहीं जा रहा, तो सबसे ज्यादा बेसिक स्ट्रेंथ इसी की मिलेगी। फिर क्या दे दिया दोस्तों, पैरा नाइट्रो एनिलीन दे दिया, और पैरा नाइट्रो एनिलीन इसका मतलब माइनस वाले क्या करेंगे, बेसिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करेंगे, प्लस वाले इंक्रीज करेंगे। तो नाइट्रो दे दिया, इसका मतलब क्या हो गया, माइनस एम, और माइनस एम वाले क्या करते हैं, बेसिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करेंगे। तो यही ऑर्डर आ जाएगा दोस्तों। सबसे ज्यादा पूछा था आपसे मोस्ट बेसिक कौन सा है, बेंजाइल अमीन है, ठीक है। तो कौन सा आंसर, थर्ड आंसर। इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को सवाल नंबर दे रखा है 19 नंबर सवाल क्या कहता है दोस्तों, which one of the following species is most stable. तो मोर स्टेबल कौन सा है दोस्तों, देख सकते हैं सबसे ज्यादा, यानी कि प्लस वाले तो क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, माइनस वाले डिक्रीज करते हैं। तो देखिएगा दोस्तों क्या कह रहा है, ये माइनस वाला है, ये सी सिक्स एच फोर, यानी कि आप क्या बनाइए, बेंजीन बनाइए साहब। यहाँ पे क्या है, बेंजाइलिक है, बेंजाइलिक कार्बोकैटायन दे रखा है, और उसके पेरा पे क्या लगा दो, NO2 लगा दो, और फिर आपको क्या लगा दो, पेरा पे अगर अपन बात करें CH2 positive charge, और यहाँ पे क्या लगा दिया दोस्तों, CH3 लगा दिया, और फिर आपने Cl लगा दिया दोस्तों, क्या लगा दिया, CH2 positive charge, और यहाँ पे Cl लगा दिया, और यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या लगा दिया दोस्तों, CH2 positive charge OCH3 लगा दिया। OCH3 का कौन सा इफेक्ट होता है दोस्तों, प्लस एम होता है। तो प्लस वाले क्या करेंगे, कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करेंगे दोस्तों, कॉन्जुगेशन, यस नो। तो सबसे ज्यादा मोर स्टेबल कौन सा हुआ दोस्तों, OCH3 का प्लस एम होता है, ठीक है। उसके बाद में किसका नंबर आएगा, CH3। CH3 का कौन सा इफेक्ट होता है, प्लस एच, और Cl का कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, माइनस आई इफेक्ट है। हालांकि इसका प्लस एम भी होता है, लेकिन minus I is more dominate than plus M, यानी कि माइनस आई का प्रभाव क्या होता है, ज्यादा होता है। मोरियन एटम किसी को इलेक्ट्रॉन देना पसंद नहीं करते। ये क्या है दोस्तों, माइनस एम वाला है। तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी पूछी गई थी किसकी है, फोर्थ की। प्लस वाले इंक्रीज करेंगे, माइनस वाले डिक्रीज करेंगे। इसी कड़ी में आगे बात करें तो दो जीरो नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों क्या कह रहा है। अभी जो अपने पिछले सवाल में जो ऑर्डर लिखा था उसी के अकॉर्डिंग ये सवाल है दोस्तों, बेहद प्यारा सवाल, देख सकते हैं आप, एनसीईआरटी बेस पे सवाल है, basic strength order of following. तो इसमें देखिए सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन हो रहा है, इसका मतलब क्या हो गया दोस्तों, एरोमेटिक हो गया। तो एरोमेटिक में जा रहा है तो इसका मतलब बेसिक स्ट्रेंथ सबसे कम मिलेगी। इसमें देखो ईएन के अकॉर्डिंग हो गया दोस्तों, कैसा है, sp2। इसमें कहीं कॉन्जुगेशन में है, नहीं है। इसमें देखो इसमें क्या है, कॉन्जुगेशन है। तो एक तो एरोमेटिक में जा रहा है और एक रेजोनेंस में जा रहा है, इसका मतलब बेसिक स्ट्रेंथ किसकी ज्यादा हुई, जिसमें कॉन्जुगेशन है। जिसमें एरोमेटिक है, एरोमेटिक हो रहा है, कॉन्जुगेशन तो दोनों में ही है, लेकिन इसमें एरोमेटिक हो रहा है तो एरोमेटिक की बेसिक स्ट्रेंथ सबसे कम होगी, लिस्ट बेस होगा वो। उसके बाद में कौन आया, फोर्थ।
इन दोनों में देखो प्लस वाले इंक्रीज करेंगे, sp3 hybridisation है और ये sp2 है, इसका मतलब EN जिसकी ज्यादा होगी वो उतना ही कंजूस होगा, इसका मतलब थर्ड की ज्यादा होगी बेसिक स्ट्रेंथ, तो उसके बाद में सेकंड की। देख लो दोस्तों कौन सा ऑर्डर आ गया, third second fourth one, third second fourth one, सबसे ज्यादा कौन सा मिलेगा, थर्ड मिलेगा। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को सवाल नंबर कौन सा दे रखा है, 21 नंबर सवाल। क्या कहता है दोस्तों सवाल, which of the following is the most stable। Most stable की बात हो रही है दोस्तों, सर्वाधिक स्थायी कौन सा है, एल्कीन की बात आ गई तो अल्फा एच जितने ज्यादा होंगे उसकी स्थायित्व उतना ही क्या मिलेगा दोस्तों, ज्यादा मिलेगा। इसके पास अल्फा हाइड्रोजन दो हैं, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन की बात करें तो पांच हैं, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं दोस्तों, छह हैं, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन की बात करें तो कितने हैं दोस्तों, दो हैं। तो जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन सर्वाधिक होंगे उसी का स्थायित्व क्या मिलेगा, सबसे ज्यादा मिलेगा। तो किसका स्थायित्व ज्यादा मिलेगा दोस्तों, जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है। ठीक है, तो अल्फा हाइड्रोजन जिसके पास इतने ज्यादा होंगे उसी की स्टेबिलिटी उतनी ही क्या मिलेगी, ज्यादा मिलेगी। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं, क्या दे रखा है दोस्तों, 22 नंबर सवाल क्या कहता है दोस्तों, which of the following molecule in pure form is unstable of room temperature। अब अपने को पता है कि रूम टेम्परेचर पे कौन अनस्टेबल होता है, anti aromatic compound room temperature पे लेस स्टेबल है, अनस्टेबल है। ठीक है, तो इसका मतलब एरोमेटिक और नॉन एरोमेटिक जो है वो स्टेबल है। सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी मिलती है, एरोमेटिक की, उसके बाद में बात करें तो नॉन एरोमेटिक की। ठीक है, उसके बाद में एंटी एरोमेटिक देखो ये क्या है, ये नॉन एरोमेटिक है, फोर पाई इलेक्ट्रॉन दे रखा है, बट कैसा है, sp3 hybridisation है, तो ये कैसा रहेगा, नॉन एरोमेटिक नॉन प्लेनर है। ये देखो फोर पाई इलेक्ट्रॉन है और फोर पाई इलेक्ट्रॉन कैसी हो गई, एंटी एरोमेटिक हो गई दोस्तों। ये रूम टेम्परेचर पर डाइमर फॉर्म का निर्माण कर लेती हैं, यानी कि दो रिंग आपस में अटैच हो जाती हैं, एक दूसरे की हो जाती हैं, तो किसका निर्माण कर लेती हैं, डाइमर बनेगी। ठीक है, इसलिए ये कैसी है दोस्तों, प्योर रूप से अनस्टेबल है। कैसी है, अनस्टेबल। ये पाई, ये पाई, यहां से पाई ब्रेक हो गया, ये आपस में एक दूसरे की हो गई, इसका मतलब नॉन एरोमेटिक कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाती है। इसका मतलब फोर पाई इलेक्ट्रॉन है, एंटी एरोमेटिक है, तो ये क्या मिलेगी, लेस स्टेबल। ये कैसी है, नॉन एरोमेटिक, ये कैसी है, एरोमेटिक है, तो सबसे लेस स्टेबल कौन सी मिली, सेकेंड। क्या है, एंटी एरोमेटिक। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, ट्वेंटी थर्ड नंबर सवाल क्या कहता है दोस्तों, ट्वेंटी थ्री। ये कह रहा है कि बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर पूछा गया है, प्लस वाले इंक्रीज करेंगे, माइनस वाले डिक्रीज करेंगे। सी एस थ्री के ऊपर कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, ये प्लस एच है, ओ सी एस थ्री का प्लस एम है, एन ओ टू का कौन सा इफेक्ट है, माइनस एम है, तो सबसे ज्यादा किसकी बेसिक स्ट्रेंथ रहेगी दोस्तों? सेकंड की, उसके बाद में फर्स्ट की, उसके बाद में फोर्थ पे कुछ नहीं है, उसके बाद में थर्ड पे। ठीक है, तो बेसिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा किसकी मिली? सेकंड की, उसके बाद में फर्स्ट की, फोर्थ की और थर्ड की। कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों? सेकंड आंसर की ओर इशारा हुआ, सेकंड आंसर आपने सही किया, बहुत बढ़िया किया। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा दे रखा है? 24 नंबर सवाल क्या पूछा गया है दोस्तों? Which of the following group has the highest minus M effect पूछा गया है दोस्तों। सबसे ज्यादा माइनस एम प्रभाव। अब माइनस एम प्रभाव का ऑर्डर आपको लिखाया जाता है दोस्तों। सबसे ज्यादा माइनस एम इफेक्ट किसका होता है? NO2 का, उसके बाद में CN का, उसके बाद में SO3H का, उसके बाद में कार्बोनिल कंपाउंड का यानी कि एल्डिहाइड का, उसके बाद में कीटोनों का, उसके बाद में अगर अपन बात करें तो क्या होता है दोस्तों? CO और OH का, ठीक है, और उसके बाद में लास्ट में किसका नंबर आता है दोस्तों? एमाइड का। ठीक है, एस्टर देना चाहते हो तो एसिड से पहले होता है क्योंकि OH का प्लस एम ज्यादा होता है OR से। तो सबसे ज्यादा हाईएस्ट माइनस एम इफेक्ट किसका है दोस्तों? NO2 का है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपने? सेकंड आंसर की ओर इशारा हुआ। इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा दे दिया दोस्तों? 25 नंबर सवाल। देखिएगा 25 नंबर सवाल क्या कह रहा है? Which of the following only minus M effect, जो अपने ऑर्डर लिखा था उसी में पूछा गया है दोस्तों कि माइनस एम इफेक्ट की कौन सी स्पीसीज है। तो देख लो दोस्तों कौन सा ग्रुप जो है वो माइनस एम है। इसमें देखिए ये माइनस एम है, क्या दे दिया? ये दे दिया आपको। माइनस एम किसको बोलते हैं? किसी कॉन्जुगेटेड सिस्टम से जुड़े परमाणु तथा आगे वाले परमाणु के बीच में डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड हो, अटैच एटम से नेक्स्ट एटम की ईएन ज्यादा हो, उसे क्या कहा जाता है? माइनस एम कहते हैं। कॉन्जुगेटेड सिस्टम होना चाहिए, मान लो अपने कॉन्जुगेटेड सिस्टम, तभी माइनस एम की बात आएगी। कॉन्जुगेटेड सिस्टम से अटैच एटम और नेक्स्ट एटम के बीच में मल्टीपल बॉन्ड हो या डबल बॉन्ड हो या ट्रिपल बॉन्ड हो, अटैच एटम से नेक्स्ट एटम की ईएन ज्यादा हो तो उसे इफेक्ट कौन सा हुआ? माइनस एम प्रभाव हुआ। ठीक है, तो ये माइनस एम है लेकिन ओ आर दे दिया तो प्लस एम हो गया। प्लस एम किसे बोलते हैं? कॉन्जुगेटेड सिस्टम से अटैच एटम के पास नेगेटिव चार्ज या लोन पेयर है तो उसे क्या कहेंगे दोस्तों? प्लस एम कहेंगे। तो ये प्लस एम हो गया, ये प्लस एम, ये माइनस एम, ये कीटोन दे दिया माइनस एम, इसका मतलब ये ग्रुप माइनस एम का नहीं है। Cl का कौन सा इफेक्ट है? माइनस आई, इसका कौन सा इफेक्ट है? माइनस एम, और NH2 का कौन सा इफेक्ट होता है? Plus M. NO2, CN और SO3H, ये कौन सा है दोस्तों? माइनस एम है। COOH minus M है, OH का कौन सा इफेक्ट हो गया? प्लस एम, इसका कौन सा है? माइनस एम, इसका मतलब एक कोई प्लस एम वाला आ गया, इसका मतलब कौन सा है दोस्तों, कौन सा ग्रुप ऐसा है ओनली माइनस एम शो करेगा, तो माइनस एम ये वाला है। माइनस एम के साथ साथ आपको पता है ये माइनस आई भी शो करता है, ठीक है, but minus M more effective than minus I.
नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा दे दिया आपको, 26 नंबर सवाल, बेहद प्यारा सा सवाल है। देखो, which of the following ion, ion दे रखे हैं आपको, most stable of each the pair of ion, ठीक है, दो दे रखे हैं, इन दोनों में से कौन ज्यादा स्टेबल है। इसकी बात करें तो ये sp2 hybrid पे है और ये sp पे है, इसका मतलब जिसकी EN ज्यादा उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा। तो पहले में कौन आया दोस्तों, B आया। दूसरे की अगर अपन बात करें तो देखो इसमें भी कॉन्जुगेशन, इसमें भी, इसमें भी कॉन्जुगेशन, कौन सा कॉन्जुगेशन, इसमें भी कॉन्जुगेशन और इसमें भी कॉन्जुगेशन, यानी कि ये नेगेटिव यहाँ पे और ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे आ जाएगा, ये नेगेटिव यहाँ पे और ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे, ये रिंग के साथ कॉन्जुगेशन, इसमें थोड़ा सा कॉन्जुगेशन, तो जिसमें जितना ज्यादा कॉन्जुगेशन उसकी स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा। इसमें देखो, इसमें कॉन्जुगेशन एलाइलिक है, ठीक है, लेकिन इसमें देखो ये कॉन्जुगेशन में गया और जाते ही क्या बना लिया दोस्तों, छा गया है बंदा, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन हो गए, और सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन किसकी ओर इशारा किया, एरोमेटिक का, इसका मतलब बी। तो देख लो दोस्तों बी ए बी किसमें है, B A B, B A B, यानी कि कौन सा आंसर हुआ दोस्तों, फोर्थ आंसर की ओर इशारा हुआ, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो सवाल नंबर अपने को कौन सा दे रखा है, 27 नंबर सवाल। क्या कहता है दोस्तों 27 नंबर सवाल ये दे रखा है कि which of the following group show plus M, plus M के साथ साथ माइनस आई शो करता हो। अब प्लस एम और माइनस आई दोनों शो करता हो, इसका मतलब कौन है, ये तो केवल minus M minus I show करता है दोस्तों। NO2 minus M के साथ साथ माइनस आई, सी Cl की बात करें तो प्लस एम के साथ साथ माइनस आई, CN की बात करें तो माइनस एम के साथ साथ माइनस आई। तो प्लस एम की बात हुई है तो कौन सा आ जाएगा, Cl आ गया, ठीक है। तो हेलोजन आपको पता है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जब भी अपन करवाते हैं तो प्लस एम के अकॉर्डिंग काम करता है, और जैसे अदरवाइज अगर देखते हैं तो ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है, बेंजीन रिंग पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डिक्रीज करता है, ठीक है। तो इसका कौन सा इफेक्ट है, प्लस एम के साथ साथ माइनस आई, इसका माइनस आई मोर इफेक्टिव होता है प्लस एम से। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो 28 नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों क्या कह रहा है, which of the following does not represent the correct stability order की बात हो रही है। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो आपको दे रखी है इसमें कौन ऐसा है जो सही निरूपित नहीं करता, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों कहानी क्या बयां करती है इनमें से। अब देखो इसमें मोर एटम के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, मोर एटम पे नेगेटिव चार्ज नहीं है, लेस एटम के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, मोर एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, बट ऑक्टेट कंप्लीट है, देख सकते हैं आप अष्टक पूरा है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा वो स्ट्रक्चर देखेंगे जो नॉन प्लेनर है, नॉन नॉन चार्जेबल है, यानी कि नॉन पोलर है, उसके बाद में पोलर, उसके बाद में नेगेटिव ऑक्टेट कंप्लीट, उसके बाद में octet incomplete, negative charge more in atom पे और positive charge less in atom पे अच्छा लगता है। यहाँ पे बात करें तो ऑक्टेट कंप्लीट है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, और इसमें नेगेटिव चार्ज और लोन पेयर एक दूसरे को रिपल्शन कर रहे हैं, तो ये तो लीस्ट स्टेबल हो गया दोस्तों, ये तो तीर गलत मार दिया, इधर होता तो सही होता है, इसका मतलब यही इनकरेक्ट हो गई, ठीक है।
यहाँ पे बात करें तो देखो सिक्स, ये क्या है, कॉन्जुगेशन है, वाह, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसे ही बोलते हैं। मोरियन एटम से नेगेटिव चार्ज मोरियन एटम पे ट्रांसफर हो, उसे अपन क्या बोलते हैं, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बोला जाता है दोस्तों, तुल्यांकी अनुनादी संरचनाएँ, ठीक है, जिसका हाइब्रिड में इक्वल कंट्रीब्यूट हो, ठीक है। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो ये बराबर है, सही दे रखा है। इसमें और इसमें अगर अपन बात करें तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, लेकिन यहाँ बीवी मिल गई, यानी कि बैक बॉन्डिंग हो गई। ये कह रहा था कि मैं बीवी कर लूंगा, ठीक है, बीवी दिला दूंगा, और यहाँ इसने दे दी, इसका मतलब क्या हो गया, ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, तो स्टेबिलिटी इसकी ज्यादा हुई। इसमें देखिए दोस्तों ये कैसी है, नॉन चार्जेबल स्ट्रक्चर है, और ये चार्जेबल हो गई, इसका मतलब ये भी सही है। तो इनकरेक्ट कौन सी थी, फर्स्ट, फर्स्ट अपना क्या आ जाएगा दोस्तों, आंसर आ जाएगा, इनकरेक्ट पूछी थी। 29 क्या कह रहा है दोस्तों, मिथाइल कार्ब धनायन दे रखा है और एक क्या दे रखा है, मिथाइल कार्ब एनायन दे रखा है। जियोमेट्री पूछी गई है, जियोमेट्री की अगर अपन बात करें तो अपने क्या दे दिया दोस्तों, एक तो सी एस थ्री पॉजिटिव और एक दे दिया सी एस थ्री नेगेटिव। इसमें हाइब्रिडाइजेशन कैसा है, एस पी टू, इसमें बात करें तो एस पी थ्री। यहाँ पे अगर इसकी ज्योमेट्री देखें तो ये कैसा आ जाएगा, H H H, trigonal planar structure हो गई। और इसकी अगर अपन बात करें तो यहाँ पे बात करें तो यहाँ नेगेटिव चार्ज है, एच है, एच है और एच है, ठीक है। ये कैसी हो गई, डिस्टर्ब ऑक्टाहेड्रल, यानी कि इसकी स्ट्रक्चर पिरामिडल हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे sp3 hybridisation दे रखा है तो इसकी ज्यामिति पूछी गई है, जियोमेट्री पूछी गई है। जियोमेट्री कैसी होती है, टेट्राहेड्रल होती है, यानी कि चतुष्फलकीय होती हैं। और इसमें क्या है दोस्तों, समतलीय त्रिकोणीय, ठीक है, यानी कि त्रिकोणीय समतलीय, तो टेट्राहेड्रल नहीं, रिस्पेक्ट में पूछा है तो रिस्पेक्टिवली, यानी कि पहले ट्राइगोनल प्लेनर उसके बाद में टेट्राहेड्रल। कौन सा आंसर दोस्तों, दूसरा आंसर मिल गया, ठीक है। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल अपने को दे रखा है, थ्री जीरो नंबर सवाल। क्या कहता है दोस्तों, थ्री जीरो नंबर सवाल देखिएगा, ये क्या पूछ रहा है, पी के ए पूछा गया है डिक्रीजिंग ऑर्डर में, पी के ए। अब आपको पता है कि जिसमें के ए इंक्रीज होगा वहां पे पी के ए क्या हो जाएगा दोस्तों, डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये तो आपका क्या है, एसिडिक स्ट्रेंथ है, और यहां पे पी के ए बढ़ती है तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, यहां पे बेसिक स्ट्रेंथ है, यानी कि उल्टा हो गया, ये एंटी लॉग होता है। और के बी की बात करता है तो इसका मतलब बेसिक स्ट्रेंथ की बात कर रहा है, के बी बढ़ती है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों, पी के बी क्या हो जाएगा, घट जाएगा, यही होता है। तो यहां देखिएगा दोस्तों किसकी बात कर रहा है, पी के ए का डिक्रीजिंग ऑर्डर पूछा गया है, इसका मतलब पी के ए सबसे ज्यादा किसकी है, ठीक है, वही पूछा गया है, यानी कि पी के ए सबसे ज्यादा किसकी है, इसका घटता हुआ क्रम, यानी कि किससे संबंध है इसका, बेसिक स्ट्रेंथ है, यानी कि एसिडिक स्ट्रेंथ देखो उसका ठीक उल्टा कर दो, यानी कि बेसिक स्ट्रेंथ देख लो।
ठीक है, तो बेसिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा किसकी है देख लो, लोन पेयर कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट करता है तो उसकी बेसिक स्ट्रेंथ कम मिलेगी। ठीक है, यहाँ पे बात करें तो sp3 hybridisation है, यहाँ पे लोन पेयर कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट कर रहा है, यहाँ पे कहीं नहीं कर रहा है, इसका मतलब sp2 carbon है, sp2 hybrid carbon है, तो इसका मतलब यहाँ पे हल्का सा माइनस आई महसूस करेगा। तो सबसे ज्यादा किसकी होगी बेसिक स्ट्रेंथ, फर्स्ट की, उसके बाद में थर्ड की, और सेकंड की क्या मिल जाएगी दोस्तों, कम मिल जाएगी। तो ये क्या है दोस्तों, के बी का ऑर्डर है। किसका, के बी का। अब पूछा क्या गया है, पी के ए पूछा गया है, इसका मतलब ये और ये एक ही बात है, पी के ए, यानी कि पी के ए जिसमें ज्यादा होगा तो इसका मतलब उसकी बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, और के ए ज्यादा होगा इसका मतलब उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, और पी के बी जिसका ज्यादा होगा इसका मतलब उसमें क्या होगा दोस्तों, बेसिक स्ट्रेंथ कम और एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। यस कनो, यहाँ पी के ए का डिक्रीजिंग ऑर्डर पूछा गया, इसका मतलब सबसे ज्यादा पी के ए किसका है, फर्स्ट का है। ठीक है, तो कौन सा ऑर्डर आ जाएगा, first third second, first third second, कौन आया, first third second, first third second. ठीक है, तो कौन सा आंसर मिल गया दोस्तों, ये आपको आंसर मिल गया थर्ड। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा दे रखा है, 31 नंबर सवाल। देखिएगा दोस्तों 31 नंबर सवाल क्या कह रहा है, वीकेस्ट बेस पूछा गया है, दुर्बलतम क्षार कौन सा है। ठीक है, तो देख लो दुर्बलतम क्षार की अगर अपन बात करें तो इसमें देखो सबसे प्रबल है ये, तो इसमें अगर अपन बात करें तो ये 2 डिग्री है, इससे भी ज्यादा मिलेगा, ये 2 डिग्री है, ये सबसे ज्यादा मिलेगा। और इसमें देखो दोस्तों जिसमें रेजोनेंस होगा उसकी बेसिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, सबसे कम हो जाएगी। तो बेसिक स्ट्रेंथ यानी कि इसमें क्या हो रहा है दोस्तों, रेजोनेंस हो रहा है, तो बेसिक स्ट्रेंथ कम हो गई, इसका मतलब सबसे वीकेस्ट बेस कौन सा मिला, थर्ड मिला। ठीक है, यहाँ पे अगर अपन बात करें तो दोस्तों ये 2 डिग्री है, ये भी 2 डिग्री है, वो 1 डिग्री है, लेकिन इसमें पीएच आ गई और हटके आ गई, अनुनाद नहीं है दोस्तों, रेजोनेंस नहीं है, लेकिन पीएच आ गई तो माइनस आई इफेक्ट शो करेगी। तो सबसे ज्यादा किसकी मिलेगी, फोर्थ की, उसके बाद में ये 2 डिग्री है और वो 1 डिग्री है, और सबसे लीस्ट कौन सा हो गया, थर्ड। ठीक है, इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, 32 नंबर सवाल। देखिएगा दोस्तों 32 नंबर सवाल क्या कह रहा है, कार्बेनाइन के स्थायित्व की बात हो रही है, decreasing order of stability, carbanion की बात हुई, जिसमें जितना ज्यादा अनुनाद उसका स्थायित्व उतना ही ज्यादा मिलेगा। इसमें देखो एक के साथ अनुनाद है, इसमें देखो दो दो के साथ अनुनाद है, इसमें भी देखो दोस्तों दो दो के साथ है, और इसमें देखो दोस्तों मजे हो गए इसके, तो तीन तीन के साथ रेजोनेंस है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी मिलेगी आपको, फोर्थ की मिलेगी। उसके बाद में इसमें दो के साथ रेजोनेंस है, इसमें भी दो के साथ रेजोनेंस है। ठीक है, तो बराबर होनी चाहिए नहीं, यहाँ पे हाइड्रोजन दे रखा है और हाइड्रोजन के लिए इंडक्टिव इफेक्ट जीरो होता है, और यहाँ पे सी एस थ्री दे रखा है, उसका कौन सा इफेक्ट होता है, प्लस आई। प्लस आई वाले क्या करेंगे, कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी को डिक्रीज करेंगे। क्या कर देंगे, डिक्रीज कर देंगे, डिक्रीज कर देंगे, इसका मतलब किसका स्थायित्व ज्यादा हुआ दोस्तों, थर्ड का ज्यादा हुआ। ठीक है, उसके बाद में सेकंड, इसमें दो बार कॉन्जुगेशन है, इसमें एक बार कॉन्जुगेशन है, तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी मिलेगी, फोर्थ की। उसके बाद में थर्ड आया, उसके बाद में सेकंड आया, उसके बाद में कौन आया, फर्स्ट। देख लो दोस्तों 4 3 2 1, यानी कि कौन सा आंसर की ओर इशारा हुआ, थर्ड आंसर की ओर इशारा हुआ।
ठीक है, चलो नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो 33 नंबर सवाल क्या पूछा गया है दोस्तों, मोस्ट बेसिक की पूछा गया है, यानी कि सबसे अत्यधिक क्षारीय कौन सा है दोस्तों, कौन सा कंपाउंड ऐसा है जो मोर बेसिक है। तो मोर बेसिक की अगर अपन बात करें तो लोन पेयर कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट कर रहा है तो डोनेटिंग नेचर क्या हो जाएगी दोस्तों, कम हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों क्या कर रहा है, लोन पेयर कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है, यहाँ पे लोन पेयर कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, इसका मतलब डोनेटिंग नेचर इसकी ज्यादा रहेगी। इसकी बात करें तो लोन पेयर दो दो लोगों के साथ कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है, इसका मतलब इसकी बेसिक स्ट्रेंथ सबसे कम मिलेगी। यहाँ पे बात करें तो दोस्तों ये भी कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है तो सबसे ज्यादा कौन सा हो गया, मोस्ट बेसिक की अगर अपन बात करें तो सेकंड हो गया, उसका लोन पेयर कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट नहीं कर रहा तो डोनेटिंग नेचर उसकी ज्यादा रहेगी। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, 34 नंबर सवाल देखिएगा। 34 नंबर सवाल क्या कहता है, अरेंज the above phenol, जितने अपने को फिनोल दे रखे हैं उसमें increasing order of P K B value पूछा गया है। इसका मतलब पी के बी पूछा गया है, इसका मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ पूछा गया है दोस्तों। यानी कि अपनी बात करें कि के ए एसिडिक स्ट्रेंथ है, एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट है, अगर ये ज्यादा होगा तो इसका मतलब क्या होगा, पी के ए क्या होगा दोस्तों, कम होगा, यानी कि एंटी लॉग है ये। यहाँ पे बात करें तो के बी आपको दे रखा है बेसिक स्ट्रेंथ के लिए, तो यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है तो इसका मतलब पी के बी क्या होगा दोस्तों, डिक्रीज होगा। इसका मतलब इन दोनों का आपस में 36 का आंकड़ा है। इसका रिलेशन किससे है, सीधा एसिडिक स्ट्रेंथ है। इसका मतलब पी के बी अगर जिसकी ज्यादा होगी तो इसका मतलब एसिडिक होगा, और अगर पी के ए ज्यादा होगी तो इसका मतलब वो क्या होगा, बेसिक होगा। तो उल्टे हैं एक दूसरे के। तो इस सवाल में देख सकते हैं दोस्तों क्या दे रखा है अपने को, यहाँ पे एसिडिक स्ट्रेंथ पूछा गया है। NO2 का कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, माइनस आई इफेक्ट है, यानी कि कौन सी पोजीशन पे है, मेटा पोजीशन पे, और मेटा पोजीशन पे मेसोमेरिक इफेक्ट, हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट नहीं होता, ओनली ऑन कौन सा इफेक्ट होता है दोस्तों, इंडक्टिव इफेक्ट होता है। तो यहाँ पे बात करें तो ये पेरा पोजीशन पे है, कौन सा इफेक्ट है, माइनस एम। इसकी बात करें तो ये भी ऑर्थो पोजीशन पे है और ये क्या है, माइनस एम इफेक्ट है। माइनस वाले एसिडिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज करेंगे, प्लस वाले डिक्रीज करेंगे। माइनस एम मोर डोमिनेट होता है कंपेयर टू माइनस आई के, इसका मतलब सेकंड और थर्ड की ज्यादा है फर्स्ट से। इन दोनों में से अगर अपन बात करें तो आपने पढ़ा है कि para nitrophenol is more acid than orthonitrophenol. क्यों भाई ऐसा क्यों हो गया? क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन निकलने से पहले हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो गई और हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो गई, इसका मतलब इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो गई, कम हो गई। अगर हाइड्रोजन निकलने के बाद में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती तो दोस्तों मजा आ जाता, क्यों? क्योंकि उसकी स्टेबिलिटी और बढ़ जाती, तो एसिड और ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है। इसका मतलब अकेला ये H ही तो है, इस H को निकलने से पहले इसने रोक लिया, इसका मतलब हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो हो रही है बट निकलने से पहले हो रही है, किसके, H निकलने के पहले हो रही है, इसका मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, डिक्रीज। जितना जल्दी H donate कर दिया जाएगा इसका मतलब वही उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ को रिप्रेजेंट करेगा।
इसलिए क्या हो जाता है, पेरा वाला ज्यादा क्या हो जाता है, एसिडिक हो जाता है। तो सबसे ज्यादा किसकी मिलेगी, सेकंड की। उसके बाद में किसका नंबर आएगा दोस्तों, थर्ड वाले का, क्योंकि इसका माइनस एम है और उसका माइनस आई है, तो माइनस एम मोर इफेक्टिव हो गया माइनस आई से। उसके बाद में कौन आएगा दोस्तों, फर्स्ट। उसके बाद में कौन आएगा, फोर्थ पे कुछ नहीं है। तो सबसे ज्यादा किसकी मिलेगी, second, third, second, third, first, four, यानी कि कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, अगर अपना आंसर की बात करें तो थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, 35 नंबर सवाल, बेहद ही प्यारा सा सवाल दे रखा है दोस्तों। पूछा गया alpha and beta are the correct order of bond length, यानी कि अल्फा और बीटा की बंध लंबाई का सही क्रम है। अब आपको पता है इसमें क्या है दोस्तों, अनुनाद है, रेजोनेंस है, यानी कि क्या दे रखा है, एसीटेट आयन दे रखा है, C S three C O oxygen के पास नेगेटिव चार्ज, ये यहाँ पे और ये यहाँ पे, इसमें क्या बनती है दोस्तों, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के पास नेगेटिव चार्ज। ठीक है, तो सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर, डबल बॉन्ड में सिंगल बॉन्ड के करेक्टर, इसका रेजोनेटिंग अपन हाइब्रिड बनाएंगे तो क्या बना देंगे दोस्तों कि इसमें क्या आ रहा है दोस्तों, सी एस थ्री सी, यहाँ पे ऑक्सीजन, यहाँ पे भी ऑक्सीजन, इसमें क्या बना देंगे, सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर, एक नेगेटिव चार्ज है तो दोनों के बीच में, या फिर हाफ नेगेटिव हाफ नेगेटिव भी लिख सकते हो आप। इसका मतलब इक्वल रहेगी ए और बीटा, यानी कि अल्फा और बीटा दोनों क्या रहेंगी दोस्तों, इक्वल रहेंगी due to due to equivalent resonating structure. ठीक है, तो नेक्स्ट कहानी की बात करें तो कौन सा दे रखा है, थर्टी फाइव नंबर सिक्स नंबर सवाल। थर्टी सिक्स नंबर सवाल क्या कर रहा है दोस्तों, पूछा गया है अपने से स्टेबल कार्बेनायन, कार्बेनायन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर पूछा गया है। माइनस वाले क्या करेंगे, इंक्रीज, प्लस वाले क्या कर देंगे, डिक्रीज कर देंगे। NO2 कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, NO2 का माइनस एम इफेक्ट है, C, Cl का माइनस आई इफेक्ट है, CS3 का प्लस एच इफेक्ट है, OCS3 का कौन सा इफेक्ट है, प्लस एम। इसका मतलब कार्बेनायन की स्टेबिलिटी को माइनस वाले इंक्रीज करेंगे, प्लस वाले डिक्रीज करेंगे। सबसे ज्यादा किसकी होगी, फर्स्ट की, उसके बाद में सेकंड की, उसके बाद में थर्ड की, उसके बाद में फोर्थ की। ठीक है, तो देख लो दोस्तों कौन सा आ जाएगा, वन टू थ्री फोर, यानी कि फर्स्ट आंसर की ओर इशारा हुआ और फर्स्ट आंसर राइट हुआ। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बढ़े तो कौन सा सवाल दे रखा है, थर्टी सेवन नंबर सवाल। क्या चाहता है दोस्तों, थर्टी सेवन नंबर सवाल, which of the following is not soluble in NaOH। NaOH यानी कि NaOH में सोल्यूबल नहीं है। NaOH में कौन सा सोल्यूबल नहीं है दोस्तों, जो एसिडिक हाइड्रोजन नहीं रखेगा। इसका मतलब जो टोटोमेरिज्म शो नहीं कर पाएगा। टोटोमेरिज्म अल्फा हाइड्रोजन के कारण ही होती है दोस्तों। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो NaOH में सोल्यूबल, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है, इसका मतलब नाइट्रो के घर पे एससी लगवा दो दोस्तों, गर्मी आ रही है तो नाइट्रो के घर पे एससी लगवा ही दो आज तो, यानी कि डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे एक तरफा मोहब्बत, यानी कि ये यहाँ पे और ये यहाँ पे नाइट्रो के घर पे एससी, यानी कि एससी नाइट्रो टोटोमेरिज्म हो गई दोस्तों। ये यहाँ पे क्या बन जाएगा, C S three C H double bond N O और ओ एच, और ये एक तरफा मोहब्बत वाला बॉन्ड यानी कि कोऑर्डिनेट बॉन्ड।
तो देख लो कौन सा सोल्यूबल नहीं है, जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन होगा इसके पास, इसका मतलब उसके पास एसिडिक हाइड्रोजन है, वो तो रिएक्शन कर लेगा, ठीक है, रिएक्शन कर लेगा, इसका मतलब वो सोल्यूबल है। इसमें देखिए थ्री डिग्री कार्बन दे रखा है और एक NO2 दे रखा है, इसका मतलब ये टोटोमेरिज्म शो नहीं कर सकता, नहीं कर सकता तो ये सोल्यूबल नहीं है, ये अपना आंसर रहेगा। इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है, इसके पास सबसे ज्यादा एसिडिक हाइड्रोजन है, इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकंड आंसर जो NaOH में सोल्यूबल नहीं है। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, 38 नंबर सवाल देखिएगा क्या कह रहा है, which of the following species is not electrophile in nature. Electrophilic in nature यानी कि इलेक्ट्रोफाइल कौन सा नहीं है दोस्तों, ये ढूंढना है आपको। BF3 कैसा है दोस्तों, ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, इसका मतलब ये कैसा रहेगा, इलेक्ट्रोफाइल रहेगा। इलेक्ट्रोफाइल NO2 कैसा है दोस्तों, इलेक्ट्रोफाइल। NH3 positive दोस्तों, ना ये इलेक्ट्रोफाइल ना ये न्यूक्लियोफाइल, क्यों? क्योंकि इसके पास एक लोन पेयर था वो भी किसी पे लुटा बैठा, इसका मतलब ना ये अब इलेक्ट्रोफाइल रहा ना ये न्यूक्लियोफाइल रहा। अमोनिया ये दोस्तों क्या है, NH3, NH3 जिसको सूंघने पर आंखों में आंसू आ जाते हैं, ज्यादा सूंघने पर घर वालों के आंखों में आंसू आ जाते हैं, तो ये है अमोनिया। ये अपना लोन पेयर इस पे लुटाएगा तो क्या बन जाएगा दोस्तों, NH4 positive बन गया। इसका मतलब क्या हो गया, अब ना इसके पास वेकेंट ऑर्बिटल है ना इसके पास लोन पेयर है, यानी कि ना ये इलेक्ट्रोफाइल है ना ये न्यूक्लियोफाइल है, तो कुछ नहीं है, इसका मतलब इलेक्ट्रोफाइल नहीं है, नहीं है तो ये आ जाएगा आंसर। और X positive आपको पता ही है क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है, ऑक्टेट अनकम्प्लीट है, ठीक है, तो कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर की ओर इशारा हुआ। चलो नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है, 39 नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों, अपने से क्या पूछा गया है 39 में कि which of the following group increase acidic strength of benzoic acid if it is place at the para position, ठीक है, यानी कि बेंजोइक एसिड की एसिडिक स्ट्रेंथ को कौन बंदा इंक्रीज करेगा जब वो पेरा पोजीशन पे हो, इसका मतलब माइनस वाले एसिडिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज करते हैं, प्लस वाले डिक्रीज करते हैं। NO2 कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, माइनस एम, OH कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, प्लस एम, ठीक है, और OCH3 कौन सा इफेक्ट है, प्लस एम, और CH3 कौन सा है, हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगा, इसका मतलब माइनस वाले एसिडिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज करेंगे तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, फर्स्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो फोर जीरो नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, बेसिक स्ट्रेंथ का सवाल है ये, यानी कि क्या पूछा गया है अपने से, के भी पूछा गया है दोस्तों, नेगेटिव चार्ज कॉन्जुगेशन यानी कि लोन पेयर और नेगेटिव चार्ज अगर कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट करता है तो स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है और डोनेटिंग नेचर कम हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ये कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है, यहाँ देखिए कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है क्या, नहीं कर रहा, यहाँ देखिए कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है क्या, नहीं कर रहा, यहाँ पे देखिए कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है क्या, जी हाँ।
इसका मतलब सेकंड और third is more basic than first and fourth. इन दोनों में से अपन कैसे डिसाइड करेंगे दोस्तों? ये भी वन डिग्री है, ये भी वन डिग्री है, यहाँ पे प्लस आई लगा हुआ है और यहाँ पे पीएच आ गई, पीएच इसका मतलब माइनस आई इफेक्ट हो गया, इसका मतलब किसकी ज्यादा होगी दोस्तों? Third is more basic than second. ठीक है, माइनस वाले एसिडिक बेसिक स्ट्रेंथ को क्या करेंगे? डिक्रीज करेंगे। इन दोनों में से देखिए दोस्तों, ये बेंजीन रिंग के साथ कॉन्जुगेशन कर रहा है और ये ऑक्सीजन के साथ कॉन्जुगेशन कर रहा है, तो देखिए यहाँ लेस ईएन एटम से मोर ईएन एटम पे नेगेटिव जा रहा है और यहाँ पे मोर ईएन एटम से लेस ईएन एटम पे जा रहा है, इसका मतलब मोर से लेस पे जाए तो स्टेबिलिटी डिक्रीज होती है, इसका मतलब डोनेटिंग पावर ज्यादा होगी। ठीक है, और यहाँ पे देखो लेस ईएन एटम से ऑक्सीजन के साथ में कॉन्जुगेशन कर रहा है, इसका मतलब क्या होगा दोस्तों, ये कॉन्जुगेशन कर रहा है तो इसकी स्टेबिलिटी इंक्रीज हो रही है, यानी कि ज्यादा इफेक्टिव ग्रुप हो गया ना ये खींचने वाला, इलेक्ट्रॉन अपनी ओर अट्रैक्ट करने वाला, इसका मतलब ये ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा खींचेगा तो इसका मतलब डोनेटिंग पावर कम हो जाएगी, तो सबसे ज्यादा कौन मिलेगा दोस्तों? थर्ड, उसके बाद में सेकंड, उसके बाद में किसका नंबर आएगा? फर्स्ट का, और फोर्थ की डोनेटिंग पावर सबसे कम होगी। तो कौन सा ऑर्डर आ जाएगा दोस्तों? थ्री सेकंड फर्स्ट फोर, यानी कि थ्री सेकंड फर्स्ट फोर की अगर अपन बात करें तो कौन सा आ गया? थर्ड आंसर आ गया। ठीक है, चलो इसी कड़ी में अपने सवाल दे रखा है 41 नंबर सवाल, बेहद ही प्यारा सा सवाल है दोस्तों। क्या पूछा गया अपने से? एरोमेटिक कंपाउंड। एरोमेटिक के लिए क्या होना चाहिए? साइक्लिक होना चाहिए, प्लेनर होना चाहिए, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन होना चाहिए, four N plus two pi electron को फॉलो करना चाहिए, तो वो क्या है? एरोमेटिक है। हकल रूल को फॉलो करेगा तो इसका मतलब वो एरोमेटिक है। यह देखिए दोस्तों sp3 hybridization हो गया, नॉन प्लेनर हो गया, इसका मतलब ये नॉन एरोमेटिक की ओर इशारा हो रहा है। इसमें देखिए दोस्तों, ये देखो क्या है, sp3 hybridization है, इसका मतलब ये भी क्या रहेगा, ये अपना नॉन एरोमेटिक रहेगा। यहां देखिए क्या है, फोर पाई इलेक्ट्रॉन है, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, तो किसकी ओर इशारा हुआ? एंटी की तरफ, एंटी एरोमेटिक है दोस्तों। और यहां देखिए pi sigma, pi sigma negative charge, तो कॉन्जुगेशन होगा, कॉन्जुगेशन होगा तो क्या मिल गया? सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, और सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन होते ही कैसा मिल गया अपने को? एरोमेटिक। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों? यही है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, ठीक है, और साइक्लिक है, प्लेनर है, सब कुछ रूल को फॉलो कर रही है, इसका मतलब ये क्या है दोस्तों? एरोमेटिक है। नेक्स्ट सवाल अपने को क्या दे रखा है, 42 नंबर सवाल दे रखा है दोस्तों। क्या कह रहा है 42 नंबर? ये पूछ रहा है कि बॉन्ड कौन सा मोर पोलर है, जिसमें ईएन में डिफरेंस जितना ज्यादा होगा इसका मतलब उसी की पोलरिटी सबसे ज्यादा होगी। कार्बन और हाइड्रोजन में से अगर अपन बात करें तो ईएन में डिफरेंस बिल्कुल कम है, क्यों? क्योंकि कार्बन की ईएन कितनी होती है दोस्तों? 2.5 होती है, और सीएल की ईएन कितनी होती है दोस्तों? 3 होती है, और बीआर की 2.8 होती है, और ऑक्सीजन की अगर अपन बात करें तो कितनी होती है दोस्तों? 3.5 होती है, 3.5 होती है।
और हाइड्रोजन की ईएन की बात करें तो 2.1 होती है। देख लो सबसे ज्यादा डिफरेंस किसमें मिलेगा दोस्तों, कार्बन और ऑक्सीजन की बॉन्ड लेंथ में मिलेगा, यानी कि बॉन्ड इन बॉन्ड लेंथ में मिलेगा। तो इसका मतलब डिफरेंस ईएन में जितना ज्यादा होगा इसका मतलब वो उतना ही ज्यादा पोलरिटी आएगा। Partially positive charge partially negative charge उतने ही ज्यादा क्या रहेंगे, जनरेट होंगे। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट सवाल, ये एनसीईआरटी का सवाल है दोस्तों, हूबहू एनसीईआरटी से उठाया हुआ एग्जाम्पल सवाल है दोस्तों। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, 43 नंबर सवाल। 43 नंबर सवाल क्या कहता है दोस्तों, सवाल अपना कहता है कि जो अपने को रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दे रखी है उसकी स्टेबिलिटी का ऑर्डर पूछा गया है, करेक्ट ऑर्डर पूछा गया है कि कौन सा स्टेबल है और कौन सा। तो ऑर्डर बता दो दोस्तों। सबसे पहले क्या देखेंगे, जिसका ऑक्टेट कंप्लीट है। देखो फर्स्ट स्ट्रक्चर जिसका ऑक्टेट क्या है दोस्तों, कंप्लीट है, यानी कि ऐसी स्ट्रक्चर जिसके ऊपर कोई चार्ज नहीं हो, ठीक है, यानी कि नॉन पोलर स्ट्रक्चर कहा जाता है इसे, नॉन चार्जेबल स्ट्रक्चर जिसकी स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा रहेगी। उसके बाद में अपन क्या देखते हैं, चार्जेबल स्ट्रक्चर, यानी कि पोलर स्ट्रक्चर जिसमें ऑक्टेट कंप्लीट हो उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, ऑक्टेट अनकंप्लीट है उसकी स्टेबिलिटी कम होगी। तो देखो ये सबसे ज्यादा आएगी। इनमें से दोनों में से देखो ऑक्टेट किसका कंप्लीट है, इसके पास देखो सिक्स इलेक्ट्रॉन है, इसके पास एट इलेक्ट्रॉन है। यहाँ पे देखो सिक्स इलेक्ट्रॉन है और इसके पास क्या है दोस्तों, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज दे रखा है, इसका मतलब कैसा इलेक्ट्रॉन है दोस्तों, सिक्स इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। चाहो तो आप इसके ऊपर नेगेटिव भी लगा सकते हो, ये भी हूबहू एनसीईआरटी का सवाल है। ना इसका ऑक्टेट कंप्लीट है ना इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, इसका मतलब क्या हो गया दोस्तों, और चाहो तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज लगा लो, नेगेटिव चार्ज लगा दोगे तो एट इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, और एट इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे तो ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है दोस्तों, और ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है इसका मतलब क्या होगा, ऑक्सीजन के पॉजिटिव चार्ज आ गए, इसका मतलब स्टेबिलिटी सबसे मिनिमम हो गई। तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी मोर ईएन एटम के ऊपर नेगेटिव चार्ज, उसके बाद में लेस ईएन एटम के ऊपर अगर पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए था, यहाँ मोर ईएन एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, इसका मतलब स्टेबिलिटी क्या हो गई, सबसे कम हो गई। तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी की अगर अपन बात करें तो फर्स्ट नॉन पोलर है, उसके बाद में किसका नंबर आएगा दोस्तों, सेकंड का, उसके बाद में किसका नंबर आएगा दोस्तों, थर्ड का नंबर आएगा, ठीक है। इसके ऊपर अगर अपन नेगेटिव लगा देते हैं तो भी एट इलेक्ट्रॉन, यानी कि कायदा तो यही कहता है कि इसके ऊपर क्या आना चाहिए था, नेगेटिव, ठीक है। तो नेगेटिव चार्ज आएगा तो इसका मतलब क्या होगा, इसके पास तो एट इलेक्ट्रॉन है बट मोर ईएन एटम का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है दोस्तों, तो लीस्ट स्टेबल होगा। कैसा होगा, लीस्ट स्टेबल होगा, तो सबसे कम स्थायित्व इसी का ही मिलेगा। तो क्या ऑर्डर आ जाएगा, one two three, one two three, ठीक है। तो देख लो वन टू थ्री कौन है दोस्तों, थर्ड आंसर। नेक्स्ट, इसी में अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, 44 नंबर सवाल। देखिएगा दोस्तों, बेहद ही प्यारा सा सवाल दे रखा है, हूबहू एनसीईआरटी का सवाल है दोस्तों। Which of the following pair of structure does not show the correct configuration of electron, यानी कि कौन से इलेक्ट्रॉनों संरचना का युग्म इलेक्ट्रॉनों का सही विन्यास को प्रदर्शित नहीं कर रहा, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करता है, यानी कि एक के ऊपर पार्शियली एक के ऊपर नेगेटिव पॉजिटिव लगा सकते हैं अपने, किधर भी कर दो, तोड़ दो, एक पे नेगेटिव आ जाएगा कार्बन पे, एक पे पॉजिटिव आ जाएगा, इसका मतलब ये तो इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट शो करता है। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो देखो ये भी इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट शो करता है, मोर एटम के ऊपर नेगेटिव चार्ज अच्छा लगता है, लेस एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज अच्छा लगता है, तो ये भी बात सही है। यहाँ देखिए दोस्तों मोर एटम के ऊपर नेगेटिव चार्ज अच्छा लगता है, मोर एटम यानी कि ये होना चाहिए था अपने पास, कार्बन कार्बन के पास क्या होना चाहिए था नेगेटिव, और इसके ऊपर क्या होना चाहिए था पॉजिटिव होना चाहिए था, लेकिन उल्टा कर दिया, लेस एटम के ऊपर क्या लगा दिया आपने नेगेटिव लगा दिया, इसका मतलब ये आपका इनकरेक्ट हो गया दोस्तों। ये क्या दे रखा है दोस्तों, हाइपर कॉन्जुगेशन दे रखा है, सी एच बॉन्ड इधर गया और ये नो बॉन्ड रेजोनेंस हुआ, इसके ऊपर नेगेटिव और यहाँ डबल बॉन्ड आया, इसका मतलब ये भी सही दे रखा है, तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, थर्ड आंसर की ओर इशारा हुआ, थर्ड क्या है इनकरेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, 45 नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों, 45 नंबर सवाल क्या कहता है, ये पूछ रहा है अपने से ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी, कार्बोकैटायन जो अपने को दे रखे हैं उसकी स्टेबिलिटी की बात हो रही है, यानी कि प्लस वाले इंक्रीज करेंगे माइनस वाले डिक्रीज कर देंगे, अल्फा हाइड्रोजन जितने ज्यादा होंगे उसकी स्टेबिलिटी उतनी क्या मिलेगी दोस्तों ज्यादा। तो सबसे ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन इसके पास कितने हैं, नाइन है, इसके पास कितने हैं सिक्स है, इसके पास थ्री है, इसके पास जीरो बटा सन्नाटा है। तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी आ जाएगी, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, यही ऑर्डर आ जाएगा दोस्तों, यानी कि फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, सेक्शन डी में बात करें तो क्या दे रखा है अपने को, देखिएगा दोस्तों इंटीजर टाइप सवाल दे रखे हैं। पूछा क्या गया है, फाइंड आउट ऑफ बेंजिलिक का हाइड्रोजन पूछा गया है। बेंजिलिक किसको बोलते हैं दोस्तों, बेंजिलिक का हाइड्रोजन की बात करें तो ये अपने को क्या दे रखी है, बेंजीन, और बेंजीन के ऊपर अगर सी एस थ्री लगा रखा है तो ये कौन सा कार्बन है, अल्फा कार्बन, और इससे अटैच हाइड्रोजन क्या होंगे दोस्तों, अल्फा हाइड्रोजन होंगे। तो अल्फा हाइड्रोजन इसके पास कितने हैं, थ्री हैं, तो ये क्या है, बेंजाइलिक का हाइड्रोजन है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो टोलुइन में से एक हाइड्रोजन को हटा दे तो उस ग्रुप को भी क्या बोला जाता है, बेंजाइल ग्रुप बोला जाता है। तो यहाँ अपन देख सकते हैं कि डबल बॉन्ड का ठीक पड़ोसी कार्बन क्या है, अल्फा कार्बन, वो सारे का सारा क्या है, बेंजाइलिक कार्बन है, उससे अटैच हाइड्रोजन क्या होंगे, बेंजाइलिक हाइड्रोजन होंगे। तो कितने देख रखे हैं, ये बेंजाइलिक, ये बेंजाइलिक और ये भी बेंजाइलिक। तो कार्बन है अपने पास थ्री है और हाइड्रोजन कितने हैं दोस्तों, टू इसके पास, टू इसके पास और थ्री इसके पास, यानी कि टोटल कितने हो गए दोस्तों, सेवन। तो अपना आंसर क्या आ जाएगा, सेवन। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए सवाल दे रखा है सेकंड नंबर सवाल, क्या पूछा गया है दोस्तों अपने से, ये पूछा गया है कि how many alkenes form following are more stable than cyclopentene. Cyclopentene से कितनी एल्कीन ज्यादा स्टेबल है, तो साइक्लोपेंटीन की अगर स्ट्रक्चर की अपन बात करें तो दोस्तों क्या होता है, साइक्लोपेंट यानी कि पूंछ पकड़ लो, यानी कि वर्ड रूट पकड़ लो। कितने कार्बन है दोस्तों? फाइव है, और कहीं भी डबल बॉन्ड लगा दो। इसके पास अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं दोस्तों? चार। यानी कि कहने का मतलब ये हो गया जिसके पास चार से ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन है उसमें हाइपर कॉन्जुगेशन ज्यादा होगा, उसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा बनेगी, उसकी स्टेबिलिटी उतनी क्या मिलेगी, ज्यादा मिलेगी। तो देखिए कहानी स्टार्ट करते हैं इसकी। कितने दे रखे हैं दोस्तों? इसके पास अल्फा हाइड्रोजन कितने दे रखे हैं? दस दे रखे हैं, two two three three, ten हो गए। इसके पास अल्फा हाइड्रोजन की बात करें तो दोस्तों कितने दे रखे हैं? सेवन। इसके पास अल्फा हाइड्रोजन की अगर अपन बात करें दोस्तों तो कितने दे रखे हैं भला? ये अल्फा है, ये अल्फा है, इसका मतलब कितने हो गए? थ्री हो गए। इसके पास अल्फा हाइड्रोजन की बात करें तो दोस्तों कितने हैं भला? सेवन है, यानी कि दो, दो और तीन। और इसकी बात करें तो अल्फा हाइड्रोजन की बात करें तो कितने हैं दोस्तों? कार्बन तो इसके पास अल्फा दो है, लेकिन हाइड्रोजन कितने हैं? दो ही है। ठीक है, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं है, ये तो बबीता के पास है, यानी कि बीटा हाइड्रोजन है दोस्तों। तो देख लो सबसे ज्यादा किसकी स्टेबिलिटी रहेगी जिसके पास चार से ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन है, एक के पास है, दूसरे के पास है और तीसरे के पास है, यानी कि वन टू और थ्री। कितना आंसर आ जाएगा दोस्तों? जीरो थ्री। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है? थर्ड नंबर सवाल। थर्ड नंबर सवाल क्या कहता है दोस्तों? ये अपने से पूछा गया है, among the following find out number of ions और molecule that can show resonance. कितने ऐसे मॉलिक्यूल या आयन हैं जो रेजोनेंस शो करते हैं? तो रेजोनेंस की अगर अपन बात करें तो किसको बोलते हैं? पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में पाई बॉन्ड हो, पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में positive charge, negative charge, unpaired electron, lone pair of electron, या फिर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन के अल्टरनेट में क्या हो दोस्तों? वैकेंट ऑर्बिटल हो। ठीक है, तो उसे अपन क्या बोलते हैं? बैक बॉन्डिंग, पश्च बंधन। बंधन कैसा है ये अनजाना, ना तूने जाना ना उसने जाना। तो यहाँ पे देख लो दोस्तों, पाई सिग्मा पाई, इसका मतलब इसमें कॉन्जुगेशन है, इसका मतलब रेजोनेंस पॉसिबल है। इसमें बात करें तो पाई सिग्मा सिग्मा कॉन्जुगेशन, बंधन टूट गया दोस्तों, तो इसका मतलब इसमें रेजोनेंस नहीं हो सकता। यहाँ पे बात करें तो पाई सिग्मा सिग्मा, इसमें भी रेजोनेंस पॉसिबल नहीं है। हाइपर कॉन्जुगेशन है बट रेजोनेंस नहीं है due to pi electron shifting के कारण। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे लोन पेयर है और pi sigma lone pair of electron that is conjugation, इसमें रेजोनेंस है। इसकी बात करें तो इसमें भी क्या है दोस्तों? रेजोनेंस है। तो इसका मतलब इसमें रेजोनेंस, इसमें रेजोनेंस, इसमें रेजोनेंस है क्या दोस्तों? इसमें कॉन्जुगेशन नहीं है। राइटिंग रूल की अगर अपन बात करें तो इसमें क्या कहता है कि more than eight electron is not possible in second period elements. दूसरे आवर्त के एलिमेंट्स के पास क्या नहीं होना चाहिए? आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं होने चाहिए। अगर आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है तो दोस्तों वो आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि रखने के लिए जगह ही नहीं है। नाइट्रोजन की अगर अपन बात करें तो मैक्सिमम कितने बॉन्ड का फॉर्मेशन कर सकता है, यानी कि आठ इलेक्ट्रॉन रख सकता है, चार बॉन्ड बना सकता है। ठीक है, तो इसने चार देखो बना रखे हैं, बना रखे हैं और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है। आप कहीं देख लो कि pi sigma positive charge that is conjugation करवा दिया, तो जैसे ही दोस्तों आप कंजुगेशन करवा दोगे तो नाइट्रोजन का बुरा हाल हो जाएगा, यानी कि इसके कितने बॉन्ड हो गए दोस्तों, पाँच बॉन्ड हो गए। तो क्या पॉसिबल है फाइव बॉन्ड? नहीं है दोस्तों। क्यों? क्योंकि इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, टेन इलेक्ट्रॉन हो गए, और टेन इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन के में पॉसिबल नहीं है। क्यों भला, क्यों पॉसिबल नहीं है दोस्तों? क्योंकि इसके पास क्या होता है, टू एस की टू हो सकता है, टू पी की मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, सिक्स। इसका मतलब इसके पास टू डी एब्सेंट है, टू डी नहीं है दोस्तों। इसका मतलब कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, मैक्सिमम एट ही आ सकते हैं, तो पॉसिबल नहीं है। तो कितने लोग ऐसे हैं जो रेजोनेंस शो करते हैं, तो इसमें रेजोनेंस नहीं है। तो वन और टू थ्री, थ्री लोग ऐसे हैं, थ्री मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं जो रेजोनेंस शो कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को सवाल नंबर फोर्थ दे रखा है दोस्तों। फोर्थ नंबर सवाल क्या कर रहा है दोस्तों, find out number of compound which are more acidic than phenol, यानी कि कितने लोग ऐसे हैं जो फिनोल से ज्यादा एसिडिक हैं, फिनोल से ज्यादा क्या है दोस्तों, एसिडिक है, ठीक है। तो देखिएगा कहानी क्या बयां करती है, फिनोल प्लस वाले इंक्रीज करेंगे, माइनस वाले एसिडिक स्ट्रेंथ को क्या करते हैं, प्लस वाले एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करते हैं और माइनस वाले इंक्रीज करते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन लीजिंग ग्रुप और इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप की बात हो रही है। ये अपने पास फिनोल है, ठीक है। तो फिनोल से ज्यादा एसिडिक कौन हो सकता है, जो इसके ऊपर क्या लगा दे दोस्तों, इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप लगा दे, ठीक है। तो फिनोल से ज्यादा एसिडिक कौन होता है दोस्तों, फिनोल से अगर अपन बात करें तो अपने पास क्या आता है, कार्बोक्सिलिक एसिड आता है, और कार्बोक्सिलिक एसिड से कौन ज्यादा एसिडिक होता है दोस्तों, सल्फोनिक एसिड। तो देख लो ये नहीं हो सकता, इसके पास प्लस एच आ गया, ठीक है, बेंजोइक एसिड स्ट्रॉन्ग एसिड है कंपेयर टू फिनोल। उसके बाद अपन करें तो बेंजीन सल्फोनिक एसिड, ये भी स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये तो कार्बोक्सिलिक एसिड से भी स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। क्यों? क्योंकि इसमें थ्री इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है, यानी कि तीन तुल्यांकीय नादी संरचना बनती है और इसमें टू ही बनती है। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, वाटर नहीं हो सकता दोस्तों, एल्काइन नहीं हो सकती, कार्बोक्सिलिक एसिड का नाम आते ही हो जाएगा, इसका मतलब फॉर्मिक एसिड भी हो जाएगा। तो कितने लोग हैं दोस्तों, वन टू थ्री और फोर, कितना आंसर आ जाएगा, फोर, ठीक है। चलो नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, फाइव नंबर सवाल। फाइव नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, यहाँ पे अपने को दे रखा है दोस्तों फिनोल। क्या पूछ रहा है, identify number of compound from following which liberate CO2 on reaction with sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate के साथ कितने ऐसे हैं जो CO2 को रिलीज करेंगे, ठीक है। अब CO2 को रिलीज कौन कौन करते हैं, जो H2CO3 से स्ट्रॉन्ग एसिड है, यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट किसका सोल्ट है दोस्तों, इसका सोल्ट है H2CO3।
CO3 यानी कि कार्बोनिक एसिड का। अब कार्बोनिक एसिड से जो स्ट्रॉन्ग एसिड है H2CO3 से जो स्ट्रॉन्ग एसिड है वही क्या करेगा, सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन करके CO2 release करेगा। तो कार्बोक्सिलिक एसिड कर सकता है? जी हाँ कर सकता है। फिनोल नहीं कर सकता दोस्तों, क्यों? क्योंकि फिनोल में फाइव रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनती है बट इक्विवेलेंट नहीं है, अनइक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। और इसमें अगर अपन बात करें तो टू इक्विवेलेंट और वन अनइक्विवेलेंट बनती हैं। इसका मतलब दो इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन रही है, दो तुल्यांकीय नादी संरचना बन रही है, तो इसका स्थायित्व ज्यादा होता है, इसलिए carbonic acid is more acid than phenol. ठीक है, सल्फोनिक एसिड स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये कर देगा। पिक्रिक एसिड स्ट्रॉन्ग एसिड होता है दोस्तों, इसका तो मुकाबला नहीं है। यहाँ पे बात करें तो दोस्तों क्या लगा दिया आपने, प्लस एच लगा दिया, इसका मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज कर रहा है, तो फिनोल तो वैसे ही काम नहीं कर रहा था। यहाँ पे क्या लगा दिया दोस्तों, माइनस एम, इसका मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड तो काम कर रहा है और फॉर्मिक एसिड भी काम कर रहा है। तो कितने लोग हो गए दोस्तों, one two three four five, तो कितना आंसर आ जाएगा दोस्तों, जीरो फाइव आंसर आ गया। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की ओर बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है अपने को, सिक्स नंबर सवाल। देखिएगा दोस्तों क्या पूछा गया है, नंबर ऑफ एरोमेटिक कंपाउंड और आयन पूछा गया है कि कितने लोग ऐसे हैं जो एरोमेटिक है। एरोमेटिक यानी कि क्या होना चाहिए, साइक्लिक होना चाहिए, प्लेनर होना चाहिए, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन होना चाहिए, ठीक है, और हक्कल रूल को फॉलो करना चाहिए, यानी कि four n plus two pi electron को फॉलो करता है तो वो क्या है दोस्तों, एरोमेटिक है। इसकी अगर अपन बात करें तो एरोमेटिक है क्या दोस्तों, नहीं है। ये फ्यूरेन दे रखी है, फ्यूरेन क्या है, एरोमेटिक है, जी हाँ। इसकी अगर अपन बात करें तो दोस्तों नेफ्थलीन दे रखी है, टेन पाई इलेक्ट्रॉन है, that is aromatic है ये भी। इसकी बात करें तो ये क्या है, एंटी एरोमेटिक है, फोर पाई इलेक्ट्रॉन दे रखा है। इसकी बात करें तो देखो six pi electron that is aromatic, ये भी एरोमेटिक है। और इसमें क्या हो गया दोस्तों, फोर पाई इलेक्ट्रॉन हो गया, इसका मतलब ये तो एंटी एरोमेटिक हो गई। और इसकी बात करें तो दोस्तों क्या है, six pi electron that is aromatic. क्या दे दिया दोस्तों, डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, यानी कि सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन दे दिया। और सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन देते ही कैसी हो गई, एरोमेटिक हो गई। इसकी अगर अपन बात करें तो देख लो दोस्तों क्या दे रखा है, पायरोल और H positive की रिएक्शन करवाई तो ये बना दिया आपने, यानी कि अब नाइट्रोजन के ऊपर क्या दे रखा है, पॉजिटिव चार्ज दे रखा है, तो क्या कॉन्जुगेशन पॉसिबल है? नहीं दोस्तों, पिछले सवाल में आपने बात की थी कि अगर ये कॉन्जुगेशन कर लेता है तो इसका मतलब इसके पास दस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, जो पॉसिबल नहीं है। नहीं है सो इसका मतलब ये इसमें कॉन्जुगेशन नहीं है। ये क्या मिलेगा आपको, नॉन एरोमेटिक मिलेगा। नॉन एरोमेटिक मिलेगा तो अपना ये क्या नहीं हो सकता दोस्तों, एरोमेटिक नहीं हो सकता। तो एरोमेटिक कितने लोग मिले हैं, एरोमेटिक आप काउंट कर लो दोस्तों, वन टू थ्री और फोर। क्या आंसर आ जाएगा दोस्तों, फोर आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो देखिएगा सवाल बेहद ही प्यारा सा है, कितनी अभिक्रियाएं फिजिबल है, पॉसिबल है? पॉसिबल यानी कि स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को उसके सोल्ट में से रिप्लेस कर देता है, यानी कि प्रबल एसिड वीक एसिड को, दुर्बल एसिड को उसके लवण में से हटा देता है, तो हटा देगा दोस्तों। देखो अब ये इन दोनों में से स्ट्रॉन्ग एसिड कौन है? ट्रिपल बॉन्ड और अमोनिया में से ईएन जिसकी ज्यादा होगी वही स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। अब आपको पता है कि ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड के साथ हाइड्रोजन है, इसका मतलब इसकी ईएन कितनी होती है? सवा तीन, और नाइट्रोजन, नाइट्रोजन की ईएन कितनी होती है? तीन। तो इसका मतलब ये जो सोल्ट है वो किसका है? अमोनिया का है। अमोनिया और ट्रिपल बॉन्ड में से एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी ज्यादा होगी? ट्रिपल बॉन्ड की ज्यादा होगी। इसका मतलब ये अपने पास क्या है? स्ट्रॉन्ग एसिड है, और ये NaNH2 we weak acid है, यानी कि स्ट्रॉन्ग बेस है, तो एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी, हो जाएगी। तो इसका मतलब ये इसने क्या किया? स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को उसके लवण में से क्या कर दिया? प्रतिस्थापित कर दिया, भगा दिया। इसका मतलब ये रिएक्शन पॉसिबल है, ठीक है, यानी कि स्ट्रॉन्ग एसिड बेस रिएक्शन हो गई। अब NaOH कैसा है? बेस है, और ये क्या है? फिनोल, फिनोल एसिडिक होता है, तो ये देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को उसके लवण में से भगा देगा, यानी कि ये किसका है सोल्ट साहब? ये H2O का है। H2 और फिनोल में से अच्छा एसिड कौन है? फिनोल है, ठीक है, ड्यू टू रेजोनेंस। इसका मतलब स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को उसके लवण में से भगा देगा, तो भगा दिया दोस्तों, इसका मतलब ये भी फॉरवर्ड रिएक्शन होगी। यहां पे अगर अपन बात करें तो देखो ये फिनोल है और यहां पे ये क्या दे रखा है? सोडियम एसीटेट दे रखा है। इसका मतलब ये क्या दे रखा है आपको? एसिटिक एसिड का सोल्ट दे रखा है। अब एसिटिक एसिड और फिनोल में से अच्छा एसिड कौन है? एसिटिक एसिड है। इसकी दो तुल्यांकीय अनादि संरचना बनती है, टू इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनती है, और इसकी अनइक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनती है। इसका मतलब ये ज्यादा एसिड है। अब स्ट्रॉन्ग एसिड का आपको सोल्ट दे दिया और वीक एसिड दे दिया, तो वीक एसिड स्ट्रॉन्ग एसिड को उसके सोल्ट में से नहीं भगा पाएगा, नहीं भगा पाएगा, तो ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं हो पाएगी। यहां पे अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया दोस्तों? सल्फोनिक एसिड दे रखा है, और सल्फोनिक एसिड की रिएक्शन किसके साथ करवा रहा है? सोडियम एसीटेट के साथ करवा रहा है। इन दोनों में से स्ट्रॉन्ग एसिड कौन है दोस्तों? Sulphonic acid is strong acid, और ये किसका सोल्ट है दोस्तों? वीक एसिड का सोल्ट है। तो स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को उसके लवण में से प्रतिस्थापित कर देगा, रिप्लेस कर देगा। इसका मतलब ये भी रिएक्शन पॉसिबल है। तो कितना आंसर आ जाएगा दोस्तों? थ्री आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो कौन सी रिएक्शन पॉसिबल है? ये रिएक्शन पॉसिबल है, ये रिएक्शन पॉसिबल है, ये रिएक्शन कदापि पॉसिबल नहीं है, और ये पॉसिबल है। तो कितना आंसर आ गया? थ्री। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो सवाल नंबर एट देखिएगा दोस्तों क्या पूछा गया है। अति संयुग्मन के कारण बनने वाली कुल अनादि संरचनाओं की संख्या होगी, ठीक है, सी एच बंध को सम्मिलित करते हुए। तो यहाँ पे total number of resonating structure due to hyper conjugation, तो अल्फा एच देख लो दोस्तों, जितने अल्फा एच होंगे इसका मतलब ऐसा ही सवाल आपको JEE मेंस में मिला था, ठीक है। तो यहाँ पे बात करें तो हाइपर कॉन्जुगेशन की कितनी अनादि संरचनाएं बनाई जा सकती हैं जितने अल्फा हाइड्रोजन है, कितने हैं दोस्तों?
दो, दो चार और दो छह, कितना आंसर आ जाएगा दोस्तों? सिक्स आंसर आ जाएगा, सिक्स। जितने अल्फा हाइड्रोजन होंगे उतनी ही अनादि संरचनाएं बनाई जा सकती हैं। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है? नाइन नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों, नौ नंबर सवाल क्या कहता है, निम्न में से कितने एनिलीन से अधिक क्षारीय हैं? एनिलीन, एनिलीन आपको दे रखी है। एनिलीन में क्या होता है दोस्तों? रेजोनेंस होता है, प्लस वाले इंक्रीज करेंगे, माइनस वाले डिक्रीज करेंगे। क्या चीज? बेसिक स्ट्रेंथ को। इसमें देखिए दोस्तों कॉन्जुगेशन है, कॉन्जुगेशन है, इसका मतलब इसकी बेसिक स्ट्रेंथ क्या हो गई? कम हो गई। यहाँ पे आप बात करें तो सी एस थ्री दे रखा है और सी एस थ्री का कौन सा इफेक्ट है? प्लस एच, और प्लस एच वाले बेसिक स्ट्रेंथ को क्या करेंगे? इंक्रीज। इसका मतलब यहाँ पे अपने को एनिलीन दे रखी थी, एनिलीन से मोर बेसिक कौन सा है? ये है, ठीक है। इसकी बात करें तो इसमें रेजोनेंस है क्या? नहीं है, इसका मतलब ये भी मोर बेसिक है, इसमें रेजोनेंस है तो इसका मतलब जिसमें रेजोनेंस होगा उसकी बेसिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी? कम। इसमें भी रेजोनेंस है बट यहाँ पे प्लस वाला आ गया और प्लस वाले क्या करेंगे? बेसिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज करेंगे। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो ये दो डिग्री आ गया, इसका मतलब ये भी रेजोनेंस नहीं है, रेजोनेंस नहीं रखता, इसका मतलब डोनेटिंग पावर सबसे ज्यादा होगी, तो इसका मतलब ये भी क्या है? स्ट्रॉन्ग बेस है कंपेयर टू एनिलीन। यहाँ पे बात करें तो पिरिडीन दे रखा है, इसका लोन पेयर कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है क्या? नहीं कर रहा, नहीं कर रहा, तो इसका मतलब देने की पावर क्या होगी दोस्तों? ज्यादा होगी, तो ये भी क्या है दोस्तों? स्ट्रॉन्ग बेस है कंपेयर टू एनिलीन। इसमें अगर अपन बात करें तो देखो ये भी टू डिग्री एमाइन दे रखा है, इसकी भी बेसिक स्ट्रेंथ क्या रहेगी? एनिलीन से ज्यादा रहेगी। तो कितने लोग एनिलीन से अधिक क्षारीय हैं, मोर बेसिक हैं? ये नहीं हो सकता, ये अधिक हैं, ये भी अधिक हैं, ये भी अधिक हैं, वो भी अधिक हैं, ये भी अधिक हैं, ठीक है। तो एक को छोड़कर बाकी सारे एनिलीन से मोर बेसिक हैं। तो कौन कौन सा आंसर आ जाएगा? एक दो तीन चार पांच, तो कितने आंसर आ गए दोस्तों? जीरो फाइव आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है? दस नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों, दस नंबर सवाल, how many of the following species are electrophile, कितनी स्पीसीज इलेक्ट्रॉन्स नहीं है? तो इलेक्ट्रॉन्स नहीं की बात हो रही है, जिसका ऑक्टेट अनकंप्लीट होगा, जो लोन पेयर एक्सेप्टर होगा वो क्या होगा दोस्तों? लुईस एसिड होगा, लुईस एसिड होगा वो इलेक्ट्रोफाइल होगा। तो इलेक्ट्रोफाइल सी एच फोर हो सकता है क्या? कदापि नहीं हो सकता। सी एच थ्री पॉजिटिव हो सकता है, ओ एच नेगेटिव ना, न्यूक्लियोफाइल है, बी एफ थ्री ये हो सकता है, हो सकता है क्या है? क्यों? क्योंकि इसका ऑक्टेट अनकंप्लीट है। एनओ टू पॉजिटिव कैसा है दोस्तों? इलेक्ट्रोफाइल। सीएल पॉजिटिव कैसा है? इलेक्ट्रोफाइल। एसओ थ्री कैसा है दोस्तों? इलेक्ट्रोफाइल है, बेंजीन का सल्फोनेशन करवाते हैं तो एसओ थ्री इलेक्ट्रोफाइल का काम करता है। ये क्या है दोस्तों? न्यूक्लियोफाइल है, ये न्यूक्लियोफाइल है। एनओ पॉजिटिव कैसा है दोस्तों? इलेक्ट्रोफाइल है, बेचारे का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। क्या दे रखा है? पॉजिटिव चार्ज। कितने इलेक्ट्रॉन दे रखे हैं बेचारे के पास? छह इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रोफाइल का ही काम करेगा। तो कितने इलेक्ट्रोफाइल हुए दोस्तों? ये आपके इलेक्ट्रोफाइल हो गए C S three, one two three four five six. क्या आंसर आ जाएगा दोस्तों? जीरो सिक्स इलेक्ट्रोफाइल है।
नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है दोस्तों, 11 नंबर सवाल क्या पूछा गया है अपने से, कोई कंपाउंड अपने को दे रखा है, ठीक है, जिसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, संभावित रेजोनेटिंग, पॉसिबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पूछा गया है दोस्तों। अब जितनी भी रिंग वाली ये स्ट्रक्चर आ जाए उसके ऊपर पॉजिटिव नेगेटिव दे रखा हो, उसका मतलब जितनी कार्बन की रिंग दे रखी है उतनी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो कितनी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाई जा सकती है, इसी को भी आप काउंट करोगे, pi sigma negative charge conjugation करवा दोगे एक बार, कहां पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे नेगेटिव आ गया, ये यहाँ पे चला जाएगा, ये यहाँ पे चला जाएगा, यूं ही घुमाते रहना दोस्तों, नेगेटिव चार्ज यूं ही घूमता रहेगा, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज यहाँ पे डबल बॉन्ड और यहाँ पे ये आ गया, पाई सिग्मा नेगेटिव चार्ज जहां पे पहले नहीं आया था अब वहां पे आएगा, ठीक है। तो ये इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ही है दोस्तों। तो जैसे ही आपने इसको इसमें कन्वर्ट किया तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड और इसके ऊपर क्या आ गया, negative charge, pi sigma negative charge, that is conjugation एक बार फिर देखने को मिला। जैसे ही आपने कॉन्जुगेशन करवाया तो फाइव वाली रिंग है, यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड, इस पे नेगेटिव चार्ज आ गया। ये वापस यहाँ पे लाओगे तो वापस वही बन जाएगी जो आप लेकर चले थे, ठीक है। तो कितनी हो गई, one two three four five, five resonating structure बनाई जा सकती है। मान लो अपने को क्या दे दिया दोस्तों, ये दे दिया, यानी कि सात वाली दे रखी है, यानी कि सेवन मेंबर रिंग दे रखी है, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो इसकी कितनी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाई जा सकती है, सात बनाई जा सकती है, ठीक है। तो जिसके ऊपर रिंग है, रिंग के ऊपर पॉजिटिव या नेगेटिव है, कितने कार्बन की मोनोसाइक्लिक रिंग है, इसका मतलब जितने कार्बन की रिंग दे रखी है उतनी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना सकते हैं, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन होना चाहिए, कहीं एक में कॉन्जुगेशन देकर कह दो कि इसकी कितनी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाई जा सकती है, तो ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा दे रखा है अपने को, ट्वेल्व नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों, बारह नंबर सवाल क्या कहता है, ये पूछा गया है माइनस एम प्रभाव वाले जब ये बेंजीन रिंग से अटैच हो तो माइनस एम पूछना है दोस्तों। तो minus M O R, O R का कौन सा इफेक्ट है, प्लस एम, ओ एच का कौन सा इफेक्ट होता है दोस्तों, प्लस एम, एल्डिहाइड का कौन सा है, माइनस एम, एनओ टू का कौन सा है, माइनस एम, एन एच का कौन सा है दोस्तों, plus M, O C O R का कौन सा है, plus M, C S three का कौन सा है, प्लस एच, एन एस टू का कौन सा है, प्लस एम। तो बाकी सारे प्लस एम, दो लोग नजर आ रहे हैं जो कैसा इफेक्ट शो करते हैं, माइनस एम। माइनस एम किसको बोलते हैं, कॉन्जुगेटेड सिस्टम से अटैच एटम और नेक्स्ट एटम के बीच में मल्टीपल बॉन्ड। अटैच एटम से नेक्स्ट एटम की ईएन क्या हो दोस्तों, ज्यादा हो तो उसे अपन क्या बोलेंगे, minus M effect. Conjugated system से अटैच एटम के पास लोन पेयर या नेगेटिव चार्ज है तो उसे अपन क्या बोलेंगे, प्लस एम बोलेंगे। तो इन सब के पास क्या है, क्या है, लोन पेयर, लोन पेयर, ठीक है, ये प्लस एच है, हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगा। तो कितने लोग हैं, दो लोग ऐसे हैं जो क्या शो करेंगे दोस्तों, ओनली प्योर रूप से माइनस एम इफेक्ट शो करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, थर्टीन नंबर सवाल दे रखा है दोस्तों।
क्या कह रहा है थर्टीन नंबर सवाल, how many of of the following compound have more electron density on benzene ring, ठीक है, देन ऑन बेंजीन, ठीक है, यानी कि बेंजीन वलय पर इलेक्ट्रॉनिक घनत्व बेंजीन से अधिक है। प्लस वाले इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज करेंगे, यानी कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की अगर अपन बात करें, electron density on benzene ring, ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके भला, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप के, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप के। ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ही ईएसआर रिएक्शन है दोस्तों, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, प्लस वाले इंक्रीज करते हैं, माइनस वाले डिक्रीज करते हैं। तो देख लो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप NO2 कौन सा है दोस्तों, माइनस एम इफेक्ट रखता है, इसका मतलब ये तो डीएक्टिवेटिंग ग्रुप हो गया, डीएक्टिवेटिंग हो गया तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के प्रति लेस रिएक्टिव होगा ये, ठीक है। डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है तो बेंजीन से कम हो गई, और ये CH3 दे दिया तो कौन सा इफेक्ट है, प्लस एच, इसका मतलब इसकी ज्यादा होगी। CN दे दिया, CN का कौन सा इफेक्ट है, माइनस एम है, इसका मतलब इसकी भी ज्यादा होगी। Cl, Cl का कौन सा इफेक्ट होता है दोस्तों, माइनस आई मोर इफेक्टिव होता है, प्लस एम, प्लस एम के अकॉर्डिंग नहीं, ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है, अब ये काम नहीं कर पाएगा जो आप करवाना चाहते हो। बेंजीन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसमें क्या होगी दोस्तों, कम होगी, क्योंकि माइनस आई मोर डोमिनेट है। OCH3 क्या दे दिया दोस्तों, एनिसोल दे रखा है, प्लस एम शो करेगा। एनिलीन कौन सी शो करता है दोस्तों, प्लस एम शो करेगा। और एल्डिहाइड क्या शो करता है दोस्तों, माइनस एम शो करेगा। तो बेंजीन से ज्यादा किस किस में है, CH3 में ज्यादा है, Cl में ज्यादा नहीं हो सकती, एनिसोल में ज्यादा है, एनिलीन में ज्यादा है, ठीक है। ये बाकी माइनस वाले हैं, इसका मतलब कितने लोग आ जाएंगे, तीन, तो तीन आपका क्या आ जाएगा दोस्तों, आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, 14 नंबर सवाल दे रखा है दोस्तों। क्या कह रहा है 14 नंबर सवाल, how how many of the following compound और आयन शो हाइपर कॉन्जुगेशन। Hyper conjugation कौन शो लोग करते हैं दोस्तों, एल्कीन शो करती हैं, अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए दोस्तों उसके पास। कार्बोकेटाइन शो करता है दोस्तों, उसके पास भी अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए। फ्री रेडिकल शो करता है, उसके पास भी अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए। तो देखिए डबल बॉन्ड का ठीक पड़ोसी कार्बन अल्फा कार्बन है, बट उसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, तो ये शो नहीं कर पाएगा। इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है तो दोस्तों हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगा। कार्बोकेटाइन का ठीक पड़ोसी कार्बन अल्फा कार्बन है, लेकिन अल्फा हाइड्रोजन नहीं है दोस्तों, ये भी शो नहीं कर पाएगा। कार्बेनाइन शो नहीं कर पाएगा दोस्तों। कार्बोकेटाइन ये शो कर देगा, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन पांच है, इसका मतलब ये शो करेगा। फ्री रेडिकल अनपेड इलेक्ट्रॉन दे रखा है दोस्तों, तो इसके पास भी अल्फा हाइड्रोजन है, ये भी क्या शो करेगा, हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगा। ये शो नहीं कर सकता दोस्तों, और ये अनुनाद शो करेगा, रेजोनेंस शो करेगा। तो कितने लोग ऐसे हैं जो हाइपर कॉन्जुगेशन शो कर रहे हैं, ये नहीं कर सकता, ये करेगा, ये नहीं कर सकता, ये नहीं कर सकता, ये करेगा, ये करेगा और ये करेगा। ये भी तो इसके साथ है, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, छह हैं। तो कितने लोग हो गए दोस्तों, वन टू थ्री और फोर। फोर लोग ऐसे हैं जो हाइपर कॉन्जुगेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, सवाल नंबर अपना 15 नंबर सवाल।
देखिएगा दोस्तों 15 नंबर सवाल क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि कितने आयन या कंपाउंड ऐसे हैं जो नॉन एरोमेटिक हैं। नॉन एरोमेटिक यानी कि नॉन साइक्लिक हो या एलिसाइक्लिक हो, साइक्लिक एलिसाइक्लिक एक ही बात है, ठीक है। बट कैसा होना चाहिए, नॉन प्लेनर होना चाहिए, अनकंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन होना चाहिए, अनकंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन होना चाहिए, यानी कि ये भेरू बाबा होता है, कितने भी पाई इलेक्ट्रॉन हो, ठीक है, जो भी चढ़ा दो वो सब खा लेगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, बेंजीन है, इसका मतलब ये तो एरोमेटिक है। इसमें देखिए ये कैसा है, sp3 है, ये भी कैसा है, sp3 है, sp3 है, इसका मतलब ये नॉन एरोमेटिक है। इसमें देखो रेजोनेंस है, बट ये कैसा है, sp3 है, ये भी कैसा है, sp3 है, इसका मतलब ये भी नॉन प्लेनर है, तो ये क्या रहेगा, नॉन एरोमेटिक रहेगा। इसमें क्या हो गई दोस्तों, फोर पाई इलेक्ट्रॉन हो गए, साइक्लिक है, प्लेनर है, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, ये क्या हो गई, एंटी एरोमेटिक हो गई। इसमें देखो ये sp3 hybridisation है, ये भी sp3 hybridisation है, ये कैसे मिलेगी दोस्तों, नॉन एरोमेटिक। इसमें देखो ये कैसा है, नॉन एरोमेटिक है, इसमें कॉन्जुगेशन नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता, more than eight electron is, more than eight electron is not possible in second period elements, यानी कि आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकते। इसका मतलब ये क्या रहेगा, नॉन एरोमेटिक रहेगा। तो नॉन एरोमेटिक रखने वाले कितने हैं, ये नॉन एरोमेटिक है, ये नॉन एरोमेटिक है, ये नॉन एरोमेटिक है, और ये नॉन एरोमेटिक है, और ये कैसा है दोस्तों, पायरोल है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, ये कैसा मिलेगा दोस्तों, एरोमेटिक मिलेगा, ठीक है, ये नॉन एरोमेटिक इसका है। चलो कितना आंसर आ जाएगा, एक दो तीन और चार, तो कितना आंसर आ गया, फोर आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है दोस्तों, ये इतने सवाल थे दोस्तों, ये था अपना पेपर सॉल्यूशन, ठीक है। मस्त तैयारी करें, एनसीईआरटी को पढ़ें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें, all the best, good luck, जय CLC.